जहीर अभाज सहाथ पढ़ें कि उम्हें कुदारिश है कि वो हुसेनी इमाम पार का में शिर्क करते हैं और जोसी मर्स्किया को पेश करें कि जनाम पुनार्का हुसेन सहाथ इमाम पुरी जनाम पुरी इसाथ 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 इ हर साल हलो हलो इमाम मस्मूम का मातम हर साल की तरह इस साल भी हुसाइनी इमाम बारगान इनकाद किया गया है और जिसमें मुल्क की मायानाज अंजुमने शिर्कत कर रही है और इसमें मचूरो मारोफ मुल्के जाकरेन आ रहे हैं तमाम मौमनीन से मेरी मौतबाना गुजारिश है कि वो हुसाइनी इमाम बारगा में शिर्कत करके सवाबे जारें हासिल करें पहली मजलिस को खताब फर्माएंगे वज्जत अलिस्लाम और मुस्लिमीन अली जनाम मौलाना रुसाइन मेहदी साहब मजफर नगर और निकाबत के फराइज अंजाम देंगे जनाम मुहम्मद अब्बास साहब पिवला जौन पूरी और तक्रीर के फराइज अंजाम देंगे जनाम अरूद अली मजफर पुर्दिहार मंसविया अर्भी कालेज मेरट और दूसरी तक्रीर को और जिसमें मुल्की मायानाज अंजुमने शिर्कट कर रही है पहली अंजुमन अजाय हुसाइन सुरूली सुल्टान पुर्द और अन्युमन मुकामी अंजुमन अलमदार हुसाइन तिक्रा जॉन पूर्ट गुंचय कारवान याज़ा बड़ा गाउं जॉन पूर्ट गुर्षन इसलाम मित्व जलालपूर्ट अंजुमन मासुनिया रईस्टर विष्वा अंजुमन हुसाइनिया कदीर फादिम धुल्जना साइद पूराजम अंजुमन पंजतनी यह अंजुमने शिर्कत कर रही आप तिक्रा के तमाम मौमनीन से मेरी मौत्वाना गुदारिश है कि हुसाइनि इमाम बारगाह में शिर्कत करके सवाब दारें हासिल करें इंडा हमें अब्स्साइब ंप एप अ बलाय पे लेस हो पुआ है c' से सिन करें ultimately ब sports कह अ है बाज far刚ंग कुछ नो अ झाल झाल कि अ अधिर्माओ अधिर्माओ अधित आ कार्ण। कर दो कि वो हुस sizes लिए व्हांगा ने रिक्त आके हाथ करके, सुवाब hugely दारण हाशिल करें अलू है। कि इगरा के तमाम मौमनीन से मेरी मौद्दबाना गुदारिक है कि वो हुसेरी मामबार गाह में चिरकत करके सवाब जारण हासिल करें, जो कि बहुत ताफिर हो तुकी है, माइलिस शुरू होने जा रही है। तमाम मौमनीन से मेरी मौद्बाना गुदारिक है कि वो हुसेरी मामबार गाह में चिरकत करके सवाब जारण हासिल करें। अभी जालो अभी जाओ। अलो एब इश हो ए अब इस दो अंघ्य ऐसे वैप से भिश्व खाय दो अना अब इसब एंस अ इसा कि विश्च आ पुर मोलतको च्पब गगु़राइब संस्टीटरीटरीटटünde वाओ के व्वुर हलो हलो हर साल की तरह इस साल भी इमाम मस्मूम का मातम हुसाइनी इमाम बारगाह में इनकाद किया गया है जिसमें मुल्क की मशूरो मारूफ इन्जुमने तश्रीफ ला रही है और मुल्क के मशूरो मारूफ जाकरीन जो है तश्रीफ ला रहे हैं और यह जलूस लाइव टेलीकाश के जरीए चलाया जाएगा और जिसमें बेशीरे करवला जलूस को लाइव टेलीकाश कर रही है और अठारा बरी हाशिम की चैनल जो की यह भी लाइव टेलीकाश कर रहा है जलूस को और इस जुलोज को लाइव टेलिकास हुसाइनी नेटवर्क जो है यूपी ये भी लाइव टेलिकास चला रही है और इसमें मुल्की मायानाज अंजुमने शिरकत कर रही है पहली अंजुमन अजाय हुसाइन सुरूली सुल्तानपूर मकामी अंजुमन अलमदार हुसाइनी त गरा जोन पूर। और बैरोनी अंजिमने गुंचय कारवान इव जा बड़ागाउ जोन पूर। गुल्षन इसलाम मित्तो पूर जलाल पूर। और मासूमियाномगे,繼續 विश्वा जोन पूर। और अंजिमन's, हुसैनियां , कदीम , सैथ पूर जलालपूर और मशूरो मारूफ अंजुमन अंजुमन पंजतनी जलालपूर ये अंजुमने तश्रीफ ला रही हैं और जिसमें जाकरीन तश्रीफ ला चुके हैं जो कि पहली खताबत के फराइज अंजाम देंगे हुजत लिसलाम वलमसलिमीन अली जनाम मौलाना हुसाइन महदी साहब कि बला मजफर नगर और पहली तकरीर को खताब फरमाएंगे खतीब अहल बैद अली जनाम मौलाना अरूज अली साहब मजफर पुर मनसबिया अरभी कालेज मेरण और दूसरी तकरीर को खताब फरमाएंगे अली जनाम मौलाना शौकत रिज्वी साहब और इसके बाद तकरीर को खताब फरमाएंगे खतीब अहल बैद अली जनाम मौलाना शम्सी साहब फैजाबाद और इस जुलोस में जिसमें अलम मुबारक शबीह जुलजना इमाम हसन का ताबूत की जारत कराई जाएगी और जारत से पहले नकाबत होगी नकाबत के फराइज अन्जाम देंगे हुझत अलिसलाम वालमसलमीन अली जनाम मौलाना मौम्मद अबाद साहब जौनपूरी और मौमनीन के लिए फिरी मेडिकल कैम का इंतिजाम किया गया है और हमारे बानियानन ये जुलूस मरहुम इस्तियाक हुसेन इमन गदा हुसेन की जानिब से हो रहा है और निजामत के फराज अंजाम देंगे जनाब सेयर शौकत साहब मुंबई और जिसमें शिरकत करेंगे शेहनवाज हुसेन साहब और पेश खानी के फराज अंजाम देंगे जनाब मीसम रिजवी साहब तिखरा जौन पूर और हमारी मरसिया को मरसिया खान जो की तश्रीफ ला रहे हैं जनाब महताब हुसेन साहब इमाम पूरी और पहली मरसिया जो है शुरू होने जा रही है जो की पहली मरसिया को पेश करेंगे जनाब जहीर अब्बास साहब और फारिव साहब उनके हमनवाँ तिकरा के तमाम मौमनीन से मेरी मौदबाना गुजारिश है कि वो हुसेनी अमाम बारगाह में शिरकत करके सवाब दारन हासिल करें पहली मरसिया जो है शुरू होने जा रही है तमाम मौमनीन से मेरी मौदबाना गुजारिश है कि हुसाइनी अमाम बारगाह में शिर्कत करें जो की महली शुरू होने जा रही है कुछ नाशनास लोगों को जुगनू नहीं मिले कुछ नाशनास लोगों को जुगनू नहीं मिले ढूंढा किये हयात के गेसु नहीं मिले नाबीनगी के शहर में वो आखें बिक गई जिनको गम-े-हुसैन के आसु नहीं मिले तमाम मौमनीन से मेरी गुदारिश है कि मरसिया शुरू होने जा रही है जिस मरसिया को पेश करेंगे जनाब जहीर अबास सहब और फारिव सहब जो की अन्युमन अलमदार हुसैनी की जानिब से ये मरसिया होने जा रही है तमाम मौमनें से मेरी मौदबाना गुजारिश है कि वो हुसाइनी अवाम बारगा में शिर्कत करके सवाब दाराइन हासिल करें जनाब नजम साथ गोस्पूरी और मेरी तिग्रा के तमाम मौमनें से मौदबाना गुजारिश है कि मजले शुरू होने जा रही है जो भी मौमनें इधर उधर टेहल रहे हैं से गुजारिश है कि वो हुसाइनी अमाम बारगा में शिर्कत करें और मरसिया शुरू होने जा रही है और मेरी गुजारिश है कि जनाब सेद महताब हुसाइन अमाम पूरी से कि वो भी हुसाइनी अमाम बारगा में शिर्कत करें और पेश्खानी के फराइज अंजाम देंगे जनाब मीसम रिजवी साब तिगरवी और जनाब दूसरी पेश्खानी करेंगे जनाब नजम साब गोस्पूरी वो खुदा का नूर था काबे के अंदर आ गया वो खुदा का नूर था काबे के अंदर आ गया वो खुदा का नूर था काबे के अंदर आ गया रूह ताजा हो गई दोशे पयंबर आ गया रूह ताजा हो गई दोशे पयंबर आ गया हग का दिल थैरा मगर बातिल में हल चल मच गई हाग का दिल थैरा मगर बातिल में हल चल मच गई बुत गिरे काबे से ये कहे करकी है दर आ गया बुत गिरे काबे से ये कहे करकी है दर आ गया तमाम मौमनीन से मेरी मौदबाना गुजारिश है कि महिली शुरू हो गई है अब वो हुसेन इमाम बारगा में शिरकत करें और सवाब दारेन हासिल करें यारे अखिए करें गयाक अपनी अब दारेश पत्माम में टारे पार्या है अब वहादोगा है? झाल झाल खाके शिफा है मेरी दवा और कुछ नहीं खाके शिफा है मेरी दवा और कुछ नहीं मैंने अली को वो ही कहा और कुछ नहीं कि उसने कहा कि दिन की तारीख को चे लिखो उसने कहा कि दिन की तारीख को चे लिखो मैंने फक्त हुसेन लिखा और कुछ नहीं मैंने फक्त हुसेन लिखा और कुछ नहीं कि हुर क्या किया किनारे जो जहान लम से बच गया हुर क्या किया किनारे जो जहान लम से बच गया कदमों पे शेह के सर को रखा और कुछ नहीं कदमों पे शेह के सर को रखा और कुछ नहीं हाते शपा है मेरी दवा और कुछ नहीं लामा अश्ड़ा मुहमाद वाले मुहमाद हाया अलो, अलो अलो, अलो, अश्ड़ा मुदाश्ट देशोक में दिल बे करार है मुदाश्ट देशोक में दिल बे करार है अश्ड़ करी के लाम तेरा इंतिजार है अश्ड़ करी के लाम तेरा इंतिजार है आजा तरस रहे है निगाहे तेरे लिए आजा तरस रहे है निगाहे तेरे लिए अब जिन्दगी खुदाती कसम मुझे पेमार है मुदाश्ट दी देशोक में आजा धिए परने का बाबा गुर्या मेरे लाशे पे बहुत सा पड़ना गुर्या मेरे लाशे पे बहुत सा पड़ना बाद मरने के मेरे कासदे सुगराए तलकीन के बदले खते सुगरा पड़ना अपे बहुत सा पड़ने का बाद झाल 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 कास में गुल पैरहन हुआ जखमी जो रन में कास में गुल पैरहन हुआ पैदा शहाना जोड़े से रंगे कपन हुआ बागे जेना रसूल को बैत लहुजन हुआ हर फोज की में शाद हर एक दिन हुआ हर फोज की में शाद हर एक दिन गुजन हुआ गुलता के रांद डाला है लश करके बागे को आगाजियो बुझा दो हसन के चराग को घबरा गए ये सुनके सदा सरवर अना अब्बास नाम वर से उस दम की आकला लो भाई जंग हो चुकी किसा हुआ तमा आया सुए यती में हसन मौत का पया हम शकल मुस्तफा को बुला लो पुकार के मांगो दुआ सरो से आमा में उतार के मांगो दुआ सरो से आमा में उतार के ये कहके किबला रू हुए सुल्तान काइना दरगाह किबरिया में हुआ के उठा के हाथ आए खालिके जमीनों जमा रब पाकदा इन जालिमों के हाथ से कासिम को दे निजा इन जालिमों के हाथ से कासिम को दे निजा तू हाथ जहां है करीम उर्रहीम है या रब बचा इसे के ये बच्चा यतिम है या रब बच्चा इसे के ये बच्चा यतिम है निकला ये सब के मुसे के आई है हसन का लाग जैनब उटके कोल दिये अपने सर के बाद सीने में हिल गया दिले बानुए खुश्क सा चिल्लाई मा गुजर गया क्या मेरा नौने हा आबिद काता उसे गर में बदन सर्द हो गया कासिम के चोटे भाई का मुझर जर्द हो गया कासिम के चोटे भाई का मुझर जर्द हो गया इस इस तराब में जो सुना सास का सुखन जानू से सर उठा के वोई किबलर दुलन आहिस्ता की ये अर्द के ऐ रब जुलमनन दुशमन पे पत है याब हो लखते दिले हसन दुशमन पे पत है याब हो लखते दिले हसन लड़ने गए है दशना तेरी राह में रख मेरे इबने आम को तु अपनी बना हमें रख मेरे इबने आम को तु अपनी बना हमें सेहरे के फूले भी अभी सुके नहीं है आज जो आह गया प्यासे रणा पे का ये इला ये अक्र था के मौत थी मातम थाया के ब्या बाद उसके होगा खलक में क्यों कर मेरा निबाद बाद उसके होगा खलक में क्यों कर मेरा निबाद उटो जहां से दिल बरे शबर के सामने आरत की मात खुब है जोहर के सामने आरत की मौत खुब है आखरी मिसरा सुचे सुनती हूँ हाथे कट गए शानों से हाए हाए ऐसे गए के घर में अलंग लेके फिरना आए क्या वजह है जो सोते हो जंगल में मुझ शिपाए निकलूं तो डर ये है के सकीना मचल न जाए असरत है पिटने की तने पाश पाश को शब हो तो रोने आओगी साहब की लाश पर शब हो तो रोने आओगी साहब की लाश पर जखमी जो रन में कासि में हम मेरी बड़ी अदब और एहतराम से गुजारिश है सेयद महताब हुसैन साहब इमाम पूरी साहब वो आएं और अपने मरसी खां को पेश करें है झाल झाल है है ऑ्र झाल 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 लाहुम्मा सुल्य अलाहुम्मा अलाहुम्मुम्मारियम्मारु दिन जाए नहीं जाए नहीं है। कार्य सवाबन गजया बन एक डिल्लब एक नारे सवाद बहाद बलन नो को जर्दिर, इस लायत नहीं, मिलने वारे, घरल मुर्कों सहती, एमाया, नहीं मिलने, कौली, कर तो जाइदा, वर्याद नहीं, मिलने वारे, दुल्मने आरे, मुहम्मद निये, घर्षतर है, नुमा के सक मौदे, जन्नक नहीं, मिलने वारे, पाते हैं हम मुमिन हज़ार से मेरी दस्वाफ का गुजारिश है कि वो हज़ार जो बाहर तक्षी फर्मा है वो आगा खाने में तक्षी लाने की जहमत जवारा करें अब यह जो हो चुकी है एक नारे सन्वार पावजेब्द्वान लाव मासल लाव मुहम्मार लाव मुहम्मार आता है सर अमाम का वजम यदी में आता है सर एमान का बद में यदित में महशर बपा है आल रसूल मधित में महान की जन आये है खसर ए परेद में मसीना जनी है इतरत शाहे शहेद में मसीना जनी है इतरत शाहे शहेद जन बार में तो आल सबों का हुझूम है सैदानियों में हाए हुसैना की जो हुझूम है आता है सर एमान का बद में यदित फिर्शे यदित आया हरम का जो कार्मा अब लगता जान दो तर जहरा की हो रमा पूचा ये कौन है तो किया शिम्र ने बया देखा ओ यदित ने जो सकीना को ना कहा देखा यदित ने जो सकीना को ना कहा पी है ये जनाब शह मजर पैन के बाली सकीना है यहीं दुफ्तर हुसेर के आता है सर एमान का बद में पूचा यदित ने के पिदर क्या हुआ कि दो ली सकीना जाने बेदर बायहा क्यों होते पिदर जो जिन्दा तो बंदता मेरा क्यों सब्ढ़ें ना फिर सी में पर्वें में देखा यहीं क्यों सब्सक्राइब ना फिर सी में में देख जान सब्सक्राइब के अजाब बला में है पारस है एक भाइस चुके देजबा में है आता है सर इमान का बज़ में यदि है मुरा के मुंपे बोही सकीना किया हुसें बादाप के मिलाना हमें है एक लाव आते तो आपने मुती बदे उनके लिए ये लल्म हुआ शाह माश्र हर उनके दुल्म हुआ शाह माश्र शिम्रेल इन छीन के अहाल कर दिया मारे तमात नीरे मेरा गाल कर दिया हुआ है सर एमान का बजमें जी क्या क्या नबाद आपे हम पर हुए है जब आए जो शाम में तो बदानन हसा अगला तक्दिल में जो लिखा ता आफिर न वो न चांधा तेर में तो लिखा था आखिर न वो तुम्हें जबालों पासर उठाएं न जाएंगे अब तो तबाद शिम्र के खाएं न जाएंगे आता है सर एमान जबद में जदी के घरों ने लगे बयाने सकीना पर आए ये शाएंगे ने तब ये जिम्र से रोकर किया कर दर बार में है सरे अमों खास आएंगे इसा नहो के बरसरे पुर्खाश हो करता है ऐसा सब के दिरे पुर्वलूल पर सच है की जाए रह्म है आले रसूल। क्या देखता है चीन ले फलके शहे होदा। उनके कादिल अदिल बंद मुर। क्यों लाओ सखीन अबाब के सर से होगा जुड़ा। को हम छोड़ सर को बाब के दर जान हो जुड़ा है अब छोड़ सर को बाब के बस्यान हो। आफिर वहे रसंवहे नादो कलाई है आथा। झाल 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 बावाजे बलन नाराय सल्वार चार मिश्य समार करेंगे एक बावाजे बलन नाराय सल्वार का उसार है रहें कम माग रहे हैं ना सिवा माग रहे हैं कम माग रहे हैं ना सिवा माग रहे हैं हम कर्बो बला कर्बो बला माग रहे हैं हम कर्बो बला कर्बो बला माग रहे हैं कितने हैं समझदार मेरी कौम के बचे मजलिस के तबलुख में वफा माग रहे हैं मजलिस के तबलुख में वफा माग रहे हैं बावाजिबला नारे सल्वाद खजास सलाम की कुछ बन पेश कर रहे हैं एक बावाजिबला नारे सल्वाद अजीब हाल में हैं फात्मा के दो नोपे से हसन के तीर बदन में हुसेन तीरो पे अजीब हाल में हैं फात्मा के दो नोपे से हसन को देखा है कास्यूं निखूं गलते हुए हसन को देखा है कास्यूं निखूं गलते हुए सकीना देखती है बाप को तहे खंजे अजीब हाल में हैं फात्मा के दो नोपे से नजाने देखे है जैनाब ने दश्ट में कैसे नजाने देखे है जैनाब ने दश्ट में कैसे जिगए के टुकेड हसन के कभी हुसैन कसे अजीब हाल में हैं फात्मा के दो नोपे से आखरी के दो बन फेश कराओं उधर हसन के जनाजे पर फूलती रोके बावाजे बलन नारे सलवाद अजीब हसन के जनाजे पूलती रोके इधर हुसैन के लाशे की नजर है पथर अजीब हाल में हैं पात्मा के दो नोपे से हसन जाते हुए चूमे बाजु जैनब के हसन जाते हुए चूमे बाजु जैनब के हुसैन जाते हुए चूमते रहे चादर अजीब हाल में हैं पात्मा के दो नोपे से अजीब हाल में हैं पात्मा के दो नोपे से बावादे बलड ना रहे चूमा हमाराद है अजीब हाल में हमाराद है हाजराद कि यह पंजतन के दूसरी इमाम हसन लएस्सलाम का आज प्रिश्मा ताबुत है और आप लोग जयारत करेंगे इंशाल्ला इनकी शान में दो चार मिस रबस ज्यादा नहीं बावादि पलंसलवाद मांग अरे मांग अरे मांग वो कांजी जो शह है यहां मिलती नहीं है मांग अरे मांग अरे मांग अरे मांग रहता है यहां मौसमे बर्शात हमेशा अरे मांग अरे मांग अरे मांग रहता है यहां मौसमे बर्शात हमेशा आहां मांग रे मांग मांगडरें एमाम हसन ओैसलाम अपनी जूती पहनाने के लिए उसको कितना दे दिया कुछ वही नहीं यही सब तो खव्था एजीद को यह जो चाहते हैं देदेदे हैं यह पंजज़न की आखरी दूसरी फ़र्द पहले मां हसन ओैसलाम मां में मां में हसन अले इसलाम ये सब इनका मौज़ा है मांगरे मांगरे मांग वो कौन सी जो शय है यहां मिलती नहीं है रहता है यहां मौज़ा में बरसा धमिसा रहता है यहां मौज़ा में बरसा धमिसा मैं अपसा टार देखा कि अब दो कि चार मिस्रिया आपिस समातों के वाले नजी करना चाहतों कि अग्राद कि सलवाद परिबर मुहम्मद वाल जूटों की गवाही मत मानों बदनाम अदालत होती है जूटों की गवाही मत मानों बदनाम अदालत होती है जूटों की गवाही मत मानों बदनाम अदालत होती है हकदार का हक जब चिनता है अल्लाह की लानत होती है हकदार का हक जब चिनता है अल्लाह की लानत होती है और देखेगा बस एक अली है दुनिया में जिसको ये शरफ हक ने बक्षा बस एक अली है बस एक अली है दुनिया में जिसको ये शरफ हक ने बक्षा कावे में विलादत होती है मस्जिद में शहादत होती है कावे में विलादत होती है मस्जिद में शहादत होती है कुर्यान और आले अहमद का आपस में कुछ ऐसा रुष्द है कुर्यान और आले अहमद का आपस में कुछ ऐसा रुष्द है सरतन से जुदा हो जाते है तो नैजे पे तिलावत होती है और आखरी मिसरा देखिएगा कि बहलो ने बस दो दिरहम में फिर दो जुदा को दे दी सैदाए अली की नजरों में जन्नत की एकीमत होती है सैदाए अली की नजरों में जन्नत की एकीमत होती है आखरी मिसरा देखेंगे मैं माओ से पहले डरता था अब माओ से मुझे को खौफ नहीं मैं माओ से पहले मैं माओ से पहले डरता था अब माओ से मुझे को खौफ नहीं जब से है सुना की मरकद में मौला की जियारत होती है सलवात पढ़ें बर मुहम्मद बारी अब मैं बड़े अद्ब और इतराम से गुजार इस गुजार हूँ फज्जत अलिमीन अली जनाम मौलाना हुसाइन मेदी सहाब मजफर नगर ते कि वो अफरोज मिंबर हूँ और जिक्र एहल बायत से मौमनीन के कुलोप को मनवर परमाएं लग को आधान तरूंण आधान जिक्तान जिक्तान आधान आधान आधव झालएं का इसंदाइब दू कर रिख थे भाष आपकोच्त में इसलेट जड़ा आनी कर चाहर आपको मुझारी का इसने ऐसे तान। यह इसलोगा आप पूतर के अच जा इसलेब दूने का ए शुक्त नहीं इसलेख शुक्त वातिहा वातित लुड़त प犯ाश का इलाव बिल्लाह मिन श्चैतानी रुजीम रब श्राह ली सद्री व्यस्री अमरी वाहल अगदतं मिलसानी यफ्वां कौली बिस्मिल्लाह र्रह्मान र्रहीम अलहम्दू लिल्लाह लजी हदाना वमा कुना लनाह तदिया लूलाएन हदान ल्लाह लकज जाएत रसल रबना बिल्लहक वस्सलात वस्सलाम अला श्रफ बलंबियाए वल्मुर्सली सेदना वनभीना वतभी बे नुफूसना जदिलहसने वल्हसन बिल्कासिम मुहम्दू लिए अट्यबीन ताहरीन वलानत ल्लाह अलादा इह मज्मीन वगासिब अख्यों किरे वदा इलेम अमाबाद वब वतार रसूलू लॉसल्ल्ह वालियु वसल्म बिस्म लाह राहमान र्रहीम अलहसन ब लहसन ब खुसंदू आप आप गामा अवा अवादा बिसम लाह राहमान रही म अलामा कुल वलिय का लुह ज़त अपने लुह सान सलवात का लेह वला अभाई ही वी हादे साथे वा फी कुल साह वलियाव वहाफदाव वकाइदाव नासराव दलीला वाइना नहिता तुस्किनाव अर्दका तौए वतुमत्याव फियाह तवीलाव अजादाराने इमाम मुस्टवा पुसादाराने सेद श्याह बारगाए सेद असलाम अल्दा अल्याह में के बेटों का पुसा देने वालो मिल्लत के बुदर्गों जवानों नौजवानों ये सिलसले मजलिस व सिलसले शहादत सिप्त अकबर इमाम हसन मुस्तवा लिए सलातु अल्याह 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 उसी उन्वान के बिना पर आपके खिद्मत में जो पेगंबर का मश्हूर अल्याह है उसको आपके खिद्मत में तिलावत करने का शर्फ फासित किया पेगंबर ने इर्शाद फरमाया अल्हसन और अल्हसन अमामान ये हसन और अल्हसन दोनों इमाम हैं कामा और काहदा चाहे क्याम करें या सुलोह करें दोनों सुरत में दोनों क्या हैं अमाम कुछ तोहमात माशरे ने या तारीख नवीसों ने जो इमाम मुश्टवा लिए सलाथ और सलाम पर लगाई हैं उन्हीं चीजों को तसक्रा करना है और आपके खिदमत में ये पेगाम देना जरूरी है कि हम जिस तरह से छोटे बेटे के लिए अजादारी को काहिम करते हैं और सवादों में इन्हें ये सिल्सला जारी रहता है इसी कड़ी की पहली यानि इमामत की दूसरी कड़ी इमाम हसन मुश्टवा हैं और उनकी शहादत भी सफर में है तो हमें चाहिए कि हम ज्यादा तसक्रा बादज अर्मई इस सफर के बाद कमस कम 28 सफर तक का जो जमाना है इस जमाने को मखसूस करें इमाम हसन ताके जाकिर भी बयान करे नौह खान भी बयान करे मरसिया खान भी बयान करे और मालूम हो कि जैसे हम शहादत इमाम हसन मनाते हैं उस ही तरह से हमारे उपर फर्द है कि हम हसन मुश्टवा की शहादत भी ऐसे ही मनाएं अगर हमने थोड़ा सा भी बेद भाव किया तो ये स्यदा के दोनो आँखें ये दोनो आँखें बेवी स्यदा स्लामुल्ला अलेहा की अब आप एक आँख को ज्यादा अहमियत दें और दोसरी आँख को अहमियत ना दें तो स्यदा स्लामुल्ला अलेहा जाहिसी बात है कि मैं ये तो नहीं कह सकता सलवाद पर्दे महम्मद वाले तर ऐसे ये पुरेशान करेगा तो एक वाद सलवाद पर्दे महम्मद वाले परहाल जो पैगाम है वो मैंने आप तक पहुँचाया और शब्दारियां जो हम मनाते हैं करते हैं मातम करते हैं वो तमाम के तमाम इन आठ दिन में कमसकम इमाम हसन से मनसूब तसकरे होने चाहिए उसी उन्वान से मैंने आपकी खिदमत में ये हदिश पेश किये है इमाम अलाहिस सलाथ वस्सलाम की हयात त्यवा किस माहौल में आगे बढ़ी है इसकी तरह थोड़ा सा तबज्जो करने की दरूरत है ज़र आप तबज्जो करें कि जनाब अमीर अल्मूमनीन अलिय बन अभी तालिब अलाहिस सलाथ वस्सलाम बाद अजन नभी अकरम खद्रत महम्मद मुस्तफा सलल्लाई वस्सलाम ग्यारा हिज्जरी में आपका विसाल है ग्यारा हिज्जरी से आप जो हैं 35 हिज्जरी तक आपकी हयात घर में बैठकर के गुद्री लोग कहते हैं कि इमाम हसन ने सलोह क्यों की ये आप जरा मुला काईनात की हयात से पूछें कि 25 बरस आप ने क्यों इन लोगों के साथ वखत गुदारा और ऐसे ही नहीं गुदारा है बलके लोगों का आपकी तरफ रुजु करना हकومت وقت के लोगों का आप से सवाल करना आप से मदद तलब करना लोगों से लोगों ने मदद तलब किया और हदरत ने मदद फरमाई ये हदरत का मदद फरमाना किसी साहिल ने सवाल भी किया हदरत अमीर से या अली जब आप के ये मुखालिव है आपका हक इनों ने घस्ब किया है फिर आप इनकी मदद क्यों करते है तो हदरत अमीर ने बड़ा अच्छा फिकरा कहा कि क्या तुमने नहीं देखा कि सूरज सुबह को निकलता है शाम को गुरूब होता है ये जो सूरज निकल रहा है क्या ये अल्ला के मुनकिर के घर में रोशनी नहीं कर रहा है क्या ये सिर्व अल्ला के चाने वालों के रोशनी करता है हदरत अमीर ने कहा क्या सूरज अपनी किर्णों के दरिये से सिर्फ मुसल्मानों के खेतों को रोशनी पहुँचा रहा है हضرت अमीर का ये फिक्रा तारीक के सुनहरे हर्फों में लिखा गया हضرت बयान कर दिया कि वक्त कोई सा भी हो सकता है लेकिन हमारा दर ऐसा है चो यहां साइल बनके आता है कभी खाली नहीं जाता है सलवात पहदे महम्मद वाले महम्मद तो हदरत ने 25 बरस चलिए ये जमाना हदरत ऐसे भी गुदारा गुदार लिया लेकिन हदरत इमाम हसन ने ये जमाना देखा के नहीं देखा साथ बरस तक पेगंबर की खिद्मत में रहे मौला इमाम हसन मुश्टबा वो लौब देहन जो इमाम हसन ने चुसा क्या वो इमाम हसन ने नहीं चुसा क्या जनाब पेगंबर अकरम ने सिर्व इमाम हसन की तर्वियत की क्या इमाम हसन की तर्वियत नहीं की ये वो नवासा रसूल है जो पहली कली है सहरा जनाब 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 जन में अमाम हुसाइन ने छे महीने बाद तर्वियत थासिल की तो जनाब इमाम हसन छे महीने बड़े हैं ना और छे महीने में ज्यादा से ज्यादा अपने नाना से पुर्वत थासिल की है तो जाहिर है कि जिस नवासे को छे महीने बाद वो तर्वियत मिली जो च्छै महिने पहले हसन को मिल चुकी है तो अब वो नवासा तलवार लेके मैदान में आ जाए और वो नवासा जो च्छै महिने पहले तर्वियत पासकता है क्या वो तलवार के हुनर से वाकिव नहीं था तलवार उसको भी बैसे चलानी आती थी जैसे हुसेन अलाईसलाम ने चलाई जैसे इमाम अली ने चलाई तलवार में कोई फर्क नहीं चलाने का अंदास थी नो का एक था लेकिन वक्त का जमाने का वक्त का तकादा था कभी तलवार नयाम में थी कभी तलवार बाहर थी सलावाद पढ़े महंमद और लिमहंम महंमम माद तलवार चलाने COP नभी के हुनर थे बाबा को भी हसन को भी हुसिन को भी लेकि बी जालिमों की चाल थी के मामِ हसने मुश्डबा को ऐसा बस्दूम पेश करो के जमाना ये कहे के एक भाई तो बड़ा सुल्ह पसंद था और एक तलवार चलाने का माहिर था बाद कम जर्फ लोगों ने यहां तक रिवायत लिख दी कि हसन कभी जंग नहीं चाहते थे हुसैन हमेशा तलवार लिए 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 खड़े रहते थे बाद मकाम पर एक रिवायत में लिखा है दुश्वन नाख शनास वो लिखता है कि इमाम हसन चाहते हैं सुलो हुसैन तलवार लिए खड़े हैं दरौदे पर जबके ये बाईद है ये हो ही नहीं सकता इमाम इमाम को पहचानता है हमार आपकी पहचान में गलती हो सकती है लेकिन इमाम इमाम को पहचानने में कोई खता नहीं कर सकता है इमाम कि इमाम शनासी बहुत बलंद है अगर इमाम की इमाम शनासी ना होती तो जमाना कुछ औरी रंग पक्ड़े हुए होता और रहाज तलवार चलाना क्या आपको याद नहीं है कि इमाम हसन अलएशसलाम ने जंग सिफ्पीन में जंग जमल में जंग नहरवान में क्या हदरत हसन ने तलवार नहीं चलाई ये तलवार चली है और जोहरे शुजाएद दिखाए हैं वही शीर जो इमाम हसन की रगों में है वही शलवाद पढ़ ले महम्मद वाले महम्मद ना तर्बियत या लिया लिया लाँ सल्लाला महम्मद तर्बियत में कोई फर्क नहीं आपको याद है आप सुनते रहते हैं जाकिरियन बयान करते हैं मात तर्बियत करने वाली कौन है का एक टाइम आया दोनों शहदादे खेल रहे हैं फैसला करने का वक्त आया शहदादी ने तस्वी के दाने बे खेरे अगर एक को ज्यादा चाहना एक को कम होता ये तस्वी के दाने बराबर इधर भी और इधर भी बराबर एक दाना बचा अब एक तरफ चला जाना चाहिए था लेकिन खुदरत को मंजूर नहीं था कि एक भी बच्चे का दिल तूटे खुदरत ने उसके दो टुकड़े किये एक हसन की तरफ गया एक हुसैन की अरे जिस जिन बच्चों की ऐसी तर्बियत हुई हो वो बच्चे कब एक दूसरे के मुखालिब जा सकते हैं दोनों के पास है और रहा जमाने सुल्हों सुल्हों का जो मसाला है आप जरा गोर करें कि अगर स्यदा सलाम अल्ला लेहा के बेटे को अमत का खयाल नहुता हुदा के बेहने का खयाल तो क्या है मादा सिफीन के मैदान में जमा हुआ मदाइन से लेकर के आप लशकर गए पैता पैता आलीस हजार का लशकर लेकिन दुश्मन जानता है कि कौन पैसे में बिकने वाला है कौन मकाम में बिकने वाला है किसके दिल में खौब डाला जा सकता है दुश्मन ने वही चाल चली जो हदरत अमीर के दमाने में चली चनाब अमीर के दमाने में नहरवान में क्या हुआ ये वो लोग थे जो जुटे बहकावे में आकर हदरत अमीर के मुखालिफ हो गए क्या हुआ नहरवान में उससे पहले सिफ्पीन में यही लशकर जो हदरत अमीर का था ओधर जालिमों ने दुश्मनों ने ये चाल चली कि कुरान को नेदे पे बुलंद किया वो दुश्मन कि जो ये जानता था कि अगर इन्हें बहकाया जा सकता है टो ऐसी चीज़ के जरीए बहकाया जा सकता है जो इनकी नजरों में बड़ी एहमियत के हामिल है यही वज़ा है यही बात को रोक कि आपकि हिद्मत माथ करूँ शेतान जानता है कि इनको कैसे बहकाया जाए है 10 अगराने बहकाने का वादा किया वो हर हिले से बहकाता है तो शैतान ने जब भी बहकाया है वो उसी हुलिय से बहकाया है जिससे एक कौम बहक सकती है कि आपको याद नहीं कि मुसले पर एक अबादत गुजार अबादत में मसरूब है तो वहां शराब का जाम लेके नहीं गया शैतान बलके शैतान किस हुलिये में गया लंबा चोगा पहना बड़ी लंबी दाहरी बनाई और किस हाल को बयान करूं जाके मुसले पे खड़ा हुआ जैसे वो नमाज पढ़ रहा था उससे ज्यादा नमाजे पहना शुरू कि जैसे वो सजदे कर रहा था उससे ज्यादा सजदे करने शुरू किये वो जितने क्याम वो कर रहा था उससे ज्यादा उसने क्याम करना शुरू किये अब ये क्याम पे क्याम सजदे पे सजदा रुकू पे रुकू सलवाद पे सलवाद अब ये करता जा रहा है वो जो पहर रहा था उसने देखा कि ये तो मुझसे बड़ा नमाजी है आखिर इससे पूछू तुसही इसने इबादते कहा से सिखी जैसे ही उसने देखा कि अब ये मिली तरह मतवज्जे हो गया अल्ला की बारगा से शैतान की बारगा में आ गया जैसे ही उसने देखा मेरी बारगाव में आ गया आप कहता है कि तुमने ये कहां से सीखा कि मैंने फुला दर्वाजे से सीखा शैतान को मालूम है कि कौन किस तरीके से बहकावे में आ सकता है कभी शराब खाने पर शैतान नहीं मिलेगा मश्जिद और इमाम बालगाहों के दर्वाजे पे मिलेगा सलावात पहुदे महम्मद वाले महम्मद बहकाने का तरीका जानता है तो जैसे इस ने देखा शैतान ने एक शैतान को वसवसा दिया कि अगर तुम्हे अपनी जान बचानी है यह कोई मामूली तलौर चलانे वाला नगी है अगर जान बचाना है तो खुरौण का सहरा लो अब अल्ला जाने खुरौण था या कुरौण की जिल थी लेकिन अली के लिशकर ने देखा कि नेजों पे गुरान बुलंद है अब जैसे ही गुरान को देखा का हम जग नहीं करें गुरान से हदरत अमीन ने कहा कि ये गुरान नहीं है ये गुरान नहीं है का नहीं हम जो देख रहे हैं वो गुरान है यालि ये भी मौला ने फैसला कर दिया जो तुम्हें जाहिर नदर आए कभी जाहिर पे भरोसा ना करना कभी जाहिर पे भरोसा ना करना हदरत अमीर ने कहा कि ये गुरान अगर है भी ये ना बोलने वाला गुरान है ये गुरान सामित है मैं कुरान नातिक हूँ मैं बोलता कुरान हूँ सामित की तरफ नदेखो नातिक की तरफ देखो लेकिन उधर तो शैतान ने ये वस्वसा डालना था शैतान के बहकारे में आए आने के बाद मौला कायनात का घिराव कर लिया यहां मौला क्या तलवार नहीं चला सकते थे क्या इनकी गर्दने नहीं काट सकते थे का काट सकते थे लेकिन अली नहीं काटा का क्यों नहीं काटा का इसलिए नहीं काटा लोग यह कहते थे कि देखो दूसरे के लशकर का गुसा अपने लश्कर पे उतार दिया अली ने सब्र करके बताया कि देखो कभी जल्द बाजी ना करना कभी जल्द बाजी ना करना इमाम ने यहाँ पर भी शुकूत अख्तियार किया खामोश हो गए मालिक एश्टर को बुला लिया क्या यह हदरत अमीर का अमल नहीं है क्या यह इमाम हसन नहीं नहीं देखा सिफ़ीन में जो लश्कर था वो पलक के नहरवान में जमा हुआ नहरवान में जो लश्कर आया हदरत अमीर ने पेगाम भेजा कि हम उसके मुकाबले पे जाना है आ जाओ का के नहीं पहले तुबा करें अरे जो इलाही नुमाइंदे को ना पहचान सके वो नमाज और रोजे को क्या खाक समझेगा हदरत अमीर बुलाते रहे नहीं आए फिर हदरत अमीर ने का ठीक है पहले तुम से निम्टा जाए गए हदरत अमीर और जंग हुई मुली गाजर की तरह काटे गए क्या सिर्व हदरत अली ही काटने वाले थे यहां पर भी तलवार हसन चली है यहां पर भी इमाम हसन की तलवार चली अब यही लशकर जो कुछ बचे थे यह धरादर हो गए जमाने इमाम हसन में इनों ने वक्त को गनीमत जाना लशकर में वगावत की सिफ़्पीन में जमा हुआ लशकर पैतालीस हजार का जो साथ आया था हदरत के और लड़ने के लिए आया था वो लशकर एक रात में बदल गया कुछ पैसे के लालच में कुछ मकाम के लालच में और कुछ खौफ में यह लशकर पैतालीस का पैतालीस हदार बदल गया अब यह इंसाफ से बताएं जो लशकर लेके आया हो वो सरदार अकेला रह जाए और लशकर एक तरफ हो जाए क्या सरदार लड़ेगा और लड़ सकते थे यह कोई मामूली सरदार नहीं थे तलवार के जाहर दिखा सकते थे लेकिन इमाम हसन ने यह साबित किया कि देखो माल पे भिकने वाले आर है मैदान में ख़ड़े होने वाले आर है इमाम ने 45 हजार के लशकर को छोड़ा पल्टे रास्ते में हमला हुआ यहाँ पर इमाम हसन का एक फिक्रा मिलता है हदरत ने फरमाया अगर मुझे सिर्फ और सिर्फ सत्रा आदमी मिल जाते तो मैं शाम की ईट से ईट बजा देता 45 हजार कलशकर एक तरफ सत्रा आदमी की खाहिश की इस फिक्रे से मालूम होता है कि मौला इमाम हसन के पास सत्रा अफराद भी नहीं थे उम्मत के उम्मत के सत्रा आदमी भी नहीं थे जो इमाम क्याम करते और ये कर सकते थे इनकी ताकत थी जो दर्फ बजार में जाके आँखों में आँखे ये कह दे कि जो तु देने वाला है वो हम जूती सीधी करने वाले को दे सकते हैं जो तु ने हमें दिया है वो हम अपनी जूती सीधी करने वाले को दे देते हैं इमाम को लालच नहीं था इमाम ने सुलो की सलवाट पड़े महम्मद वाले महम्मद यह दर्बार में जाकर के इंट से इंट बजा सकते थे ताकत थी लेकिन शुलो क्योंकि शुलो का उन्वान लोग कहते हैं इमाम हसन ने दब के शुलो की दबा हुआ फर्द कभी अपने शरायत नहीं रखता है जो दबा हुआ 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 है और महर लगाकर सादा कागज वहां से भेजा इमाम हसन के खिदमत में कि फर्जंद रसूल जानता है पहचान थी यह नहीं यह पहचान नहीं थी पहचान थी लेकिन जब किसी के दिल में हसत की आग भड़कती है ना आपने ने देखा होगा हासिद को हासिद जब हसत की आग में जनना शुरू होता है तो खुद भी जलता है तूसरों को जलाने की पूरी कोशिश करता है और ऐसी कोशिश करता है कि वो खुद भी जल जाता है और अपने अलो हयाल को भी जला लेता है आप देखें आपके हाँ भी मुम आपकान देखा, हसत करना शुरू कर दिया, ना चाहते हुए भी उस पे उपर मुकदमा कर दिया, मुकदमे में खुद भी पैसा खर्च कर रहा है, दूसरे का भी खर्च करा रहा है, ला हालत ये हो जाती है, कि वो जमीन सारी, जो सर्माया था, वो सब सर्माया, खत्म होने लगता है, चुके कचहरी की तोहलत आप जानते ही है, पुलिस और कचहरी का एक ही मामला है, अगर है, तो सुनवाई है, नहीं है, तो जाईए सड़क पे, सड़क नापते रहिए, तो हसत, एक ऐसी विमारी है, कि जिसके अंदर पैदा हो जाए, वो खुद भी बरबाद करने की कोशिश करता है, होता नहीं है, वो समझता है कि ये बरबाद हो रहा है, लेकिन वो बरबाद होता नहीं है, इमाम हसन लिए से दुश्मनी पहुशी थी, एक वज़ा हसत भी था, एक वज़ा, वहां, लोगों को हसत पहला होता है, है हमारा औरा है यार है कि अच्छा मकान देए तो यह सद का नतीजा है देखिए शायद ये फिक्रा आप दुर्गों ने सुना ओ लेकिन जवान सुने हदरतِ حसन से हसत का नतीजा यह है कि आज शाम में आप जाएए तो आपको अलवी बहुत मिलेंगे शाम में अलवी आपको बहुत मिलेंगे लेकिन उमभी कोई नहीं मिलेंगा यह हदरत अली की दुश्मनी का मतीज़ा है कि जिस सर्दमीन पर बहत्तर हजार मिंबरों से अली को बुरा कहलाया गया उन्हीं मिंबरों से अली अली की सदा बुलन है ये जनाब हसन की सुछ जो हासित को उसके घर में मौद दी है उसी के घर में उसे मौद दी है आज उसके नाम में वही है अलवी मिलेंगे जाईए आफ शाम के अंदर दिमिश्ख में जाइए जगा जगा आफको सवाल किजी आप कौन काम है अलवी वो अलवी कौन से है लेकिन अली का नाम तो है ना आफसे नाम तो मौझू है वो शाम के जहाँ अली का नाम लेना जुर्म था उसी की सडकों पर आज अलवी घुम रहे हैं हम यहां बैठे हुए सोचते हैं कि साहब इतने मिम्बरों से बुरा कहा गया लेकिन आम की यह है और बात इस पर गहर करेंगे तो समझ में आएंगी बाते हदरत ने जो सुल्हों की काम और अपने हुकों को जागर करने के लिए माहल आपके सामने आया कि मदीने भी उसी माहल से अलग नहीं था जो माहल शाम का था या कूफे का था वही माहल मदीने का भी था मदीने में वो फराद के जिसको नभी के नवासों से महब्बत करनी चाहिए थी वही नभी के मदीने रहने वाले नभी के नवासों के दुश्मन बने वरना इमाम मुश्टबा लैस्सलाट वस्सलाम ने इस कौम को बचाने के लिए जो स्लोप थी साल तक आप उसके पाबंद रहे सन चालीस हिज्री से पचास हिज्री तक वह से लोग कहते हैं निके साब इमाम हसन ने तलवार नहीं चलाई रहे इमाम हसन ने तलवार चलाई वह स्लोप पसंदे उन्होंने स्लोप कर लिया और इमाम हसन ने तलवार चलाई यहाद रहा माशूम मसलहत पसंद होता है मसलहत को समझ कर सोच कर कर काम करता है यही बजा है कि इमام हसन अल्यॐस़सलाम ने जो सुलो की थी उस सुलो के पाबन रहे 30 सब पाबन 40 हिज्री से 50 हिज्री से तक वक्ति शाहदद तक आप सुलो के पाबन रहे अब हो यह चाहिए था कि जब इमाम हसन ने सुलो की थी अब वक्त का इमाम तो चला गया अब इमामत आई है इमाम हुसेन तब इमाम हुसेन एक खत लिख देते है माविया को कि जो मेरे भाई ने सुलो की थी मैं उसे तोड़ता हूँ और आजा तलवार लेके मैं भी आ रहा हूँ करना चाहिए था ना लेकिन इमाम हुसेन ने ऐसे किया नहीं किया दस साल इमाम हुसेन सुलो पे रहे दसी साल इमाम हुसेन सुलो पे रहे पचास हिज्री तक इमाम हुसेन की सुलो और साथ हिज्री तक इमाम हुसेन की सुलो जब तक कि वासल जहन्नम नहीं हुआ तो सुलो के दस साल या बराबर है इमाम को पहचानते है नभी दोनों इमामों के लिए चाहे मेरा हसन हो या मेरा हुसैन हो तो सुलो के दस साल ना गुदारते सुलो के दस साल गुदार के बताए कि जो सुलो तेरे भाई ने है उसकी सुलो का मैं भी पावन हूँ जब तक उन सुलो के शरायक कुछ भी हलाके मौजूद नहीं थे आम फिक्र से बाईद है लोगों ने लिख दी हमें तो पताए नहीं है हम तो सुलो के इमाम हसन है लेकिन दुश्मन ने क्या साधिशे कि अबर नहीं इमाम पर ये भी वो दूसरा ढौंगले चेव हुए थे हज़रत अमीर ने कहा कि हम जुल्म बरदाश्ट तोसरी जगा आद देखिए उसमें भी हज़रत अमीर ने तलवार जब उठाई है जब मसला बिलकुल खिलाफ हो गया और जल्म इंतहा से बढ़ने लगा तीसरी जग में भी पहले आप पेगाम देते रहे सुलो का लेकिन जब नहीं माने फिर तलवार उठाई तो जिसका बाबा बगाईर मसलेहत के तलवार न चलाए वो हसान कैसे तलवार चलाता या हुसैन जिसने दस साल उसी सुलो कर पावंद रहे वो कैसे तलवार चलाते चलाई भी तो जद चलाई कि जब तलवार चलाने का मौका आया और फिक्रा हिमाम حुसाय exercise का आपके अधान में है हज़रत ने यही तो फरमाया कि मुझ जैसा तुझ जैसे की क्या कहना प्यात नहीं कर सकता का मामला नहीं था कि मुझ जैसा कहा मुझ जैसा कहा जो भी حक पसmun वो बातिल परस्त पैकि भाः कर ही नहीं सकता कि कि किसी भी हालत में हो वह बायत नहीं कर सकता आज भी है हम लोगों के लिए पैगाम है हमें भी हम कर चाहिए चिसके मजलीस है वो हुसाइन और हसन के नाम पे बिछी है तब यहां मादर हसनें आती है यहां बहन आती है हुसाइन की यहां बेटी आती है अरे तुम्हारी हैसियत क्या है कि तुम इस फर्श यादा से यह कहके दूर रहो कि यह फला की मजलिस है यह तुम्हारे बाप की मजलिस नहीं है य हुसाइन की मजलिस है यान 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 या अगर ये काले कपड़े ना पहनो तुमें कोई नहीं पहचानेगा लेकिन तुमने काले कपड़े पहने तो हर आदमी की जबान पर ये ये रहता है कि मुसल्मान हो के ये हुसाइन के अज़ादार है हिंदू है तो कहता है कि ये बाबा हुसाइन के मानने वाले है आतम नहीं होगा अरे तुम्हारी और हमारी हैसियत क्या है वहाँ चालीस हजार फरिष्टे गर्दिश कर रहे हैं जब वहाँ गर्दिश हो रही है तो इस परशे अज़ा पर क्या मलाइका नहीं आएंगे यह जिक्र ऐसा है यहाँ इन्सान आए अनाए मलाइक जरूर आते हैं जहां मलका तश्रीव लाती हो वहोरों की कमी होगी वहोरे भी आएंगी वहाँ गल्मान भी आएंगे वहाँ फरिष्टे भी आएंगे वहाँ रुहे भी आएंगे यहां की किसी कमी नहीं महसुश होती यह तो हमारा अपना अपना जर्फ है हम समझते हैं कि हम मजलिस में जाएंगे तो मजलिस कामियाब होगी अरे मजलिस की कामियाबी तुम्हारे सिर नहीं है मजलिस की कामियाबी उनके याँ हैं जिनकी मजलिस है वो देखते हैं ये तो हमारी और आपकी कमजर्फी है बदनसीबी है कि हम एक फर्शे अजा से दूर रहकर ये साबित कर रहा है कि हम नहीं गए तो आपने बड़ी गलती की है आपने एक मजलिस मिस्ट करके अपना नाम अजादारी की लिश्टे हटा लिया अगर हम मजलिस में आते तो अजादार की लिश्ट में नाम होता के नहीं होता लेकिन हम नहीं गए हमारा नाम नहीं लिखा गया उमर के 40-50 साल हमारे रहे हमने 10 मजलिस मिस्ट की 10 मजलिसों में हमारे नाम नहीं रहे अब वहां सोचिए अगर सवाल कर लिया स्यदाने कि तुम इन दस मजलिसों में क्यों नहीं गए तो क्या जवाब है हमारे पास और जिसमें आज की ये मजलिस मन्सूब है उस शहजादे से कि जिसकी शहादत की तारीख है बस थाज़िजों वक्त नहीं रहा वरना बहुत सी चीज़े मोजलू पर बयाद करने का दिल कर रहा था ये ना समझे कि मैं मजमा देख के पढ़ूंगा ये अताय मिंबर है ये फर्ज है जो मुझे इतनी दूर से यहाँ भेजा बपना फर्ज समझ के यहाँ आया अजिजों ये नौकरी हर किसी को नसीब नहीं होती है ये नौकरी हर किसी को नहीं मिलती है खुश नसीब है वो अफराद के जिनें ये नौकरी का शरफ हासिल हो जाए खुश नसीब है वो अज़ादार कि जो फर्ज अज़ा पराह करके चंद आसू रुमाल सेयदा में जगा दे देते हैं रुमाल सेयदा में उनके आसू पहुँच जाते है ये खुश गिसमती है हमारे लिए जख earlier अकरत है हमारे पास और कुछ नहीं नमाजे हैं वो भी ऐशी नहीं रोजे हैं वो भी ऐसे नहीं जो हमारी बख्शिश का सहरा बन सकें बस अगर हमारे पास हैं तो ये आसु है जो रुबाले से जिदा में जगा लेते हैं वस्यदा हमारे नासुओं को महशर में पेश करेगी कि इन्होंने मेरे बच्चों के उपर आसु बहाए हैं हाँ अजादारो ये वो मदलूम इमाम है जिसके मदलूमियत के इंतहा ये है अजादारो एक फिक्रा आपके खिद्मत में आर्स करूं सोचने के लिए ये बहुत बड़ा फिक्रा है अगर आपने इसे तस्वर में ले आए तो आपके मजलिस के आसु रुमाले सेदा में जरूर जाएंगे आप जरा तस्वर करें बहार किसी जगा पर अगर किसी को शहीद किया जाए या मारा जाए तो उसको इतना सोस नहीं होता है इसलिए कि परदेश में था मारा गया परदेश में कोई पुरसान हाल नहीं था जो उसे बचा सके लेकिन आप जरा गोर करें अगर यही मसला घर के अंदर हो जाए तो कितना बड़ा मसला होता है आप गोर करें जिसको घर के अंदर रखा गया हो वही घर का पर अगर दुश्मनी पे उतर आए और वही जहर दे दे तो उसकी कैफियत क्या होगी अजादारों लालचे दुनिया में आने के बाद जनाब जनाब बसन मुश्टवा लएस सलम को जालिमा ने जहर दिया वह जहर के जो माविया ने अपने दर्बार से भीजा था वह जहर के जिसने जनाब लएस सलम के जिगर के टुकड़े कर दिये रिवायत कहती है अजादारों के जनाब सेयदा का ये लाल अरे बिष्टर पर लेटा हुआ है आवादी उम्म फर्वा अरे तश्ट लेके आओ अरे तश्ट लाया गया हसन अलेहिस्सलाम का जिगर अरे कट कट के अरे तश्ट में आने लगा लेकिन अजादारों जैसे ये खबर जनाब जनाब सेयदा सलाम लालेहा को पहुची जनाब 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 दाड़ी हुई अपने भाई के घर में आई अरे क्या देखा अरे भाई के जिगर के तुक्डे जिगर के तुक्डे तश्ट में नदराने लगे अजादारों जनाब जनाब जैनब ने भाई को उठाया अरे दारों हुसेद तश्रीम लाएं बालां हुसेद आएं वसीयते की इमाम हसन की वसीयतों पर हुसेद अलाहिससलाम ने अमल करना शुरू किया अरे भाई इस दुनिया से चला गया भाईयों ने मिलके जनाज़ा तो उठाया लेकिन हाई मदीना अरे वो मदीने जिसमे नाना के साथ अरे मदीने की गल्यों में घुमे थे वही नाना का मदीना इतना बदल गया नवासे के लाशे पर अरे तीरों की बारिश की गई इक बाया तुझे सामर हुम के ते असन और हुसान के जनाज़े में बस इतना पर था हुसान के जनाज़े तीरों पर था असन के जनाज़े पर तीर थे असन और हुसान के जन्नत में तरब गई रसूल कबर छोड़ के आ गए होगे अरे नवासे के लाशे पर तीर अरे जब ये नाज़े पलट के घर में आया अरे के वियत जीत थी अरे जनाज़े से तीर खेच दी जाती है और के ती जाती थी हाई नाना का मदीना मैं कहूंगा बीबी अरे ये नाना का मदीना है तुमने तीर निकार लिए लेकिन हाई कर्बला हुसान का लाशा होगा तीरों से चल लिए ये लमन लजीन जलमूं है ये मन कल्ब ये नकल्बून इन्ना लिल्लाह वैन्ना इलही राज़ून परवर्दिगारा हमारी इस इस खलील इबादत का परिगा बारगामे कबूल फर्मा हमें हकीकिए इमाम हसन का अज़दार परार दे या लज़दारी को खायमों दायम फर्मा या बानियां निम्जालिस जिनोंने इस बारगाम को बर्पा चया है उनके जानों माल इजबत आबरु के रफ़ाजत फर्मा या लज़दार दर्मियान इमाम हसन во इमाम हسین के वास्ते से परवर्दिगार इत्वाद और इत्वाक नायत फर्मा या लाह हमारे जाती दुश्मिनाद दुश्मनियों को हमारे दिलों से दूर फर्मा या करीम तुझे तिरे हक का वास्ता है जो परेशान हाल हमके परेशानियों को दूर फर्मा जो मरीज या मरीज़ा उन्हें शिफा कामिल आजला इनायत फर्मा बानिय मजलिस के माल में तरकी इनायत फर्मा या ला उनकी तौफिकात में इजाफ़ फर्मा उनके मरीज़ों को शिफा इनायत फर्मा हाधरین में जो मरीद हैं इमाम मुच्टवा के सद्खे में या अल्लावने श्वा कामिल आजला इनायत फर्मा या करीम तुझे वास्त मुहम्मद वाल मुहम्मद का हमारे गुनाहने कबीर को माब फर्मा हाधरین के मरहुमीन, हिस्पस्ति के मरहुमीन इसल्वित माम बार्गाह के मर्वूमीन इन सब की अरोबैर को इमाम हस्ैन के साथ महशूर फरवां या अला अला इल्लीन में जगा इनायत फर्मां या करीम ते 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 हक का वास्ता मुझे आलम बश्रियत के जहुर में ताजील फरमां हम उनके साथ अजादारी की तौफे खिनायत खर्मा मातमी हसन हम याओ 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 आउसे, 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 आउसे वाइशे कर्ब बला, वाइशे कर्ब बला, वाइशे कर्ब बला, वाइशे कर्ब बला, आई शहे कर्ब बला आई शहे कर्ब बला करते रहेंगे हश्र तक एहल अजा मातं तेरा आई शहे कर्ब बला आई शहे कर्ब बला कतले हुए चोटे बड़े आग लगी खे में जले कतले हुए चोटे बड़े आग लगी खे में जले कतले हुए चोटे बड़े आग लगी खे में जले आई शहे कर्ब बला आई शहे कर्ब बला आई शहे कर्ब बला आई शहे कर्ब बला करती थी जैनब बया भाई हसन मारा गया जहाँ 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 जरात हैं तसवर से सुनें नोहे को करती थी जैनब बया भाई भाई हसन मारे गये करती थी जैनब बया भाई हसन मर गये करती थी जैनब बया भाई हसन मर गये करती थी जैनब बया, भाई हसन मर गए क्यों नहों महशर आया, भाई हसन मर गए करती थी जैनब बया, भाई हसन मर गए करती थी जैनब बया, भाई हसन मर गए फो गई हम पर जफा, जहर दगा से दिया फो गई हम पर जफा, जहर दगा से दिया फो हुआ मुसे रवा, भाई हसन मर गए करती थी जैनब बया, भाई हसन मर गए करती थी जैनब बाया भाई हसंद मर गए पीड़ते हैं सर हुसेन दिल को किस तर हचेन पीड़ते हैं सर हुसेन दिल को किस तर हचेन बाबा है ना अमा जा बाई हसंद मर गए सर जैनब बाया भाई हसंद मर गए सर पे न हैदर रहे और ना पयांबर रहे और ना पयांबर रहे सब गए सुए जैना बाई हसंद मर गए तीर लगाने को अब भाई के ताबू ती पर तीर लगाने को अब भाई के ताबू ती पर बैठे है सब बद गुमा बाई हसंद मर गए अश्क बहाती हु मैं खाक उड़ाती हु मैं करती हु आहो फोगा बाई हसंद मर गए करती हु दैना बाई हसंद मर गए करती हु दैना बाई हसंद मर गए करती हु दैना बाई हसंद मर गए आई हसंद मर गए बहन हुसैन की जहरा की लडली जैना कहीं हुसेन बनी है कहीं अली जैना बहन हुसेन की जैना कहीं हुसेन बनी है कहीं अली जैना बहन हुसेन की जैना कहीं हुसेन की जैना कहीं अली जैना बहन हुसेन की जैना कहीं हुसेन की जैना कहीं हुसेन बनी है कहीं अली जैना बन देखेंगे अजरा जहां जहां भी है कहीं हुसेन बशी है कहीं अली जैना संभाले हाथ में कुजा सकीना कहती है तेरी बतीज चचा प्यास से तड़पती है संभाले हाथ में कुजा सकीना कहती है तेरी बतीज चचा प्यास से तड़पती है उसे खबर नहीं बाई को को चुकी जैना उसे खबर नहीं बाई को को चुकी जैना कहें हुसैन देरा के लाकि ली जैना कहें हुतैज बनी है कहें अली जैना नाए लोट के आपास हाए दरिया से है तेन रोज के प्यास हाए दरिया से है तेन रोज के प्यास हामारे सबचे मिटा ना पाई किसी के भी तश नगी जैना मिटा ना पाई किसी के भी तश नगी जैना मिटा ना पाई किसी के भी तश नगी जैना कहीं हुसें बनी है कहीं अली जैना कितने मजालिम हुए हैं जनाब जैनाब पर जहां जहां जरात हैं तसवर के साथ सुनें हुसें बनी है कहीं अली जैनाब जो ताजियान लई पुष्ट पर लगाते हैं ताजियान लई पुष्ट पर लगाते हैं वाक्त बेकसी जैनाब आजिब वाक्त है ये वाक्त बेकसी जैनाब कहीं हुसें बनी है कहीं अली जैनाब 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 ने सारा मंजर देखा है जनाब अब्बास जब शहीद हुए वह भी जनाब जैनाब जैनाब ने देखा एमाम हुसाइन के ओपर शिम्रे सितमगर जब जो है तलवार फेर रहा था तो ये भी जनाब जैनम ने देखा है मनजर जहां जहां अजरात हैं तो तस्वर के साथ सुनें इन्शालला मसाइब होंगे गले पे तेग देरे देखती रही दुकिया बाद ना से पहन कुछ ना कर सकी भईया गले पे तेग तेरे देखती रही दुकिया बाद ना से पहन कुछ ना कर सकी भईया तेरे जनाज पे रोने को आई है जैना तेरे जनाज पे रोने को आई है जैना कहे हुसेन बनी है कहे अली जैना कहे हुसेन बनी है कहे अली जैना नभाई होगा कोई दूसरा जरी जैसा जहाने एस बहन आज तक नहीं देखा नभाई होगा कोई दूसरा जरी जैसा जहाने एस बहन आज तक नहीं देखा वाफा से क्यों ना करें तेरी बंदगी जैना वाफा से क्यों ना करें तेरी बंदगी जैना वाफा से क्यों ना करें तेरी बंदगी जैना कई हुसें बनी है करी अली जैना जनाब अबास के लाशे पे जनाब जैनाब क्या बहन करती है जैनाब जरी के लाशे पर आओ बहर मदद आओ सानी ये हैदर ये बैन करती है जैनाब जरी के लाशे पर आओ बहर मदद आओ सानी ये हैदर ना एक लम हा तेरा गम बुला सकी जैना ना एक लम हा तेरा गम बुला सकी जैना कहे हुसें बनी है कहे अली जैना है जो हुसें की जैना कि लाशे जैना कहे हुसें बनी है आखरी बन देखेंगे जरा जहाँ जहाँ आखर खुले हुए मजलूमों के असीरों के बले रसन मेहदा फिर बंदे असीरों के है सर खुले हुए मजलूमों के असीरों के खड़ी रही बनी तस्वीर दर्द की जैना कड़ी रही बनी तस्वीर दर्द की जैना कहीं हुसें बनी है कहीं अली जैना मक्ता समात फर्माएंगे जहां जहां तर्द की जैना कहीं हुसें बनी है कहीं अली जैना ये शेहन वाज से हो ता नहीं रकम नौहा बहने के सामने बाई का काटा सूखा गला ये शेहन वाज से हो ता नहीं रकम नौहा बहने के सामने बाई का काटा सूखा गला ये कैसा वाक्त है और वाक्त बेका सी जैना ये कैसा वाक्त है और वाक्त बेका सी जैना कहीं हुसें बनी है कहीं अली जैना बहन हुसें की जहरा की लाड ली जैना कहीं हुसें बनी है कहीं अली जैना बहन हुसें की जहरा की लाड ली जैना हुसें इमाम हुसें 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 इमाम हुसें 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 आई शहे कर बोबना, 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 आई शह थे खाहिए जिसे दो बादा है जारिव कर्ब बादा हई जार इने हे रिघ उजम्हे आएem इनलेiffs को है थे निमार्वारी जारियो है क्षब मार इस दो अर्बु भादा है बाद आई शहे कर बुबला आई शहे कर बुबला आई शहे कर बुबला आई शहे कर बोबला आई शहे कर बोबला आई वे चोटे बड़े आग लगी खैपें जले आई वे चोटे बड़े आग लगी खैपें जले अहले हरम पैदी बने ठीन करी सरसे रिदा अच्छे गर्फो मला आए उसने घरको गला मुझे पुरापड़ा अब यहां से लिद्मिक नाकाबद के फायस प्रफण आपरेके इंशालला अधिया गवाराना का मुहम्म्मद अभास सहाथिवल्हा गवादा जना जमार्ण वार्णाय विए लिए उतनी सुंधी को पारिका के जनाब सहाथिक परीव हो जाएंगे कि नकावत होने ताही है और और अरौर दोस्टी का आपोदाना भूंद देते हैं अ amoric tua होते हैं परन्डों की चरहा हमका squirrel हम घंड लेते हैं गवच में तर्जों किसी भी शहर में हो अजनबी हो उसकी गलियों में जो आशिक है वो मच्मिस का ठेकाना ढूंड लेते हैं आजे अधराम के थ्मारस और बनीजों नकापत के लिए फ्र्ती के रिए अाधि के रिए मौलाना मौंबतफ अपस्दा के व्रेक्षा कंदने जारें हैं आपने अपान जामान फर्सत पार मौलाना वावापन के पड़त अरे शारवावावाएं कर दो कर दो कर दो कर दौक है कर दो कर दो बना ब्रक्वा स्ट्रिक्राइट सांषा भी दो कर दोफ अ दिकी तैजए वालेकि वब विलायत की या आल्यू अल्यू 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 이्टसल्म या अल्यू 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 सलवादबर मुहमद वालिये ओज़ो बिल्壓 हुमने शेयटानद रह्जी सिएन। अजद्लिल्छ रब लालमीं वासलात वासलाम उला स्यीड मॉर्सलीन सियदना वनभीयना वजफीयना वमाला मौलान सक्लैन जद्ल हसन वलहुसैन وबिल कासम मुहम्माद वालित तैयबीन ताहरीन वलानत अल्हे अला अदाहिम अजमईन मिन यौमिना हाजा इला यौमिद्दीन अमा बादो फकर ताला इमाम हुसैन अलहिस्सलाम मिसली ला युबायो मिसला सलवाद बर मुहम्मद वाले मुहम्मद पर आप हजास गुजाश है की खांदान जहरा पर मिल जुलकर एक बुलंद तरीन सलवाद पड़े बर मुहम्मद वाले मुहम्मद अजीजान मुहत्रम बुज़गान अजीज सामेन एक्राम माशालला आपने अमाम हस्सान अलहिस्सलाम का मसायक सुनने और पढ़ने वाली चीज़ नहीं है बल्कि मसायक तस्थबूर करने वाली चीज़ है हाँ जादारो अभी आप ताबुते अमाम हस्सान अलहिस्सलाम की द्यारत करेंगे और अपने लिए दौा मागेंगे क्यों न दौा मागें इस वज़ए से की अहले वैस्सलाम करनाते हैं कि आए मेरे चाहने वालो जब तुम्हारी कोई दौा कहीं भी कबूल नहीं हो तो परशे अतारा जाया करो और जब महले पैस्सलाम के मताय को रहें हो तो अपने दिरों के दरिश्यों को पोलगे अपने लिए दौाएं मादो हां दालो आप लगी थी तरे भुदूर पर और शोने पहुंचे थे तरवना तक अज़रा लोग पता है ना किसका दावोत आपके सामने आने वाला है को याम शब्स यह नहीं है बन के मामें खसण है तारीद कैथी है छुष्छ तो सबको दिया गया सब शही हुए जहर से मगर गाम को तहर इतना सब्सक्त था इतना सब्सक्त था कि हसना कलेजा उन्गे बरंदे बाहरा गया ज़ाब उन्खेर ज़ाँ हाँ बातारों समक्सर लिज्जा है कि तारी कैती है जब जे मंदर हुसैन देख रहे थे तो तरफ का भाईया आपका कलेजा आए जिसमें से बाहरा गया मगर हाई रे वो मा जो फर्याद कर रही थी कि मेरे दोनों बेटे हैं एक कलेजे पे जालिमों ने चड़के शहीद किया अरे दूसरा का कलेजा जिसम से बाहर जजाकुम खेर जजा रोलीजिया ज़ादारों हाँ ज़ादारों अभी आपने मसाइब में सुना था कि एमाम हसन ने कहा भाईया हुसैन एक तष्ट ला दो अरे मेरे कलेजे में जलन हो रही है अज़ादारों जब तष्ट आया है ना जब कलेजे के टुकडे उस तष्ट में गिरे हैं तो हुसैन तरब के कहते हैं आई भाईया ये कलेजे के टुकडे आई हसन कहते हैं आई भाईया इतना इसान करना कि एक कलेजे को एक तष्ट को एक किनारे छुबा दो कि बहन जैनब न दे सके मैं कहूंगा आई मौला अल्या थोड़ा कलेजा आपको कलेजा निकलाया जैनब तब गई मैं आयरे कर्बला में कभी अकबर का कलेजा देखेगी कभी लाजे का पामाल होना देखेगी हाँ जादारो तारीख कहती है कि एक मरतबा एमाम को साथ मरतबा जहर दिया गया मगर जब जहर अपनी असराद देखा चुका तो एमाम वक्त शादत पर पहुँच गए हाँ जादारो तारीख कहती है जब कोई जनाजा घर से बाहर निकलता है तो बहने तरब जाती है और अपने घरों में आ जाती है अलारे जैनब का हाल क्या होगा कुल सूम का हाल क्या होगा कि हसन का जनाजा बैया का जनाजा और घर से बाहर निकला और गुबारा तीरों की बारिशाई हसन का जनाजा घर में वापस जगाकुमलखैरलजजा हाजदारों ताबूत की जारत करने वाले है हाजदारों एक मरतबा जब ये जनाजा घर से बाहर निकला था ना तो तीरों की बारिश ओने लगी थी यूही नहीं कहा गया कि हसन के जनाजे में तीर थे अले हुसेन का जनाजा तीरों पे मौल्लक हो गया था तारीख कहती है कि अब आस तरब गए और तरब के कहते हैं आए भाईया अगर आप अजाज़त दे तो मैं जालिमों को निस्तनावूत कर दूँ मगर क्या देखा हुसेन ने हसन कुसेन अब आस को रोका का भाईया रुक जाओ अभी करबरा नहीं आई है हुसेन तरब के कहने लगे अब आस भाईया रुक जाओ एक मरतबा अब आस हातों को जोड़ा हसन के जनाजे के पास आके फर्याद करते हैं आए भाईया अए जब बाबा कसर जालिमों ने शहीद कर दिया आपने एक ही जुमला कहा कि अब बाबास रुक जाओ अभी कियामत नहीं है मगर जब हसन का जनाजा जालिमों ने तीर बरसाया अय आपने फिर रोता कि भाईया रुक जाओ अभी करबला नहीं हाई है हाँ अज़ादारो वज़ा है पता है न क्यों हसन का जनाजा के तीरों पे बारिश हो रही थी अज़ादारो एक ही ख्वाहिश थी कि रसूल के दाहिए ने रसूल के बादों में रसूल के बगल में मैं सूरूंगा मगर हाई जालिमों ने ये नहोंने दिया हाँ अजादारो हसन के जनाजे में तीर थे और हुसैन का जनाजा तीरो पे मौलक हो गया था अजादारो आपने इमाम हसन के ताबूत की जारत कर ली हाँ अजादारो अब उस अलम की आपको जारत करना है जिसे अलमदार कहा जाता है अज़ादारो पता है ना कि कर्बला में जिसे जंग की सबसे बड़ी शिद्धत थी उसे मौला अबास कहा गया कुसम खुदा की अगर कर्बला में जंग होती तो अजीब मन्जर होता हाँ ज़ादारो मगर जब वो कर्बला से खेमे से पानी लाने के लिए खेमेगा से दर्या पे बढ़े है ना अज़ादारो उन्हें जंग की अजादत नहीं मिली है हुसैन ने क्या कहा एक ही जुम्रा कहा कुछ रिवायतों में मिलता है कि चार महरम को अबास की तलवार हुसैन ने तोड़ दी कुछ रिवायतों में मिलता है कि नाम हर्म की रात में अबास की तलवार को तोड़ दिया कुछ रिवायतों में है अज़ादारो कि जब सकीना अलाताश अलाताश कि फर्यादें कर रही थी तो अबास तरब के हुसाइन के पास आते हैं कहते हैं आता मैं जंग की जादत नहीं मांगता मगर अज़दार उस तस्वर कीजेगा मसाइब होसा अबास ने कितना बड़ा जुमला क्यामत का जुमला का मक्तल लिखता है कि अबास ने एक ही जुमला कहा कि बाबा की शहादत हो गई अबास जिन्दा है अब भईया मेरे सामने तीरों की बारिश हो गई आप ने रोका अबास जिन्दा है अब चचा मुस्लिम का सर कूफे में था आप ने रोका अब बास जिन्दा है ऐ आका और आए मौला अब तीन दिन की प्यास है अगर कोई बच्चा अब बास के रहते हुए पानी के बगएर मर जाएगा अबास जिन्दगी में मर जाएगा जजाकुम उल्खेरल जजा इतना ज़िना था कि एक मतवा क्या हुआ हुसैन ने का अबास जाओ सकीना की मश्क उठाओ सकीना की मश्क उठाओ और पानी लेने के लिए दरिया में चले जाओ हाँ जड़ा रू पूरा साब नहीं पढ़ना बस जो जो मैं तारीक कहती है अबास में मशक से उठाया तसवर शर्थ है जड़ा रू अबास में मशक उठाया जड़ारो पता है ना जब कोई चीज हमारे दर्मिया ना हो तो मुझे मारे डालती है मगर जब कोई बड़ा ख्वाहिश कर दे कि ये चीज मैं ला रहा हूँ तुम मुतमाइन रहो हाई रे तीन दिन की प्यार सकीना की अबास ने वादा कर लिया अज़ादार वालम उठाया अबास चले सकीना ने खैमे में बच्चो को समाला काई बच्चो कुछ देर के लिए रुक जाओ अरे मेरा चचा तुमारा चचा पानी लेने गया है अरे पानी ज़रूर आएगा बस थोड़ी देर के ल्त जाहे अज़ादारो अबास ने पानी को लिया चुलू में लिया मसाइब के सामने है चुलू के पानी को फेक दिया काई दर्या आज तुछ इतनी रवानी से बढ़ रहा है वहाँ हुसाइन के बच्चे प्यासे है अज़ादारो हुर अबास ने मश्क लिया मश्क सकीना को दर्या में डुबोया और पानी मिकाला तारीख कहती है कि अबास कुछ दूर चले थे कि उनका दाहना बाजु कट गया मगर अबास ने शिकवा नहीं किया पुरह मसाइब ने बाजु कट गया अबास ने शिकवा नहीं किया अज़ादारो आँखों पे तीर लग गई अबास ने शिकवा नहीं किया क्या देखा अब मश्कीजा हम से सबर नहीं पा रहा है तो महर को दातों से दबाया मश्कीजे को सीने से गोरों से दबाया मगर कतीर लगा जो मश्कीजे पर पड़ा अरे अबास की तमना तोड़ गई गोरे का रुकिया जालिमों के दर्मियाना है का का मेरी खबर इतना देखना था कि सकीना तरब गई अरे अलम को नीचे आते देखा अजादारों मगर जब हुसैन ने दोबारा अलम को लिया अरे खैमे में गए सकीना कहती है आओ बच्चो चचा रहा है अलम आ रहा है अरे पानी ले लो इतना करना था क्या देखा अलमदार तुनाया अलम आ गया अरे सकीना ने तरब के का का बाबा मेरा चचा कहा है हुसैन ने का अरे सकीना तुमने पानी लेने बेजा तुम्हारा चचा शहीद अरे सकीना तरब गई का बाबा मुझे पता होता तुम आ प्यासी मर जाती मगर पानी न लेने बेज़ती जजा क मुल खेरल जजदा हाजँदारो अभी आपने अलम की दियारत कर ली है हाजँदारो अभी किसका जुलजणा आ रहा है आपकी नज़रों के सामने वो हुसайн का द्लजना है अजदारों हुसैन के पूरे मसाई बना ही पढ़ना है बस मुख्त सर मसाई पस लीगे अजदारों पता है ना इस ज्लजना की काफियद क्या ठी हुसैन की काफियद क्या ठी कि जब सबसे रुखसत हो लिए ना तो तारीख कहती है मक्तल लिखता है बस असदार आखरी जुम्ला मक्तल लिखता है कि हुसैन ने क्या कहा ऐ जुल जना अब तु मुझे करबला तक पहुचा दे जालिमों के दर्मियान पहुचा दे हुसैन ने एड़ लगाई मगर इतना एड़ लगाई कि जुल जना अपनी जहां से नहीं हिला हुसैन तड़प के कहते हैं हाँ जुल जना मुझे पता है तू भी सुबों से लेकर असर तक मेरे साथ लाशों में मेरी मदद की है बस तेरी आखरी सवारी है अदादारों जुल ने इतना सुना कि अपना मुझ और एक पाओं की तरफ किया क्या देखा पांच साल की सकीना फर्या देकर रही है ऐजुल जना जो आज तक खैमे के बाहर गया है वो वापस नहीं आया अज़ादारों एक मरतबा हुसैन घोड़े सुतर बस अज़ादार सुनिएगा जुला ह हुसैन घोड़े सुतर और घोड़े सुतर के कहते हैं एए सकीना एए सकीना अभी तो मैं आप से खैमे में मिलके आई थी आप मुझ से क्यों यहां मिलने आई सकीना तरफ के कहती है एए बाबा मैं आपकी बेटी हूँ मुझे पता है कि आप यतीमों के सामने अपने प्यार नहीं करते ऐए बाबा मुझे भी पता है कि सुबों से लेकर असर तक ना जाने कितने यतीम हो गए है इतना सुनना था हुसैन तरब गए सकीना करती है ऐए बाबा यहां कोई यतीम नहीं है आई मैं सुच रही हूँ मैं आपके पास सीने से लपट जाओँ हुसैन ही कहते है हां मेरी बच्ची सीने से लपट जा जब हुसैन और सकीना की महबबत बढ़ने लगी नहीं हो जो था बस आख रही जूम्रा थेक मतeping सकीना कहती है ऐए बाबा लफज यतीमी सुना है मगर यतीमी किसे कहते है उसकी तश्री नहीं पता हुसाइन तरफ के कहते है ऐए सकीना जब लोक सारों पे तमाचे लगने लगे ऐए जब खैमे में आग लगने लगे ऐए जब कुरते जलाए जाए अरे जब तमाचे लगने लगे समझ जाना हम यतीम हो गए जजाकुमुलखेरलज़ा आज़ादारो अब किसका जुलजना कौन आ रहा है इमाम हुसाइन का जुलजना इमाम हुसाइन ने वक्त शहादत एक मरतबा कूफे से शाम तक ऐसा दिफा किया कि लानतियों ने ये कहा कि अरे हुसाइन गैज में आ गए हुसाइन गैज में आ गए अरे जब लानतियों से दुश्मनों से हुसाइन को रोका न जा सका तो फर्याद करने लगे तो खुदा की आवाद आई कि आई हुसैन अब अपनी तलवार को नियाम में रख दो हाँ जादारो तारीक कहती है जब तलवार नियाम में आ गई है ना तो एक मक्तबा वक्ते आखिर आया है और इमाम जीन से नजमीन पर बल्कि तीरों पर है बल्कि तीरों पर है तारीक कहती है कि शिम्र ने जब हुसैन के सामने बढ़ा तो वो कहता है कि मैंने हुसैन को कुछ कहते हुए सुना शायद हुसाइन पानी मांग रहे थे मगर क्या देखा शिम्र कहता है हुसाइन पानी मांग नहीं रहे थे बल्कि जब ख़य में जलाए जा रहे थे तो एक ही इस्तिगासा कर रहे थे अबास अबास अले ख़य में जला दिये गए अज़ादारो जुल्जना ने जब ये वाकिया देखा तो जुल्जना ने हुसैन का तवाफ करना शुरू के लिया अरे जुल्जना ने अपनी लगाम को मौंसे दबाया इशारों में हुसैन की अतेली पे लखना चाहा मगर हुसेन उठना सके अरे जुल्जना समझ गया अब मेरा वफादार इस दुनिया में नहीं है अरे जुल्जना मतल से खेमे में आया सकीना तरब गई का ए जुल्जना तू तो आ गया मगर मेरा बाबा मारा गया ए जुल्जना तू तू आ गया मगर मेरा बाबा इस दुनिया आहीं इन्ना लिल्लाः वा इन्ना लियह राज़ून मातलि हुसेन अर्जमा अर्बादार रुसेन ते लिए खेमे मुणा भी शेज़ गोड़ा मातल से ते इसके बादार रुसेन याह हुसेन याह हुसेन याल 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 एक मा की फर्याद है मा जो है कर्बला में मौजूद है सारा मंजर देख रही है एमाम हुसैन के उपर मसाइब हो रहे हैं पीर लग रही है पत्थर मारे जा रहे हैं ये सारा मंजर जनाब फातिमा जहरा सल्वातु अल्ला अलेहा देख रही है ये नौह पेश करने जा रहा हूँ आप जहां जहां जरात हैं बस समात करें इंशालला मसाइब होंगे रोजे दहुम ये दश्ट में एक मां की थी सदा हाए मेरा हुसैन हाए मेरा हुसैन हाए मेरा हुसैन हाए मेरा हुसैन आए मेरा हुसें दुश्मन मरते वक्त भी पानी नहीं आए मेरा हुसें आए मेरा हुसें देखेंगे बंद हज़राद आए मेरा हुसें आए मेरा हुसें दुश्मन मरते वक्त भी पानी नहीं दिया आए मेरा हुसें आए मेरा हुसें बंद देखेंगे अज़राद क्या क्या देखा है जनाव फातिमा जहरा ने आए मेरा हुसें आए मेरा हुसें ये जुल्म किस तरहा से भला मैं भूलाओंगी ताहश्र यही सोच के आत्सों बहाओंगे ये जुल्म किस तरहा से भला मैं भूलाओंगी ताहश्र यही सोच के आत्सों बहाओंगे काटा है मेरे लाल का सुखा हुआ गला आए मेरा हुसें काटा है मेरे लाल का सुखा हुआ गला आए मेरा हुसें आए मेरा हुसें रोजे दाहुम ये दाष्ट में एक मा किती सदा आए मेरा हुसें रोजे दाहुम ये दाष्ट में एक मा किती सदा आए मेरा हुसें आए मेरा हुसें रोजे दाहुम ये दाष्ट में एक मा किती सदा आए मेरा हुसें अाए मेरा हुसें दुश्मन ने मरत वाक्त भी पानी नहीं दिया आए मेरा हुसेर, आए मेरा हुसेर आए मेरा हुसेर, आए मेरा हुसेर, आए मेरा हुसेर, मैदान कर बला का वो मंजर न पूछिये मैदान कर बला का वो मंजर न पूछिये जिस दम चला हुसेंद पे खांजर न पूछिये ममता तड़प रही थी तो हिलती थी करबला ममता तड़प रही थी तो हिलती थी करबला आए मेरा हुसेंद आए मेरा हुसेंद जनाब फातिमा जहरा क्या क्या देख रहेंगे जहां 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 थे तसवर करें सुखे हुए गले पे छुरी जिस घरी चली सुखे हुए गले पे छुरी जिस गड़ी चली सामे कले जहां तो से मा देखती रहें हिलता था आसमान भी आया वो जलजला हाए मेरा हुसें हिलता था आसमान भी आया वो जलजला हाए मेरा हुसें हाए मेरा हुसें देखेंगे ज़र्ण भी आया वो जलजला हाए मेरा हुसें देखेंगे ज़र्ण हुन हुसें रेती पे लिखता था लाए ला हुसें आसमान भी आया वाल शहादत के थे बवा हुन हुसें रेती पे लिखता था लाए ला आसमान भी आल शहादत के थे गवा जलते हुए जमीन पर महे शर हुआ बपा आए मेरा हुसें जलते हुए जमीन पर महे शर हुआ बपा आए मेरा हुसें आए मेरा हुसें तीर वरस रहे थे जनाब फातिमा जहरा मनजर देख रही थी जहां जाजरा देख सुनेंगे जोजेदा हुम्टाश में एक माचिस सदा आए मेरा हुसें प्यासे पे हर तरफ से बरस ने लगे थेती जाजर जवा कहीं तो कहीं बेजबा सगे क्यासे पे हर तरफ से बरस ने लगे थेती जाजर जवा कहीं तो कहीं बेजबा सगे जुल्मों से तमकी चागाई हर सिम्त से गटा आए मेरा हुसें जुल्मों से तमकी चागाई हर सिम्त से गटा आए मेरा हुसें आए मेरा हुसें जानाब फातिमा जहरा कहती है मुझसे मेरे पिसर की अजियत न पूछिये पजयने हुए है उसके शाहा दत न पूछिये मुझसे मेरे पिसर की अजियत न पूछिये परनाब जहरा कहती हुए है उसके शाहा दत न पूछिये रुक रुक के उस पे शिमर का खाँ जर भी है चला आए मेरा हुसे रुक रुक के उस पे शिमर का खाँ जर भी है चला आए मेरा हुसे आए मेरा हुसे आखरी बन देखेंगा खाँ हरी शक्स को भरो साथा गाजी की जाते पर चाने कटा के सो गया वो भी फुराते पर हरी शक्स को भरो साथा गाजी की जाते पर चाने कटा के सो गया वो भी फुराते पर उसके मदद को आ नहीं पाया वो बाववा आए मेरा हुसैर मकता समात फरमाएंगे जहाँ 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 यहाँ आसा नहीं था लिखना मगर दिल को थाम कर जहरा का यह करम हुआ जब इस गुलाम पर आसा नहीं था लिखना मगर दिल को थाम कर जहरा का यह करम हुआ जब इस गुलाम पर आशकों की रोशना इसे साहिल ने ये लिखा आए मेरा हुसें आए मेरा हुसें रोशे दाहुम ये दश्ट में एक मां की थी सदा हाए मेरा हुसें हाए मेरा हुसें या हुसें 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 चले आओ आमू सकीना है प्यासी चले आओ आमो शकीना है प्यासी चले आओ आमो शकीना है प्यासी मैं पाने के बदले तमाचे हूँ खाते चले आओ आमो शकीना है प्यासी ये कैसी जफा है ये कैसा सितम है ये कैसी जफा है ये कैसा सितम है नबे जादिया सब खुई बिन रिदा के चले आओ जला डाले आदा मेरे सारी खेमे जला डाले आदा मेरे सारी खेमे हो पे जा भी रो रो तुम्हे हैं बुला ते मुसलसल सितम गर सितम ढ़ा रहे हैं मुसलसल सितम गर सितम ढ़ा रहे हैं और हुसेनिया कदिर सेफुर के बाद आखामुश आमुश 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 जमे कर बला के कर दो दो, दो, बेए हैं। की हुआ जो हदरा हैं एसला रहा कि रुक्त थाय इन अच्प चाहना हैं। आई यह वाग्यान ये महबदे माम हुसैन ए मज़्लू में करभला ये महबदे माम हुसैन जो हर विलों में आबात है और वाग्यान जिस ऌ Самचे की बात है ये स्थोष्खक है कि आज 14 सब्सक्राइए तो इसे कि मुखब्द हुसाइन हर दी लोग में जार्यों साइब है और हर मकाम पर मम्हुसाइन का रहा हैं मगर क्या नतीजा है मुखब्द इमाम हुसाइन का इलाग शड़ी कर दर्मी ए ये गर्मी की शिड़त और हर आदमी हर परते पास जो कि एसी में बढ़ता हो गूरा म लाग शारी कव बातने वाला आदमी बड़े इसाथ तक ताथ क्यों कि हर धुसानी जानता है यह वही कर्वी है जो वहां की कर्वी से बचारे वाली है हमारे सामने रोपर उड़े अंजमान हुसाइनिया का दिए सेथपुर जो लावा मातम पिले करने जा रही है आप नमा मुम्मिन जो तरह दो तरह पर खड़े हैं वो जुरू से आसा के हमरा हो जाएं जा हुसाइए हमारे सामने रोपर हुए अंजमाने हुसाइनिया का दिए सेथपुर जा हुसाइए ओ हम सेदा को दे पुरसाज मातम है दो शेदों का हम सेदा को दे पुरसाज मातम है दो शेदों का हम सेदा को दे पुरसाज मातम है दो शेदों का हम सेदा को दे पुरसाज मातम है दो शेदों का हम सेदा को दे पुरसाज मातम है दो शेदों का हम सेदा को दे पुरसाज मातम है दो शेदों का हम सेदा को दे पुरसाज मातम दो शेदों का हम सेदा को दे पुरसाज मातम है दो शेदों का हम सेदा को दे पुरसाज मातम है दो शेदों का हम सेदों का दे पुरसाज मातम है दो शेदों का दफतन शोर शेन रोते हैं आज मां में हुसेन रोते हैं थाम लो दिल ऐसा निये जहरा आज मां तम है दो शहीदों का हम स्यदा को दे पुरता आज मां तम है दो शहीदों का हम स्यदा को दे पुरता आज मां तम है दो शहीदों का जहर से पहले दिल हुआ ठुकडे जनादे पे तीर मार गए सबरे अबास देख ले दुनिया आज मातम है तो शर्च बारता गुर्बत जन्न तुल बाक्री की खसाँ पत कबरों पे हो रहे है ते कम लो रहा है रसूल का रोजा आज मातम है जो शर्च बारता आए माम हसन रसूल अरब आप पर मौमिनों का लाखों सलाम एक तारिख और गम दो राज मातम है दो शर्च बारता आओ हम करी अदा को देफुल साँ आज मातम है दो शर्च बारता रुक ले आल मुस्तफा शहर महवे गिरिया है पर शर्च मातम पर पून रोते हैं गयब में मौला आज मातम है दो शर्च बारता अधितर आज मातम है दो शर्च बारता गत्रों से अधान अधाल झाल अधाल झाल अधादा इन्यासा जो अधादा रखादा झाल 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 रोकर कहा कबूर पे शाफिर की बैनमुने ये रोकर कहा सईयदे साजाद बोले सुनिलगा साला जरा कर बलाता शाम है बाची को तड़ पाना गया सईयदे साजाद बोले सुनिलगा साला जरा कर बलाता शाम है बाची को तड़ पाना गया साजियानों और दूरों से बदन जखनी हुआ साजियानों और दूरों से बदन जखनी हुआ मर गई बाची सकीना आए मेरे बईया हुसे वाची साजाद बाची को तर दूरों और जखनी हुआ जा कहूं कैसे बहन की लाश वो लेकर चले आहनी जाचीरी में साजाद हैं जक्रे हुए जा कहूं कैसे बहन की लाश वो लेकर चले हर कदाम पे बड़ कडाता याली कहता हुआ मर गई बाजी सकीरा ऐ मेरे भईया हुचै कबर पे शाविर की जैनब ने ये रो पर कहा कबर बे शाविर की जैनब ने ये रो पर कहा किसे कदर मजबूर था की जुख नहीं सकता था वो कदर मजबूर था की जुख नहीं सकता था वो कदर से खाविर का जैना था नहीं सकता था वो कड़ रहा था वे कसी का मर सी आविद मेरा मर गई बाली सकी राए मेरे बईया हुसें कबर पे शाविर की जैनब ने ये रो पर कहा कबर पे शाविर की जैनब ले ये रो पर कहा जब बहन की लाश हातों पर लिये ताना तावा एक कर रुख सान पर हाए तमाचों जेन शाव जब बहन की लाश हातों पर लिये ताना तावा जब गर रुख सार पर हाए तमाचों जेन शाव लाप कर देना बहन बाई को ये कहने लगा मर गई माली सकीना आए मेरे बईया हुसें आखरी बंदू लाज़ा परमाएंगे अजरा हमासीरों की गरीबी ये बरादर दे किये इक चोटा सा का मन भी हम ना उसको दे सके हमासीरों की गरीबी ये बरादर दे किये एक चोटा सा का मन भी हम ना उसको दे सके एक जले कुर्दे में है बाची को दफनाया गया मर गई बाजी सकीला है मेरे बाईया हुसे कबर पेशावीर की जैनब ने ये रोकर कहा कबर से उठी बहन जाहिद यही कहते हुए कबर से उठी बहन जाहिद यही कहते हुए पेशे मैं जाहुँ वचन भई आके ला जोड़के पाते मा सुगरा से बतला हुंगी कैसे वाक्या पाते मा सुगरा से बतला हुंगी कैसे वाक्या पाते में जाहिए पाते में जाहिए से आय क्या करे जहे ना पुट गई बारा जडर से आय क्या करे जहे ना उठ गई बारा जडर से आय क्या करे जहे ना जुट गई बरादर उसे आए क्या करे जरेगा जुट गई बरादर उसे आए क्या करे जरेगा जुट गई बरादर से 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 आए क्या करे जरेगा आपकठर दिंक पिर्ण ऐसे जरेदेगा कि करके इज्जत का फैसला रखना तबज्जों करके इज्जत का फैसला रखना जरा भी दारो कि सुनिएगा करके इज्जत का फैसला रखना बेहयाई से फासला रखना तो अपनी नसलों की आबरो के लिए नाम बेटी का फात्मा रखना अपने नसलों की आप रूप के लिए नाम बेटी का फात्मा रखना आईए अगरा तरह तरह के पढ़ना के साथ दुमने में सुन सत्थी पे अहले करें सत्थी के लिए साथ लिए मुहम्मद आईशना वर्णा अरूज अनी सभी बिला मदलस्ता मसद्या अरभी कारेज मेर्ट अपरा स्रावनी हुमें जाना वाइशना वाहिए दो आईशना वाहिए अपने आईशना अरूप सालवाद आइशना अरूप आईशना अरूप लाहुला वला कुवत इल्हा विल्लाहि लाली लगीम आओज बिल्लाहि मिन श्चेटान लगीन तरजीम बिस्मिल्लाहि बह्मान वहीम लगीम लाहि हुला विल्लाहि मिन श्कूलाहि लगीम विया आय्युह लजीन आमन अत्तों ल्हा वकूनु मास सादकीन सल्वात प्रणे", महम्मद वालि महम्मद पर अब्रुम्द। हम्दु सलाव उस बारी चाला के लिए जिसके ख़ब्द ई-कुदुरत में हमारी और आपकी जान है बाद हुद दूरु दूसलाम है मुहम्मद वाले मुहम्मद पर अल्लाु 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 वाले मुहम्मद पर अल्लाु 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 ये जो मातमी बैटे हैं, मैंने आपको मद्दे रज़र रखते हुए ये फिक्रा, का अल्ला का लाग लाग शुक्र अदा करता हूँ, कि हम गरीबों को उन अमीरों के साथ बैठने का मौका दिया, जो यहां के भी अमीर हैं, वहां के भी अमीर हैं, हम फर्ष अज़ा पे आके गरीब हैं, बाकि दुनिया में हर जगा हम अमीर हैं, याद रखिएगा, दुनिया में हर जगा हम अमीर हैं, और अपना अपना मिज़ाज है, दुनिया अमीरी का मिज़ाज दौलत समझती है, हमारे यहां वही अमीर है जिसके दिल में जितना अली है जिसके दिल में जितना अली है वो उतना अमीर है और मैं इसी बाती नी करा हुएं ने दलील दे रहा हूं आपका सुना हुआ मरहला ये सारे मौमिनीं यहां बैठे हुएं मौला मुत्कियान हज़ती अली अबन अभी तालिब अलई ऐस्लात वस्सालाम के पास साहिला के कहता मौला तीन दिन से घर में फाका है कुछ खाने को नहीं है मौला कहता है नहीं तेरे पास दौलत है वो कहता मौला घर में कुछ भी नहीं है मौला कहता है नहीं तेरे पास दौलत है वो कहता मौला मेरे पास एक डाना तक नहीं है वे उलाव आ लाव मणा समई अलाव आ खै gedaan मौल सह आप आजे सांज से भगा कि giderा कि के ता मौला एक जाना तक था नहीं मौला कहते हैं तेरे पास दौलत है तू अमीर है मातम्य जूमला सुना उस आने वालए के मुःद्दर को मेरा सलाम जिसे काइनात का अमीर अमीर कह रहा हो स्माराल्ला मौला क्या कहते है तू अमीर है अली जैसा अमीर उसे अमीर कह रहा है सुना सुना मौला नतीजा लग दूँगा मौला कहते है ठीक है अगर तू अपने आप को गरीब कह रहा है तो तेरे पास जो दौलत है वो मुझे दे दे बदले में जो चाहता है ले ले उसने का मौला दौलत है क्या का तेरे सीने में जो मेरी मुहबत है वो दे दे बदले में जो चाहता है ले ले उसने का मौला भूग से मरना गवारा है तेरी मुहबत का बेचना गवारा कैफियत देखेंगे या भूख से मरना गवारा है तेरी मुहबत का बेचना गवारा नहीं है यह पढ़े लिखे लोगा जुम्ला का हूँ जो अली की मुहबत अली से ना बेचे जो अली की मुहबत अली से ना बेचे जमाना समझे जब हम अली की मحबत अली से नहीं बेच रहे तो इस दोर में कोई सोचे कहें हमसे अली छील ले हमें मार दे, अली छील लेगा उसकी भूल है हमें मरना गवारा है, अली की मुँपत का छोड़ना गवारा नहीं अल्ह एनला सुनेंगे माकमी और मौला तुम्हें सलामत रखे आप जरा सा कैफियत देखे मैं जिस वरहले पला रहा हूँ मौला कह रहे हैं मेरी मुहब्बत दे दे जो चाहता है वो ले ले जो पर जरा सा गोर कीजेगा देखे अर्दू यहां समझी भी जाती है बोली भी जाती है हम तो लफ़ों की अदाईगी से समझ लेते हैं कि बंदे का रिष्टा किस कबीले से है हम समझ जाते हैं जोजा कहने वाला कौन है जोजा कहने वाला कौन है सौकत कहने वाला कौन है शौकत कहने वाला कौन है गजमफर कहने वाला कौन है जम जम कहने वाला कौन है जम जम कहने वाला कौन है एक नुक्ते की दुश्मनी ने सारे नुक्ते चील लिए एक नुक्ते की दुश्मनी सारे नुक्ते अम मौला कह रहा है बदले में जो चाहता है जो पर गोर कर रहा है मैं यहाँ आया और मैं कहूं कि एक बच्चे से कि मेरे सवाल का जवाब दो बदले में जो चाहते हैं वो मैं दे दूँगा तो मैं वही दूँगा जिस पे मेरा अख्तियार है मैं टोपी दे सकता हूँ, शिरवानी दे सकता हूँ शौल अज़ा दे सकता हूँ घड़ी दे सकता हूँ मगर यहाँ दो बिगे जमीन नहीं दे सकता हूँ क्यों मेरा अख्तियार इन चीजों पर है यही नहीं तबज्जों कीजेगा लकिन यही बात यहाँ का कोई जमीदार कहे तो वो दे सकता है चुसका अख्तियार जमीन पर है मगर माफ कीज़ेगा यहां की चीज़े देगा जॉन पूर की नहीं क्यूं उसका अजार अख्तियार जॉन पूर तक है मगर यही सवार जॉन पूर का MP कहे कि मेरे सवाल का जवाब दो जो चाहोगे वो दूँगा तो वो चॉन पूर की अशिया देगा इलहाबाद की नहीं रहे पढ़े लिखे लोग है साथ क्यूं उसका अजार अख्तियार वहां तक नहीं है है लेकिन यही बात मुक्मंतरी कहे कि मेरे सवाल का जवाब दो बदले में जो चाहते हो ले लो तो यूपी की चीज़ देगा गुजरात की नहीं बिहार की नहीं क्यूंकर उसका दारे अख्तियार यही तक है तवज्जो कीज़ेगा अगर अगर यही दावा परधान मुतरी करे कि मेरे सवाल का जबाब दो बदले में जो चाहते हो ले लो तो वो हिंदुस्तान की चीज़े तो दे सकता है पाकिस्तान की नहीं इंडोनेशिया की नहीं अमरीका की नहीं क्यूं उसका दारे अख्तियार यही तक है तवज्जो कीज़ेगा अली का दारे अख्तियार क्या है अली का अख्तियार चरिंग परिंग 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 परि जन्नत में पिकने वाले हो रहे हैं। आदमाल है, कमाल है छाओब आग'RE विर उसल इसका हूँ आगर वो कह दियता या आदमाली, अपनी मुहबबत ले लो, जन्नत दे दो, तो क्या अलीँ ने देते afect शाओँ- देते या नहीं देते अरे जिनका नौकर जन्नत बेज दे अरे क्या वाद है था लेकर उसने क्या का भूक से मरना गवारा है अली की महबत का बेचना गवारा नहीं है जिसके सीने में अली की महबत है वो मौसम को भी हराता है आपको मौला शाद रखे ये जो आप सफर करकर के ये अतनी अंजमने हाए मातमी आईए है ये क्यूं आईए है इसलिए आईए है कि चलो वही करने जिसके लिए खल्ख हुए है ये मातमी अंजमने है मौला इना शाद रखे चलो वही करने जिसके लिए खल्ख हुए है और जमाने को बता रहे हैं मौसम और है अली की महबत और है गर्मी है ना फिक्रा सुनिएगा अम्मारे यासर क्या कमाल का नाम है और समाल हुए थे लोग सता रहे थे इतना सताया अम्मारे यासर को परेशान कर दिया अम्मारे यास अम्मार अब कैसा लग रहा है अम्मार ने मुस्कुरा के का बहुत अच्छा लग रहा है सुनिये का जम्मार कैसा लग रहा है अम्मार ने का बहुत अच्छा लग रहा है लोगों ने सुना अम्मार के लब हिल रहे थे अम्मार कह रहा थे या ली या ली या अली या अली दुश्मनों ने का मार गर्मी का असास नहीं हो रहा का सुन जिसके दिल में अली की मुहबबत की ठंड़क हो कैविया सुन रहे हैं आज किस तकरीर में आपके दैयार पहली बार हावी हुआ हाजर हुआ और बहुत तेजी के साथ देखिए जादा मैंने मजलिस को तकरीर को कभी जहमत कहा ही नहीं जो इसे जहमत कहे वो दुनिया में खुद जहमत है एक मौजू थोड़ चुक्छे तरकार इमाम हसन के अवाले से गुफ्तु गुए परान मजीद कर रहे है यह लग दीना आमन उतकु लाह वकुनु मास सादकी ऐस साहिबान इमान तक्वे लाही अख्तियार करो और सच्चों के किसके साथ जूटों के नहीं किसके साथ मगर मामला इस दौर में यह कि जूटे के साथ सब है जो जितना बड़ा जूटा है वो तना आप अपने आप को इस्ट वाला सच्चा समझ रहा है है या नहीं है फिक्रा सुनिएगा जूटों के पीछे भीड़ है सच्चा वो लिएगा यह सच्चा सोंच रहा भाई यह उसके साथ तो भीड़ है हम अकेले हैं मैंने का परेशान मत हो आदमी उसी के साथ रहता जिससे उसका मिज़ाज मिलता हो और गोर करते हैं आदमी उसी के साथ रहता है जिससे उसका मिज़ाज मिलता हो अगर कोई जूटों के पीछे चले तो समझ जाना वो बड़ा जूटा है पीछे चलने वाले चोटे जूटे हैं जूटों के पीछे भीड़ा है सचा आदमी रहता ही उसके साथ है जिससे उसका मिज़ाज मिलता हो बड़ लशकर यजीद लशकर हुसाइन दोनों कर्बला में थे थे या नहीं थे पसर इसाथ खूली सनान इबन अनस ये सब किसके साथ थे यजीद के साथ इधर अकबर, अबास, हबीब, जोहर-खेन ये सब किसके साथ थे हुसाइन के साथ जिसका मिज़ाज जिससे मिलता था लवस कह रहा हूँ उसमें द्वा चाहिए अपने महले में भी तलाशो कौन हुसाइनी मिज़ाज है कौन यजीदी मिज़ाज है अगर जूटों के साथ है तो यजीदी मिज़ाज, सच्चों के साथ है तो हुसाइनी मिज़ाज अगरिया है मातम कर रहे हैं हाद हम अपने सीने पे मार रहे हैं डम यजीदियत का निकल लगा है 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 स्भानलाओ हाथ हम अपने सीने पर मारते हैं तकलीफ यजीदियों को है आग पे चलते हम है एक जुमला है सुनना खून बहा हम रहे है कमजोर वो हो रहा है है खून बहा हम रहे है कमजोर वो हो रहा है मातم हम कर रहे हैं, चोट आग पर चल हम रहे हैं जल, कबर्रुक पर लुटा हम रहे हैं गरीब वो रहा हैं। तबर्रक पे हम लुटा रहे हैं गरीब आपने देखा नहीं कुछ लोग आज के दोर में आए हैं तबर्रक से परेशानी हो ये बिर्यानी क्यों बाट रहे हो ये शिर्माल क्यों बाट रहे हो ये फला क्यों बाट रहे हो हकीकत से लब्रेस जुम्ला कह रहा हूं कभी बाटने बाटने वाला परेशान नहीं हुआ ये बंदा है जो बाट भी नहीं रहा और इसे खल भी रहा है क्या जरूरत है मेंगा तबरुख बाटने की क्या जरूरत है शेर्माल खिलाने की क्या जरूरत है जुमानों को बलाने कुछ से बताओ हम अपने बाप के नाम पे नहीं उटा रहे हुसान के नाम पे अपने बाप के नहीं आधिरे हुसेन का खाय दियाँ है कै नहीं ज्दिने वुदित century उपके लिए दो ठाहँ हुद्द से खुद हम कलाम है कै नहीं आधिकर्बला की दूल कर जोड़िते बास्तिका धीना हराम है कमाल तो ये है कि यजीद की नुद्वे बिला तहकीक से जो आुलादे है वो परेशान है मगर जब उनसे पुछो तुम कौन हो वो कहता मैं हुसैनी हूँ अरे लफजो सुनते आप क्या खौफ है हुसैन का यजीद की ऑुलाद भी अपने आपको यजीद का नहीं बता रही जमला सुनोगे महसूस करना भाई हर दोर में और अभी देखे यजीदियत से पूछिए उनकी ऑुलादों से वो कहते है मैं हुसैनी हुसैनी हुछ यजीदी नहीं बताते उन्हें भी पता है इस्जत हुसैन के नाम पे मिलती है यजीद के नाम पे नहीं अपड़ी तेसी के साथ मैंने आयत पड़िया यजीद आम मुत्तुलावा कुनुमा सादिखी ऐसा है बाने यवान तक वे लाही अक्तियार करो सच्चों के सच्चा के लाज हुटे के पीछे घीड़ है मेरा लाम जानते दिन भर यह जुट बोलता है नाम लेके के भी झी कह सकते तु जुटा है क्या करें कहा कुछ रही नहीं कुराण की एक आयए पर दिबाला ना तु लाहिए अल्कासबीन ला की लानत हो जुटों पर एक एक फर्द बोले गा लानत हो जुटों पर तुम्हारा काम है लानत को भेज देना लानत का काम है मुस्तहक को तलाश लेना ये फिकरा सुनिएगा लानत वाहिद अबादत है जिसे एडरेस बताने की जरूरत नहीं है ये लफ़ नहीं पहुंचा तो फिर खितावत की बात अधुरी रह जाएगी भई आपका काम है लानत भेज देना लानत का काम है मुस्तहक तलाश लेना लानती चाहे किसी मुकद्द्स पहलू में हो वह अपने मुस्तहक को तलाश लेगी लेकिन अब मस्दा ये पुरान करा है सच्चों के साथ हूँ हम देख रहे हैं मार्केट पे जोटे ही घूम रहे हैं बहुत सारी जोटे घूम रहे हैं और हो यह रहा कि जोटा आपने आपको सचा कहरा है हमें क्या करना जोटों पे लानत लेकिन लानत करने से पहले अपना दामन भी चेक करना बोलना चाहिए था इस वे इसलिए कि लानत क कहीं जाएगी पहले भेजने वाले प्यागे अगे दलील दलील ना होती कहता है मुबाहिला याद है वो बाहिले में सच्चों को जूटों पर लानत करनी थी जूटों को जूटों पर नभी ने देखा बाद नमाज फजम्मे घफीर है लोग अपने अपने गरों की और चौर बच्चे लेके बैठें नभी ने का ये भीर किसलिए का या नभी अल्ला हम भी मुबाहिले में जाएंगे नभी ने का जिसका दिल है चले सिंदा वही आएगा जिसने जूट ना बोला हो एक लफस कहूं इस एलान के बाद वो भी नहीं बढ़ा जिसे लोगों ने सच्चा बनाया था जिसे लोगों ने सच्चा बनाया था इधर देखेंगे आप जब कहा तो एक ने क्यों नहीं मारी उसे जा तू उसने गा नहीं फिर क्यों नहीं मारी नहीं जा रहा, क्यों नहीं जा रहा, शुझ तो सच्या बनता है उस ने का, सुनानी, मुहम्मद ने क्या का, जिन्ला वही आएगा जिसमें जूत ना बोला हो यहाँ ता बज्जो कीजेगा सच्या नबी चला, सच्ची बैटी को लिया बैटीयों को नहीं जो मजलिसे सुनता उसे लुट लेना चाहिए था बेटियों को नहीं बेटी को लिया सच्चा नभी चला सच्ची बेटी को लिया अब तुम नभी की एक लाज बेटी लिखो मुबाहिले में आये तो सच्ची है नहीं आये तो जूटी है और जूतों पे कल भी लानती आज भी लानत है सच्चा रभी, सच्ची बेटी, सच्चे दामाद क्या वाद है दा, सच्चे दामाद कुड़े दान से उठा ठाके, तारीख के नजाने किस-किस को दामादे नभी लिखा तुमने मुबाहिले में आए तो सच्चा है, नहीं आए शिया कौम उसी के साथ है जो मुबाहिले में है सच्चा नभी, सच्ची बेटी, सच्चा दामाद, सच्चे नवासे छोटा सच्चा साथा, इमाम हसन चलते हैं, इमाम हसन चलते नहीं गोद में कोई सहाबी होता और घर जाता कहता कि मेरी यहां भी एक बच्चा पैदा हुआ है जब हुसाइन जा सकते हैं सबच्छो तो मैं क्यों मेरा बच्चा क्यों नहीं जा सकता है चोटा सा बच्चा है गोद में जब हुसाइन जा सकता है मेरा बच्चा भी क्यों नहीं जा हो रा तो हम जैसे सच्चों के साथ तो कौरा नियुह क्या तो कुरा जाता है विजू के साथon के साथ चाह एक कि अजा है सच्चों के साथ हो जो वो पहदे बहुँ होजाएं सरकार एमाम्हसन का ताबू थे तौर आए। फिर्य वो चाहे था था mountain हो बाद में मुसल्मानों अगर ऐसे सच्चे ना मिले तो हमारे पास आना 14 ऐसे सच्चे हैं जो वो कह दे वो हो जाए तबज्जों कीजेगा दलील क्या है जो ये कह दे वो हो जाए ये कहते पहले है होता बाद में है सरकार इमाम हसन मिम्बर पे बैठे हुए अपना दारे अख्तियार बता रहे अगर मैं चाहू औरच को मर्द मर्द को औरच कर दू औरच को मर्द मर्द को औरच कर दू औरच को मर्द मर्द को औरच कर दू एक शख करना के कहता हसन क्या आप उरत को मर्द मर्द को उरत कर सकते बॉला ने का तु बॉला ने जैसे ही का ना मर्दों में क्या कर रही था ये था से अरे क्या बात है था उठा था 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 मौला ने जैसे ही का ना मर्दों में क्या कर रही है था से मौला ने कहा पहले हुआ ये उर्दू सुनने वाला मजमा बैटा जैसे मौला ने का ना तुम मर्दों में कर क्या रही है जिसम के नशेवो वरास बदले रुखसार प्योगी नारी हैं अंदर गई सर पे बना हुआ साफा रुपट्टा बना हूँ शर्मा कर भागा नहीं भागी शर्मा कर भागा नहीं भागी अगर जुमला पहुंचे तो बहुंगा चाहिए शर्मा कर भागा नहीं भागी तो अब उत्ताय करो जो भी भागे वो भागा नहीं है भागी है जो भी भागे वो भागा नहीं है इमाम ने क्या कहता अगर मैं चाहूं और चाहूं और मर्द मर्द को औरत बना, इजे तुम मर्था बन गया क्या, अब जब घर पहुँचा तो दख्ल बाप किया दर्वाजा क्या खुलता है, इसकी आँख खुली रह गई, तुम कौन, उसने पुछा तू कौन इसने का मैं इस घर का मालिक था, अब थी हूँ मैं इस घर का मालिक था, अब थी हूँ, जसने दर्वाजा खुला, उसने का मैं पहले थी, अब था हूँ आपने गोरी नहीं किया, मौला ने का अगर मैं चाहूँ औरत को मर्द, मर्द को औरत बना दू, घर पर जो औरत थी, उसे मर्द बनाया यहां जो मर्द था उसे औरत बना जुम्ला सुनिएगा कानून बन गया जो मासूम पे शक्रे वो मर्द नहीं यह औरत है अमाद है सहाब एक वाकिया आप बहुत ठके हुए यकीना आप मुस्तलसल मातम करें नहीं यह वाकिया एक सलवात पर दो मुहम्मद वाले मुहम्मद पे यह वो सच्चे हैं जो कह दें वो हो जाए गरीबे शाम नजिसे शाम अगर यह कौम नहीं समझेगी तो कौम समझेगी पलीदे शाम अपने महल के बाहर खड़ाएं सरकार इमाम हसन जा रहे हैं उसने का हसन हसन क्या तुम सच्चों में से हो मुला ने फरमाया हम सच्चों में से नहीं हम ही सच है अरिये जलामत रहें आप आबाद रहें क्या फिक्रा है हम ही सच हैं उसने का हसन मुला यह कह के गुजरे सामने खजूर का पेड़ और कहता हसन मुला से ये बताईए इस खजूर के पेड़ पे फल कितने हैं मौला ने का चार हजार उसने का हसन रुक जाओ जरा सा इसे शुमार तो करवा दो चार हजार ही है मैंने का शक की आदत नहीं नहीं है ये शक के पुराने मरीज हैं गुलाम को बेजा गुलाम चड़ा चढ़ने के बाद उसने खजूरों को तोड़ा तोड़के नीचे लाया खजूरों की काउंटिंग शुरू होई बोटो की नहीं खजूरों की इधर देखिएगा शुमार शुरू हुआ एक एक सो एक हजार दो हजार 3500 4900 गरीब शाम का चेहरा बिगडने लगा उसने का 4950 जिल धड़का कहीं सचना हो जाए 4990 का अब तो वाकई होता है वही जो हसनने कहा है जैसे ही गुलाम ने का 4000 गरीब शाम कहता हसन तुमने सही कहा था ये 4000 है मौला ने का नई चुके मैंने कहा था और बोलना चाहिए ता इस वरहले पर चुके मैंने कहा था लहाजा दरख पे वाजिब था कमाल है मौला ने क्या का चुके मैंने कहा था लहाजा दरख पे वाजिब था मौला ये लवज क्यों कहा कि दरख पे वाजिब था इमाम हसन वो सच्चे हैं जो कह दें वो चौदा मासमीन वो सच्चे हैं जो कह दें वो बस इस नतीजे पर रखिएगा बात अरबईन से भी खत्म हुई है और आप तक बात पहुँचा रहा हूँ दुनिया ने का हम जन्नत में जाएंगे हम जन्नत में जाएंगे हम चुप रहे हम शीयों ने का हम जन्नत में जाएंगे उनका चेहरा बिगड़ गया आप नहीं जाएएगा मैं ने का हमारी बात करते हूं हम सिर्फ जाएंगे नहीं हम ले जाएंगे ज़रा सी कहफियत की बात कर रहा हूं ये वो सच्चे हैं जो कहँए दें वो हो जाए तवद्ध किज़ें अगर हम शीयों ने कहा है कि हम जन्नत में जाएंगे तो गलत लेकिन अगर सच्ची फातिमा ने कहा है मैं लेके जाओंगे फातिमा जहरा ने कहा है ना मैं जन्नत में मरने के बाद जन्नत में जन्नत में जन्नत जाने वाले और हैं जिन्दगी में जन्नत देखने वाले और हैं अरे जो समझा है उसे मौला सलामत रखे जिन्दगी में जन्नत सन 61 हिज्री से पहले कोई आप से पूछता हो कि जन्नत कैस जन्नत ऐसी है, रे खमाल है, आखरी फिकरे पर प्रेलाया हूँ, ये वो सचे हैं जो कह दें, वो हो जाए, जन्नत कैसी है, कर भला दिखा कर बताना जन्नत, जन्नत ये खुबी है कि जन्नत की जगा कम नहीं पड़ती, मैं जो पहुचा है उसे बोलना चाहिए था, जन्नत की जन्नत की जगा कम, अब भी आप नहीं समझे, जन्नत की जगा कम नहीं पड़ती, समाना परेशान है, कर बला में इतने आख कैसे रहे हैं, मैंने का आने वाले को मत देखो, बलाने वाले को देखो, आखरी बात है, आने वाले को मत देखो, बलाने वाले को जिसके पास सब वहां पहुँच रहे हच के दौरान 22 लाग से ज्यादा नहीं छे लाग खर्च करके जा रहे हो 22 लाग से ज्यादा नहीं उसमें भी रोना है होटल नहीं पानी नहीं रहना नहीं आपने सुना होगा मैं अलग नहच की बात कर रहा हूं मैं मजभब बदल दूँगा कोई कह दे कि अग्यार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्व इमाम के हाथ में है अरे सुम्हानला कावे का इंतजाम अवाम के हाथ में कर्वाला का इंतजाम दूआ करो किकावे इमें भी तबर्रक की राजधानी हो जम्जम के साथ साथ सबील-ई-हसे भी बते दृसी जल्दे से ह finale आगए बस आख्री वाट हुए इन्होंने क्या किया बाईस कि लाग जहांड ही हिंदुस्तान से पच्शी साबार मिसाल के तौर पकिस्तान से इतने हर जगा का कोटा उसके बात किया बस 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 जहां हज है सारे इतिजाआ क्या कहा आप बस, हिंडोस्तान से इतने बस, इंडोनेशिया से इतने बस, नाजिरिया से इतने बस, इन्हों ने कहा बस, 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 करवला ने कहा आओ, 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 जिसे जाना वो तो बोलेगा ना, आओ, आओ, मौला पैसे नहीं, उधार लेकर, आओ, आओ, मौला उधार ल लेना तुम्हारा काम है अदा करना मेरा अधार लेना तुम्हारा काम है अधा करना क्या कहा आओ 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 हम तुम्हें बादशाह जैसी जिन्दगी देंगे ये कम लोग नहीं हैं मेरे सामने वो लोग बैठें जिनके दिल में कर्बला है तो नहीं बाद बेहने भी सुन रही हैं आओ हम तुम्हें कर्बला में बादशाहों वाली जिन्दगी देंगे दलील दे रहा हूँ चाहे आप मित्वपूर के हूँ सुल्तानपूर के हूँ जौनपूर के हूँ लाक अमीर होंगे कोई आपके जूते तो उतार सकता है मगर आपका पैर रही चूम सकता जो पहुंचे बोलना चाहिए था बोलना चाहिए था इस वरहने पर हुसाइन का कर्मल आओ तुम्हारे जूते भी उतारे जाएंगे तुम्हारे पैर भी चूम के बताए जाएगा दुनिया के मालदार और है हुसाइन के अजादार और है बादशाहियत का मिजज आओ आओ चल रहे हो चलते चलते ठक गए हो तुम किसी को नहीं बताओ गए के तुम ठके हो अरे जो गया है अर्वईन को बलुत लेगा तुम नहीं बताओ गए किसी को के तुम ठक गए हो बलके ये जो कारिगर है ना कारिगर इमाम हुसाइन के नौकर इमाम हुसाइन के खुद्दांग ये चेहरा देखके पढ़ लेंगे कि तुम ठक गए हो ये कौन है जो इने खबर दे रहा है कि मेरा जाहर ठक रहा है एक कैफियत की बात कह रहा हूँ आए हाए मातमदार तुम्हारे लिए क्या अज़ादारों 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 उनसे पुछा गए ये पानी क्यों छिड़क रहे हो का ना घर में बलाएगी ना आफ़त आएगी बोलना चाहिए था तुम्हें इस मुछले पर ना घर में बलाएगी ना आफ़त आएगी मैं जुमला कहूँ हुसाइन के इश्क रह में चंद ख़दम चले ही हो अङल्ला ने इतना बाबरकत बना दिया के तुम्हारे कदमों की धूल में इतना असर है ना बला आती है ना पीमारी आती है ये शर्व किस customer दिया आखिर मरिल प्ला रहा हूं एमाम हुसेंन ने कहा चल रही है हम जन्नत की खुबी है कि जन्नत में नेमतें कम नहीं पड़ती आप भी छुपें मैं भी छुपें जन्नत में नेमतें कम नहीं पड़ती करवला हो दुन्या की कौन सी नेमत है जो नहीं है जिसे इस नेमत का लुटफ होगा हो मतलई कैसास करेगा बीबी सी लंदन लेका दुनिया का सबसे बड़ा दस्तर खान नजब से कर्बला लगा मैं अब समझे हो हम 14 साल से कह रहे हैं इनका दस्तर खान कल भी बड़ा था आज भी बड़ा है कर्बला हो बुला जा सचे नहीं है बस अल्लाहु अक्बला ये ताबुद देख रहे हैं कर्बला की तमहीद का नाम हसन है मैं आपका श्क्रमुदार हूँ कि आपने इतनी गर्मी में मातम निचिया नौहा भी बढ़ा यहां बैटके हुसेन गरीब पर रो रहे हैं अल्ला आपको सलामत रखे कोई गम न दे इस गर्मी में एसास हुआ ना जब मातम करके आप उटे यहां पर बैटे हो तो फॉरां प्यास लगती है यह सबीर जो लगा है ना जब पानी पीने लगना तो कुछ नहीं एक मरतबा कहना हाए सकीना जब पानी पीने लगना तो कहना हाए हुसेन अल्दा आपको कोई गम न दे इमाम एसान के मसवसल मसाहिब आप सुन रहे है मौला नहीं पढ़ा पर इसके बाद नकावत में पढ़ा गया मैं भी इमाम एसान तक कहूंगा मगर तो जुम्ले सुना आप आज 27 सफर है दो शहादते हैं ना खबरदार कभी यह मत कहना कि रसूल की वफात है रसूल की भी शहादत है फात्मा के बाबा को भी जहर दिया गया है और आलम यह है कि आखरे वक्त है जनाब फात्मा जहरा के जानू पर रसूल अकर्म का सर है आखरे वक्त है वसीयते कर रहे है रसूल ख़दा की आँख लगके लिए एक मरतबा किसी ने दर्वाजे पाके कहा लगकल बाब किया रसूल करीम से मुझे मिलना है बीबी ने काए मिलने वाले कुछ देर बाद आना मेरा बाबा सो रहा है मेरा मसाइब मेरी कमजोरी यह है मसाइब के लिए सिक्रा कहता हूँ मसाइब का तालुख दिल से है बात समझना दोबार आया फिर आके कहा अजाज़त है मैं घर में आऊँ आँ आपके बाबा से मिलना है जहरा की आँखों से अश्करवा हो रुखसार से होते हुए वो आज के रसूल खरीम के रुखसार पे गिरे रसूल ने आके खोलके का फातिमा क्या हुआ का वावा कोई है जो इजने दुखूल चाहता है का फातिमा वो और कोई नहीं मलकल मौत है बस सुनिए गा फिकरा फातिमा वो कोई और नहीं मलकल मौत है और फातिमा ये तेरे दर की अजमत है कि मलकल मौत बगहर इजासत के नहीं आता बैं करूंगा फात्मा जेहरा आप अमीर बेटी है लफ सुना। फात्मा जेहरा आप अमीर बेटी हैं वक्त आखिर आपके बाबा का सर आपकी गोद में है। मातमदार बैटे हो मुझे फिक्रा कहना है मौला अली के आखिरी वक्त आया सर पे सर लगा है मगर सर कहा है बेटी की गोद में जनाब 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 उम्मे कुलसूम बाप बेटी से वसीयते कर रहा है मैं कहूंगा जैनुबू में कुलसूम आप अमीर बेटिया है आपके बाबा का सर आपकी गोद में है 28 रजब आए 28 सफर आए 28 सफर में इमाम हसन के जिगर के कलीजी के टुकरे हुए सुना अला तुम्हे कोई घम न दे बेटियां अगर पाली है तो तबज्यो करना है रिवायत कहती है कि एमाम हसन का बिसर अपनी बेटी फात्मा बिन्त हसन की गोद में है मैंने एहल बैत के घराने की अमीर बेटियां तुम्हे देखा दी आओ मैं दिखाता हूँ एक गरीब बेटी है एहल बैत के घराने में उस से गरीब कोई बेटी नहीं है उस बेटी का नाम सकीना है बाबा के इंतदार में खैमे में लेटी हुई है बाबा आएंगे बाबा आएंगे बाबा आएंगे जैसे ही गोड़े के टापो की आवाज सुनी सकीन जार दोरी मेरा बाबा आ गया देखा बाबा तो नहीं आया जुल-जना जुल-जना के गले में बाहे डालके massage detta इतना बता मेरे बाबा को पानी पिलाया गया था या नहीं अल्ल confession 도ction आपको खुई गम नदे शवाय गामे मुजलमे करे बिलाके दो लम्मे और वसाइब फिरूँ से इमाम हसन का वक्त आखिर आया जहर दिया जहर के बारे मैं आप उससे बहुत जानते जैसे जहर पिलाया गया अलमा का बयान है इमाम हसन बिस्तर पे ऐसे तड़प रहते जैसे मचली तड़पती है जब दर्द बरदाश्ट नहुआ जनाब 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 अपने घर थी जनाब कासिम को बुलाया कासिम करी ओए इमाम हसन ने कासिम के गरेवान को चाक किया चाक करके का कासिम जी बाबा पपो पी के घर चले जाओ कासिम दर्वासे зарख किया जनाब जैनाब जनाब जनाब कासिम के कुर्टे को चाक देखा कासिम गल्मे बाहर डलके का मेरे बाई की खैन तो है ना कासिम का कासिम खैरियत तो है का फुपी अमा बस हाँ बाबा तडप तो रहे है اور भाबा ने का जल्दी जाओ जैनब को बोला के लाओ मजलिस तमाम हो गए जड़ा बाई बाई ने बहें को देखा खूब गए आप जानते हैं ना आपके सामने अभी पढ़ा गया उल्टी हुई बहतर टुक्रे जिगर के जैनब ने देखे मैं जिस पर हले पलाया हूँ मैंने जहां तक तारीख पढ़िए आप ते मुझसे ज़्यादा तारीख सुनी होगी हसन कितना गरीब भी ये सुनीगा आज तक किसी का जनाजा जाके वापस नहीं आया रो जनाब कास्म को उनके बाबा का पुरसा देने आये हो न जनाब फातिमा बिंते हसन को उनके बाबा का पुरसा देने आये हो ने किसी का जनाजा वापस नहीं आया और जैनब बहुत रोई कफन सफैद गया था सुर्खाया हाई गरीब कफन सफैद गया था सुर्खाया सुर्ख क्यों था इतने तीर बरसाए गई फखरा है मजलिस तमाम हो जाएगी 72 तीरों की र्वायत है तीर इमाम हसन के जिस्म में आये सबने चाहा कि हम तीर निकाले इमाम हुसैन नहीं रोग दिया एक भाई और एक बहन एक तीर जानब निकालती है एक तीर खसान को रही है जैनब हसन के जिसम से तीर निकाल रही है देख हुसैन को रही है इमाम ने पुछा बहन मुझे देख क्यों रो रहे हो का नाना कहते थे हसन अमीर है हुसैन गरीब है ए भाईया जब अमीर के जिसम में तेने तीर है तो तेरे जिसम में कितने तीर होगे अज्ड़ानिके हाद रेनाफ मर जिसम में तीर ही तीर हुँँ इना भिल्लाहिए विद्ना इलिहरा ज़ुँ रजम वक्जाहि तसलिम ले अम्रिह मातमे हुसें बिल्षन इस्वाव बिट वुर्ट अपने दूसरे महाँ पेश्केने जारी है या हुसेन इसके बाद आमादा रहे कि अंजमने पंजदिनी चलाल पूर इस अंजमन के बाद महा मातन दोष करेंगी अंजमने पंजदिनी चलाल पूर इसके बाद महा उजदिनी चलाल पूर मुला एमा मुसेना मुला एमा मुसेना माइक को भी लेकर दिनुस के साथ चैनल मुला एमा मुसेना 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 झagए रहर बंबने बंवरिक पुछे कि भी जढ कि रलाम झाल कि अवार युला कि युलें युला कि इसमय ऑदायों जलामाद सनी कि गपस. हाह ह हुः पर युलार कि शज जलं परह जखे हाए कि हामादी हाए कि अलीए़ और विवार पाई ड्यान कि अलीएल पाई खालाव 3 दोस्थ है यिद्धु टिर से थिफ इना, ले से आप औरगना, शवर्ण ना, बेद नियु करूए आप त्मसी ज़ाने, लादे नुकरो करो है यह सोंचिके रहे रहे के मुझी जाती है जैना ऐहल वतन आने में शरमा की है जैना भाई से बिचड़ने की खबर लाती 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 है जैना ऐहल वतन आने में शरमा की खबर लाती है जैना भाई से बिचड़ने की खबर लाती है जैना किसे शान से इस शहर मदीना से गई थी रुख सत के लिए दूर तलक भीड लगे थी किसे शान से इस शहर मदीना से गई थी रुख सत के लिए दूर तलक भीड लगी थी अब आते हुए शहर में गबर आती है जैना अब आते हुए शहर में गबर आती है जैना ऐ अहल वतन आने में शर्माती है जैना भाई से बिचड़ने की खबर लाती है जैना भाई से बिचड़ने की खबर लाती है जैना देते थे सदा अबास अलमदार ताजीम करो आती है बिन ते शहर अबर लाती है बिन ते शहर अबरार देते थे सदा बढ़के ये आबास अलमदार ताजीम करो आती है बिन ते शहर अबरार ताजीम करो आती है बिन ते शहर अबरार ये सोच के रहे रहे के मुई जाती है जैना एहल वतन आने में शर्माती है जैना बाई से बिचड़ने की खबर लाती है जैना आया है बशीरा है खबर शहर में लेकर बरबाद हुआ दाश्ट में जैरा का बरागर बरबाद हुआ दाश्ट में जैरा का बरागर आया है बशीरा हा खबर शहर में लेकर बरबाद हुआ दाश्ट में जैरा का बरागर बरबाद हुआ दाश्ट में जैरा का बरागर अब कापला यसरब में लिए आती है जैरा अब कापला यसरब में लिए आती है जैरा ऐ अहल वतन आने में शर्माती है जैरा भाई से बिचड़ने की खबर आती है जैरा भाई से बिचड़ने की खबर लाती है जैरा साजाद से कहती है बसदगीरिया वजारी है शहर करी रोक दो साजाद सावारी साजाद से कहती है बसदगीरिया वजारी है शहर करी रोक दो साजाद सावारी कुछ सोच के महमिल में जुकी जाती है जैरा कुछ सोच के महमिल में जुकी जाती है जैरा अहल बतन आने में शर्माती है जैरा बाही से बिचडने की खाबर लाती है जैरा बेता बने शाबादों के अपने चुपा लूँ कुछ से बहेता है रिदा अपनी ओडा लूँ कुछ से बहेता है रिदा अपनी ओडा लूँ बेता मने शाबादों के अपने चुपा लूँ कुछ से बहेता है रिदा अपनी ओडा लूँ के रोजे पे दिल अपगार कुरिता शेह मजलूम का ता हात में खुबा कुरिता शेह मजलूम का ता हात में खुबा आँखों से लहू आश्कों के बरसाती है जैना हेल बतन आने में शर्माती है जैना भाई से बिचड़ने की खबर लाती है जैना कहने लगी नाना मुझे मारे दमे चुपा लो बिन भाई के जैनब है से पास बुला लो बिन भाई के जैनब है से पास बुला लो बाई के जैनब है से पास बुला लो बाई के जैनब है से पास बुला लो बादू पे निशारा सी के दिक लाती है जैना अधू पे निशारा सी के दिक लाती है जैना अहले बतने आने में शर्माती है जैना भाई से बिचड़ने की खबर लाती है जैना भाई से बिचड़ने की खबर लाती है जैना पुरे सालो नावासे का नावासी से बसद आ हम लुटी गए परिदेस में नभीयों के शहने शार हम लुटी गए परिदेस में नभीयों के शहने शार पुरे सालो नावासे का नावासी से बसद आ हम लुटी गए पर देश में नभीयों के शहने शाँ मरकद पेशा में महागीरी जाती है जैना मरकद पेशा में महागीरी जाती है जैना आहले वोतने आने में शर्माती है जैना मसरुफ मातम है अंजमन गुल्शन इसलाम रुट पुर ये अपना दूसरा नमात अमाम कर चुकी है मेरी गुजारी शेह अंजमन पंजदिनी जलाल कुर के सावे बयास से कि सदा मातम के जलू से अज़ा को आगे बढ़ते है आगे बढ़ते हैं उर्पन के लिए बढ़ते हैं पर्दे सबाई पर्दे सबाई पर्दे सबाई पर्दे सबाई पर्दे सबाई पर्दे सबाई बेमार अगर अपने वतन में जो मैं होती मिले के लिए आती मेरे साथ में के लिए सबाई इसी बात का मास ना कहना पर्दे सबाई पर्दे सबाई जिन्डा मैं सकीना का इसा जास कहना पर्दे सबाई पर्दे सबाई पर्दे सबाई जाओं अगर का बुरे सारा ये में बाना कर गफ ना पटे पुरे ते में एजाने बारा है तुरे बाते पे मेरे पैटी के आसों ना बाहाना पर्दे सबाई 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 पर्दे पर्दे सबाई पर्दे सबाई पर्दे सबाई पर्दे सबाई पर्द इसके बाद होजे मान झमान इसके बाद हमार में प्लिशन इसके बहुत हैं देश्टे से बुदरीशे जिन आतम को मुंदभशनी करते हैं या उसे अंजमन पंजदनी जलालपूर के सहवे बयाइस और ऩस्ते से गुदरिश है कि नवह मातम अफ़्दा हुस Gul置 के दिजलू से को आगे बढ़ाएं अंदोस्तान की मशार मारूफ अंजमन अंजमन पंजदनी जलालपूर जो नवह मातम पेशु के नजा रही है या हुसाय है कालिवादर किसी ये वोगा कालिवादर किसी ये वोगा कालिवादर किसी ये वोगा मादर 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 की पी ये भुगा मादर की पी ये भुगा मादर की पी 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 मादर की ती ये भोगा, अच्गर मेरे भोका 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 मादर की ये ये भोगा कि अपर नंजां बटब है? मां पसे लुज कर नंजां से लिए युज कर नंजां से लिए नंजानी आर पासट नंजां अजाद परिंदों से के दो जिल्दा से भो के मत जाना अजाद परिंदों से के दो समाथ मैं इस्टाल्ला मैं सावा के दो अजाद परिंदों से के दो जिल्दा से हो के मत जाना मैं जाएगी एकी बाजी रोलो मैं जाएगी एकी बाजी रोलो जिल्दा से हो के मत जाना परिंदों से के दो जिन्दान से हो के मत जाना आजाद परिंदों से कैदो जिन्दान से हो के मत जाना जिन्दान से कैदो जिन्दान से हो के मत जाना आजाद परिंदों से कैदो दिन दान से होके मत जाना आजाद परिंदों से कैदो दिन दान से होके मत जाना आती है वतन की आदू से जब घर को परी दे जाते हैं आती है वतन की आदू से जो बुखर को परी दे जाते हैं लोगी रुणादी है सबसो लोगी रुणादी है सबसो आजाद परिंदों से कैदो जिन दान से होके मत जाना गर शाम तलकिया जाना कभी आपस में ही तह कर लेना सभी गर शाम तलकिया जाना कभी आपस में ही तह कर लेना सभी अब रहा बदर करी दूजरो अब रहा बदर करी दूजरो जिन दान से होके मत जाना आजाद परिंदों से कैदो जिन दान से होके मत जाना आजाद परिंदों से पैदों जिन दान से होके मत जाना कानों से है इसके खूँ बहता और बहे हुए खे कुर्दा जला कानों से है इसके खूँ बहता और बगी दूजरो जिन दान से होके मत जाना जिन दान से होके मत जाना आजाद परिंदों से कैदों जिन दान से होके मत जाना तुम शूब से अपने घर आओ आराम उसको जाकर पाओ तुम शोप से अपने घर जाओ आराम उसको जाकर पाओ बसी आद रहे इस दिना तुम को बसी आद रहे इस दिना तुम को सिदान से हो के मत जाना आदा बसी आद रहे इस दिना परिंदों से हो के मत जाना आदा परिंदों से के दो जिन दान से हो के मत जाना तुम बात करोगी जब करकी सुने लेगी अगर से की बच्ची पहुचेगा बहुत सज्वा उसको पहुचेगा बहुत सज्वा उसको जिन्दान से होके मत जाना आजाद परिंदों के केदो जिन्दान से होके मत जाना आजाद परिंदों जिन्दान से होके मत जाना पर जाएगी गर्बाशी की नजर मर जाए तक इस पात कड़ पर जाएगी गर बच्छी की नजर मर जाए नदे इस बात कदर लिला गदरा तारह बचलो लिला तारह बचलो जिन्दान से हो के हमत जाना जाना इंडों से कैदो जिन्दान से हो के नदे जाना आखरी बचलों से कैदो जिन्दान से हो के नदे जाना इस राह से कोई आए अगर केहे देना करी उसके जाकर इस राह से कोई आए अगर केहे देना करी उसके जाकर एवाइ तरदा मेरी सुनो, एवाइ तरदा मेरी सुनो, देदान से होके बती जाना अजात परिमनों से पहे दो, दिनान से होके बती जाना, आजात-परिमनों से जाना, आजात-परिमनों से जाना, जात-परिमनों से जाना, आजात-परिमनों से जाना, आजात-परिमनों से ज आजात परिंदों से केदो जिन्दान से होके मत जाना आजात परिंदों से केदो जिन्दान से होके मत जाना आजात परिंदों से केदो जिन्दान से होके मत जाना होके मत जाना कारीनों से कह दो जिन दान से होके मत जाना मर जाएगी कि बाची रोरो मर जाएगी कि बाची रोरो जी दान से होके मत जाना है दारवसाइँ डूल्बा जाना मर लोरो जाएगी कि रखाँ जाना मैंने इसा शुक्त मत जान जानों से थी रखाँ जाना अब दूसरा रहुत नहीं दूसरा की मचवर मारूप राणियों करौप इसका लगार रहा तमां किया आपीद भी मार का मा तुम करो आपीद भी मार का मा तुम करो आपिद बीमार का मातम करो भीयत अबरार का मातम करो आपिद बीमार का मातम करो आपिद बीमार का मातम करो आपी देपी मार्का मादम करो आपी देपी मार्का मादम करो आपी देपी मार्का मादम करो आपी देभी मार्चा मातं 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 करो आबिद बीमार का मातम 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 करो कर फाल Спटլ कर फाल कर दाल फाल मस्रूफ इबालत है अजुमने पंजगने जलाल को इसके बाद आमाना है अजुमने वंचाने वीचाई कारवाने अज़ा बड़ागाओ लुए लुए देला बड़ाओ। ज़्माँ हसेः दपमाँ हसेः लुए देला है अगबर की एक जेना जेना शेहीद हो गया मकतल में वो जावा जैना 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 हुसें में अकबर की लाश लाए हैं शेह के शाहन आसू बहुत बहाए हैं हुसें में खेम में अकबर की लाश लाए हैं जावा जैने शाहन आसू बहुत बहाए हैं जानी था गई अकबर की एक सिगा जैना शेहीद हो गया मकतल में वो जावा जैना शेहीद हो गया मकतल में वो जावा जैना शेहीद सेहे हुरे सूरज को लग गया अगे गहाँ हतीर हो गया तारा बाईयां वो जैना शेहीद सेहे हुरे सूरज को लग गया अगे गहाँ शेहीद हो गया तारा बाईयां की बाहाँ शेहीद हो गया मकतल में वो जावा जैना शेहीद हो गया मकतल में वो जावा जैना कि दफने लाश करें रिदाए एल हरम की कहा तलाश करें रिदाए एल हरम की कहा तलाश करें शेहीद हो गया मकतल में वो जावा जैना शेहीद हो गया मकतल में वो जावा जैना किसी के सामने आखों से आश्क बही न सका पहनी दिले लिकी रोती है कोई करें न सका किसी के सामने आखों से आश्क बही न सका किसे दिले लिकी रोती है कोई करें न सका किसे दिया तिसे लेती थी सिसकिया जैना शहीद हो गया मकतल में वो जावा जैना शहीद हो गया मकतल में वो जावा जैना चरी नहीं रहसुता पराह माशीदा सवाल पानी का करता है जब दोई बाचा पराह माशीदा सवाल पानी का करता है जब कोई बाचा बड़ी उमीद सितकती है आस्मा जैना शहीद हो गया मकतल में वो जावा जैना शहीद हो गया मकतल में वो जावा जैना हुजूम करसी नशीनों का है हिसार किये हलील जोच रहा आजर में है आजर ये हुजूम करसी नशीनों का है हिसार किये हली का खास थी और या गई कहा सेना हुजूम करें विजूम करते हैं हुजूम करें युलूम करें जोच रहान दरा रहां सदाय मातन के जरी जो जुबस्यादा को दूसरी मंदिर पर निकर जाए और उस मंदिर पर मुफतसर एक पत्रीर होगी जिसे कताब करेंगे करती पिख्याद आड़ी जनाब मौलना शौक्त देदी साथ ब्रान अर्वारी अन्जवन करवाने अजाब पड़ागा पाएगा तब जनाब कैसे फूलेगी शेके गाले पर शिमर का खंजर जैनब कैसे बोलेगी शेके गाले पर शिमर का खंजर जैनब कैसे बोलेगी शेके गाले पर शिमर का खंजर जैनब कैसे बोलेगी शेके गाले पर शिमर का खंजर जैनब कैसे बोलेगी शेके गाले पर शिमर का खंजर जैनब कैसे बोलेगी शेके गाले पर शिमर का खंजर जैनब कैसे बोलेगी शेके गाले पर शिमर का खंजर जैनब कैसे बोलेगी शेके गाले पर शिमर का खंजर जैनब कैसे बोलेगी शेके खंजर जैनब कैसे बोलेगी शेके बोलेगी शेके गाले पर शिमर का खंजर जैनब कैसे बोलेगी बात शेके बोलेगी शिमर का खंजर जैनब कैसे बोलेगी शेके गाले पर शिमर का खंजर जैनब कैसे बोलेगी तीर शितम नंदा से रहे चलता हुआ भी मार का बिसे रहे चलता हुआ भी मार का बिसे रहे पीर सितं मेर नरुबार से खेर जैनब कैसे भूलेगी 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 पेरिके गदे पे शिमर का मन जरते याउते हैं याउते याउते में के वो कहला मैं अपने दार को मैंने किर्दा पेसे दूँ हो अगर साहिबे आला तु बताओ सहला मैं अपने दार को मैंने किर्दा केसे दूँ मैं अपने दार को मैंने किर्दा केसे दूँ मैं अपने दार को मैंने किर्दा केसे दूँ मैंने किर्दा केसे दूँ मैं अपने दार केसे दूँ मैं अपने दार दार केसे दूँ मैं अपने लाज को मलने खिर्जा करें जा सांगे कहते हैं शाहे कर तो बला मैं अपने लाज को मलने खिर्जा करें से दूँ मैं अपने लाज को मदने खिर्जा करें से दूँ मैं अपने लाज को मरने की रजा कैसे दूँ बड़े ही नाजों से आठारा बरस पाला है अभी तो एक भी एमा नहीं निकाला है अभी तो ते पे मेरे लाल के तहरा न सजा मैं अपने लाज को मरने की रजा कैसे दूँ मैं अपने लाज को मरने की रजा कैसे दूँ कर ले जा थांके कहते हैं शाह कर बो बला मैं अपने लाल को मरने की रजा कैसे दूँ अए मेरे लाल जाइपी का तू सहारा है मेरी आखों की दिया है जिगए का पारा है अए मेरे लाल जाइपी का तू सहारा है मेरी आखों की दिया है जिगए का पारा है जिऊंगा कैसे मैं को कै तुम्हें बताओ जारा मैं अपने लाल को मरने की रजा कैसे दूँ मैं अपने लाल को मरने की रजा कैसे दूँ हो अगए साहिब आला तो बताओ जारा मैं अपने लाल को मरने की रजा कैसे दूँ तेरी सूरत से है नाना की जारत पाई आई खुदा कैसी मुसीबत की घड़ी है आई तेरी सूरत से है नाना की जारत पाई आई खुदा कैसी मुसीबत की घड़ी है आई तेरी सिते होने को है नाना से नावासा ये जुदा कुने लाल क Barb की रजा कैसे दूँ कुने लाल कुमार ने की रजा कैसे दूँ कल जा ताम के कैसे दूँ मैं अपने लाज को मरने की रजा कहते दूँ मा की खाहिश है जो दूहं को तेरी लाने की उसकी खाहिश है जो दूला तुझे बनाने की मा की खाहिश है जो दूहं को तेरे लाने की उसकी हसरत है जो दूला तुझे बनाने की मैं अपने लाने की रजा कैसे दूँ मैं अपने लान को मरने की रजा कैसे दूँ हो अगए साहिब लान तो बताओ जरा मैं अपने लान को मरने की रजा कैसे दूँ मैं अपने लान को मरने की रजा कैसे दूँ देखके तुझे को मेरा कल्ब सुकों पाता है मेरा नाना तेरी सूरत में नजर आता है मेरा नाना तेरी सूरत में नजर आता है कथ नाना को तहे तेख मजाने दूबला मैं अपने लान को मरने की रजा कैसे दूँ मैं अपने लान को मरने की रजा कैसे दूँ मैं अपने लान को मरने की रजा कैसे दूँ मैं अपने लान को मरने की रजा कैसे दूँ जो तेरे सीने अनवर पे लगे गाने दूँ कैसे देखूंगा मैं जखमी वो कले जा तेरा जो तेरे सीने अनवर पे लगे गाने दूँ कैसे देखूंगा मैं जखमी वो कले जा तेरा किस तरह सीने से कर पाऊंगा ने दे को जुदा और ये भी बन बतौरे खास मलाज़ा परमाएं मैं अपने लाज को मरने की रजा कैसे दूँ नजवा लाल से रो रो के ये बोले से वहे आखरी बार अज़ा दे दो एबे ताएक बहे नजवा लाल से रो रो के ये बोले सर वहे आखरी बार अज़ा दे दो एबे ताएक बहे अब मया से कहा हो गालब लहे जा वो तेरा मैं अपने लाज को मरने की रजा कैसे दूँ मैं अपने लाज को मरने की रजा कैसे दूँ कले जा थाम के कहते हैं शाह कैब बहला आखरी बन मुलाज़ा फरमाया मैं अपने लाज को मरने की रजा कैसे दूँ मैं अपने लाज को मरने की रजा कैसे दूँ आए मेरे लाल जईफी का तू सहारा है मेरी आखों की दिया है जिगए का पारा है आए मेरे लाल जईफी का तू सहारा है मेरी आखों की दिया है जिगए का पारा है जियूंगा कैसे मैं को कै तुम्हें बताओ जरा मॉक्ता बतोरे खास मुलाज़ा परमाया मैं अपने लाल को मैंने की रजा कैसे दूँ मैं अपने लाल को मरने की रजा कैसे दूँ जोड़ के दश्ते अदब बाप से बोले अकबे मर्जी ए रब है के हो जाओं पेदा मैं दी पए पिर ना नसरी नी ये शाबीर ने रोकर ये कहा मैं अपने लाल को मरने की रजा कैसे दूँ मैं अपने लाल को मरने की रजा कैसे दूँ हो अगर साहिबे आला तो बताओ जरा अपने लाल को मैं अपने लाल को मैं अपने लाल को जाए जनाब फातिमा के नूर आयन से पहले जनाब फातिमा के नूर आयन से पहले यजीद नईश से पहले यजीद और भी थे हुसैन कोई नहीं था हुसैन से पहले अजिया हज्राः अभर जमाज स्रेकरिके मुल्नी सु बढ़े ही अदब उस्धाफ के साथ प्तित धेहले बैथ, प्तित बेशार, उम्दत उसाक्रि नर्शार की आदे मौराना शौकत जीशार की नर्वारी जो अदराद बुर्जाब सासले के हमरा हुजाएं बिश्मिल्लां अूर्मिवाष भाम्स रवा Самतुमा बिस्मिल्लाहिर्याराहिम सारे तारीफें आला के लिए दूरूद्रौद और सलाम महम्मद आर आलि मुहम्मद आलियमुस स्सीलाम के लिए बेशुमार लानतें दुश्मनाने एलि बहुत के लिए तोड़ा से आवाज बढ़ा दो भई, मारीक आवाज तोड़ा से बढ़ा दो सोगवारा में पेगंबर इसलाम और इमाम हसन मुश्टबा ये जलू सायजा को सफर करके और बहुत सारी दुश्वारियों और परेशानियों को देल के जलू सायजा को अपने मंज़र कर पहुंचाते हैं हाला कि इनकी सहुलतें इनको कम सहुलतें मुहिया की गराए जाती हैं उसके लिए हम चाहे मुंदजबीन के तरफ से माज़रत भी चाहेंगे और साथी साथ इनके लिए हम दौा गो हैं कि शहजाद ये कौन है अज़ा के सिल्सले से जो भी नौहा खां मातमदार पेश्खानी करने वाले जाकरी सोस खां जहां भी सिक्र इहल बैत के सिल्सले से जाएं बखैरियत अपने घरों को वापस आएं ये तारीख कल की है ठाइस सफर जिसमें दो मासूमीं की शहादत हुई है एक पेगंबर इसलाम और दूसरे रसूल ही के बड़े नवासे इमाम हसन मुच्टबा अरहिस्सलाम जाहर है कि जब लाइव के लिकाश्ट होता है तो सामने वालों के लिए ही तकरीर नहीं होती बलकि जहां तक लोग सुनते हैं और जहां तक लोग देखते हैं उनके लिए गुटगू होती है हाला कि यह लाइव जो चलता है यह बहुत खतरनाग भी होता है बहुत सारी बाते हम नहीं कह सकते इसलिए कि हमें सुनाना सिर्फ आपको था लेकिन सुन रहे हैं बहुत सारे लोग मैं पेगंबर इसलाम की हवाले से कि इनकी जात वो जाते गरामी हैं कि जिनकी तीन जिम्हदारियां ज्यादा ज्यादा बार्या पंद्रा मिनट तीन जिम्हदारियां है एक इसलाम को बनाना है एक इसलाना है और एक इसलाम को बचाना है पेगंबर इसलाम ने ही इसलाम को तक पेगंबर इसलाम ने इसलाम को बनाया और 23 बरस तक पेगंबर इसलाम ने इसलाम को बचाया और सुबह कयामत तक पेगंबर इसलाम ने इसलाम को बचाया रहा है 15 में तक्रिर होगी इंशाला और हर दोर में हर सती में हर जमाने में जब भी रसुल इसलाम ने जो काम किया क तब आपको मर्द ने भी मदद दी और औरतों को भी मददगार की जरुवत थी। पैगमर इसलाम जब 40 बरस तक इसलाम बना रहे थे तब भी मददगार की जरुवत थी। 23 बरस तक जब इसलाम फैलाया जा रहा था तब भी मददगार की जरुवत थी। और जब इसलाम बचाया जा रहा था तब भी मददगार की जरुवत थी। 40 बरस तक जब पेगमर इसलाम ने इसलाम बनाया तब भी एक मर्द एक औरत मददगार मिले। 23 बरस तक जब इसलाम भेलाया जा रहा था तब भी एक मर्द एक औरत मददगार मिले। और सुबह कयामत तक के लिए जब इसलाम बचाया जा रहा था तब भी एक मर्द एक औरत मददगार मिले इसलाम बनाते वक्ट मददगार के तोर पर तारीख ने जिस मर्द नाम लिया है उसका नाम है जनाब अबु तालिप और स्लाम बनाते व क्मधदगार के तोर पर तारीख ने जिस वरफ का नाम लिया है उसका नाम है जनाब ख़ diciendo ख़दिजा इसलाम फैलाते वक्त मददगार के तोर पर तारीख ने जिस मर्द का नाम लिया है उसका नाम है जनाब अबू तालिब मुला काइनात अलिबन अभी तालिब और इसलाम फैलाते वक्त मददगार के तोर पर तारीख ने जिस आउरत का नाम लिया है उसका नाम है स्यदा सल्वातुला अलेहा और इसलाम बचाते वक्त मददगार के तोर पर तारीख नजिस मर्द का नाम लिया है उसका नाम है हुसाइन इबन आली और इसलाम बचाते वक्त मददगार के तोर पर तारीख नजिस आवरत का नाम लिया है उसका नाम है शहजादी जनाब जन्व सलमुला अलेहाँ यह इसलाम की शरासाई इसके अलावा ने इसलाम को समझा जा सकता है और ने इसलाम को समझने कोशिश की जा सकती है आज सफर की 27 तारीख हो गई खतीब आउल से भी आपने मसाहिब सुना होगा इसलाम इसलाम की शहादत और अब भी इस से पहले मौणा नहमुसूब ने तफसील से इसलाम हसन अलेहसिश की शहादत पढ़ी है आपने धिरिया भी लिज भी फरमाया है मैं दो बातें सिर्वार्स करूँगा जनाब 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 में आवाज आई कि जन्जीर की जन्कार की आवाज आई शैजादी जनाब जैनब ने समझा कि शायद बीमार भतिजा हमारा नाके से गिर बड़ा है लेकिन जब शैजादी ने देखा तो क्या देखा कि बीमार इमाम नाके से गिरे नहीं थे बलकि दारुलामारा के दर्वाजे पर सर जुका के किसी को सलाम कर रहे थे आवार्दी जनाब जैनब ने बेटा सज्जाद ये न जुकने वाला सर किसके सामने जुक गया आवार्दी भुपी अम्मा अगर देखना चाहती हैं तो करीब आए हाथ बंदी होई जैनब सर खुली होई जैनब जब बीमार भतीजे के करीब पहुँची तो दारुलामारा के दर्वाजे के तरह बेशार करके कहा एवापी अम्मा वो देखो चचचा मुस्लिम का सर लटक रहा है दारुलामारा के दर्वाजे पर घजब हो गया जानब ने बिच्डा हुए भाई देखा भाई के सर को सलाम किया और उसके बाद दास्ता ने कर्बला दोहराई एक एक बीबी ने आके सर मुस्लिम को सलाम किया और जब सारी बीबिया सलाम कर चुकी तो आखिर में बेवे मुस्लिम आई हान के सर मुसिल्म को सलाम किया खाफ पर बैड़ गई उसके बाद उठी का मुस्लिम मुझे इसका रंज अफसोस नहीं है कि मैं असीर होकर आए हूँ मुस्लिम घजब हो गया है कि शहजादियों के सरों पर चाधरे नहीं है कि उसके बाद जोगे मुस्लिम आगे बढ़ी आगे बढ़के सरे मुस्लिम को मुकातिब किया का मुस्लिम तुम्हारे दो बच्चे मेरे साथ थे और मेरे दो बच्चे तुम्हारे मेरे साथ थे मैं दोनों बच्चों के कटे हुए सर साथ लाए हूँ लेकर मुस्लिम इतना बता दो कि जो मेरे दो बच्चे तुम्हारे साथ थे वो दोनों बच्चे कहा गए कटे हुए सर से आवाज आई शरी के हयाँ करत दोनों बच्चे कूफे की गल्यों में पिर गुम हो गए हैं अगर कहीं मिले पुले कलेजे से लगा लेना ये हैं शेजादी जाइनब जो नाना को रो चुकी भाई को रो चुकी दोनों भाईयों को रोने के बाद करबला में ठारा भाईयों को रो चुकी वो जाइनब तरसी गुदरने लगा, कुफे से गुदर गया, शाम से गुदर गया, आकरी दो मिनट सुलें, शाम के कैद खाने में एक एक सर आने लगा, सर आए, सारे सरों को रूई, दो सर ऐसे आए थे, जिन पर कोई रूँ न सका, वहां तक कि वो वक भी आ गया, कि जब काफला कैद खा चुछ भूलतीन आ, बेटा सजजाद, हम तो सारी कपरों पर हो आए, अब हम को भाईया अबास की कपर पर लेके चलो, सामने जynnब अबास के अलम की शबीह जा रही है, हम को भाईया अबास की करपर लेके चलो, जैये ज़िए सजजाद चले, और उसके बात जाते है एक छोटी सी कबर के पास रुक गए जनाब ज़्यादमने का बेटा सज्जाद अबास की कबर पर लेकर चलो जनाब सज्जाद सर धुका के खामाउच हो गए झैड़ मरतबह कहा बेटा कबर अबास पर लेकर चलो सेदे सज्जाद निकाब हुपी अमा यही चचाब बास की कबर है मुँपर मातम कर लिया जनाब जल्ब ने का बेटा सज्जाद मेरा भाई तविल उकामत था ये तो किसी बच्चे की कबर है सेदे सज्जाद निकाब हुपी अमा जब मैं बारा मुहर्म को बाइजासे मामत करवारा आया था तो बनी असद के कबीले वालों नहीं बताया कि कुछ लोग तलवारे लेकर आये थे और जनाब अबास की लाश के टुकुडे टुकुडे कर दिये थे ए बबी अमा मैं तो दादी के सहारे चचा अबास के लाश के एक एक तुकुडे के उठा के मैंने सबुदे खा किया बसादारो काफला आगा अबदीने जो जनाब अभी तो कौनो मुहम्मद को ना रोई जो जनाब हुसैन को रोचुकी अबास को रोचुकी अली अक्पर को रोचुकी मदिने आने के बाद अब्दुल्ला अब जाफर के घर गई धूप तेज थी आंगन में बैठ गई जैनब हाई हुसे वाई हुसेना की आवाज बलंद हो रही थी जनाब जैनब के शोहर अब्दुल्ला अबने जाफर दाकिल हुए घर के अंदर का कौन है मेरे घर में रो रहा है यहां से चली जाओ अभी अली की बेटी जैनब आएंगी तो उनको बहुत ज्यादा तकलीव होगी यह सुनना था कि शैदादी ने सर उठाया आवाज दिमने माबूद जैनब पर वो वक्त आ गया है कि अब शोहर भी नहीं पैचान रहा है तो कौन हो का मैं जैनब हूँ अब्दुल्ला अबने जाफर जुके जैनब के बाजों को पकड़ा पकड़ के उठाना चाहा जैनब ने चीख हमारी का अब्दुल्ला मेरे बाजों को छोड़ दो मुझे अजा के सारे चलने दो का बाजों को क्यों छोड़ा रही क्या हुआ का क्या बताए जैनब ने बाजों पर से चादर हटाई अब्दुल्ला अबने जाफर की नहा अज़े उन निशानों पर पड़ी जो रस्जियों से बादे गए थे का ये कैसा निशान है का जब भाई अबाज के बाजों कलम किया जा चुके तो इने बाजों मेरा सियाब आदे गए थे अब असारे से जैनब खुजरे में पहुची जो जैनब अउनों मौमद को नहीं रोई थे अरे अचानक जैनब ने दो छोटे छोटे मुसलों को देखा मुसलों को देखकर आवाल दी ए मेरे लाला अउनों मौमद अरे अमा अभी तुमको नहीं रोपाई थी आज ये मा तुमको रो रही है वाँ मेरे अउनों मौमद हाँ मेरे मजलुम बच्चो वाँ हुसेना वाम अजलूमा मादम हुसाइन जजा कर दादा पर्लाव वामने निक्राव अंजमन होंगे कारवाने असाथ जो पने दूसरे तावड़े के लिए आमार है जहादा एक लांग समा पर्माएं की हुसाइनी माद पारगे के परीग जज़ा कर दादा पर्माएं के लिए नाम पुछिस्तार से है इपिशी देगर बना और हुसाइनी में वाइग यूपी और अठारा बन आशिव जहादा तमाम एक बात वाद वीडियो को सेयर कर सकते हैं हमारा दर्मियार अमारीमारीक शुछ मस्रुफ को श्रूल कर देंग हर देंगर आपधर में वाद बनावज कर कर दो घिने दुछ नहीं दुछ पंदेगर इसा जो आमाना है चितव इसान के लिए वह सो इना अंदो इना हमाना देशा है बहत्तर घंटों में चालीस कदमों का सफर है है बहत्तर घंटों में चालीस कदमों का सफर है है बहत्तर घंटों में चालीस कदमों का सफर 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 अंबियानों के रहे हैं आमिकर यक नाज गये है बहत्तर घंटों में चालिस कदमों का सफर है बहत्तर घंटों में चालिस कदमों का सफर है बहत्तर घंटों में चालिस कदमों का सफर रोक देता है ये कहे कर राह बें शिम्रे लई हाई देखीने जैना को जिमा आ गया ठेहरो ही रोक देता है ये कहे कर राह में शिम्रे लई देखीने जैना को जिमा आ गया ठेहरो ही देखीने शर्म से पजिके जुकी है और गुना है उसे कसर है बहतर गंटों में चालिस कदमों का सफर है बहतर गंटों में चालिस कदमों का सफर है बहतर गंटों में चालिस कदमों का सफर हाले थे कुछी दाशा यही कहते हुए देखी लेता क्या कोई आवास के रहते हुए आ रहे थे कुछी दाशा यही कहते हुए देखी लेता क्या कोई आवास के रहते हुए है बहतर गंटों में चालिस कदमों का सफर है बहतर गंटों में चालिस कदमों का सफर रोक कर बोला लई यह आपने बीमार को अरे ठहरो शीशों से सजा लेने थे दर दीमार को रोक कर बोला लई यह आपने बीमार को ठहरो शीशों से सजा लेने थे दर दीमार को है बहतर गंटों में चालिस कदमों का सफर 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 है बहतर गंटों में चालिस कदमों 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 बहुत्तर घंटों में चालीस गदमों का सफर है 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 बहुत्तर घंटों में चालीस गदमों का सफर मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे बाब धाग गया तूटी है पस लिया बाबा मेरे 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 तूटी है पस लिया बाबा बाबा था सकीना का ये बाया बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा उस्टे ना का से लहीनों ने गिरा या मुझे को मे अतीमा हूँ मगर गोने रला या मुझे को कोई सुनता नहीं फोगा बाबा मेरे तोटी है पसले का बाबा था सकीना का ये बाया बाबा मेरे तोटी है पसले का बाबा था सकीना का ये बाया बाबा मेरे तोटी है पसले का बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे तोटी है पसले का बाबा था सकीना का ये बाया बाबा मेरे तोटी है पसले का बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा बद कैसा है अतीमी का कोई क्या जाने ये तो तुम्हे जानो या फिरे बाली सकी ना जाने शुम्रा मेरे तोटी है पसले का बाबा मेरे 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 बाबा कुरे आई हुमय पिनों को से पंगल में सबके लाशे है पाले कोन बर मकतल में लुट गया है वो कारी बाबा बाबा मेरी तूटी है पसे लिशा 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 बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे तूटी है पसे लिशा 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 बाबा मेरे तू पुष्टे नापा से मुझे को पाधा गया मेरी तूटी है पसली का बाबा थसकी नाचा ये बाया बाबा मेरी तूटी है पसली का बाबा मेरे बाबा मेरे आमों से कहो जल्द यहां आ जाए अनके अपनी भदी जी की मदद करिमाए सब्सक्त है मेरा इमते हा बाबा मेरी तूटी है पसली का बाबा थसकी नाचा ये बाबा मेरे तूटी है पसली का बाबा मेरे बाबा थसकी नाचा ये बाबा मेरे तूटी है पसली का बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा सब्सक्त का लेना भी जिन्दा में आजी नति ठहरे आहा करी नाभी आहा एक आया मति ठहरे अब तो खुलती नहीं जा बाबा मेरे तूटी है पसली का बाबा थसकी नाचा ये बाया बाबा मेरे तूटी है पसली का बाबा उसके लागा से मुझे को बाधा गया मेरे तूटी है पसली का बाबा थसकी नाचा बाबा चारा बाबा, मेरे तोटे हैं पस्थिया बाबा मेरे बाबा, मेरे बाबा, मेरे बाबा मुहा साहिल ने लिखा शाह की जो लुख तका जितना पीने लगा परिके वो हुसें है कर दोड़े सबी सुने के दासे ता बाबा मेरी तोटी है पसरी का बाबा था सकीरा कर बाबा मेरी तोटी है पसरी का बाबा भुष्टे नाका से मुझे को बांधा गया मेरी तोटी है पसरी आबा बाबा आपने में बढ़ा ओ तो बढ़ाओं कैसे एक दम चल के दिखा ओ तो दिखाओं कैसे इतनी जखमी है लिया बाबा मेरी तोटी है पसरी का बाबा हां यह अठिसे इतनी जड़ी का बाबा मेरी तो पर दिखांगे वह उस्तिति नाका इफ और पने मेरी तोटी है अंज्मन नगमान हो जड़ी का रवान है रवादबा मेरी तोटी है उसने मेरी तो रचाप्णू स्क्राइब म्सरूट तो दिनुत से आजान समाथ परमाई एक जिलू से असाप बतारी इस अट्थाई सफ़क्त आठ बढ़ा माहूल आजनगर में मौनाकिद किया गया है जिसमें मुल्क के मशूर मादू अलूमा वसाधरी और मशूर मादू अंजमन हायमातमी जो लोह मातम पेश्टरी कि आफ उस्तार प्राज़ा अथ जाधा तो के उस्कत करें सोजा बाले सकीना तु सोजा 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 बाले सकीना तु सोजा सुचाट जर्ज़ के अप्ति पारिपी, सुचाट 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 करया की छोबर सुचाट कवारिपंगा सुचाट मुख्वारि कर लजी से वुपी गिर से जा जो जबाद सकीना कुछो जा जो जबाद सकीना कुछो जा जो जबाद सकीना तो जब सकेना तुम सोजा मिलेगा ना बाबा करेना सोजा बाब सकेना तुम सोजा सोजा माझी सकेना तुम सोजा सोजा बाब सकेना तुम सोजा अब मिलेगा ना बाबा करेना सोजा बाब सकेना तुम सोजा सोजा बाब सकेना तुम सोजा सोजा बाब सकेना तुम सोजा सकेना उशे सोजा सबसलों करें सकेना एben डाब सोज करो सबस्केना पनुम इच्तरों सबसा हाइर से एंच виण सबस्क्राइर सुमाब विन पूहां जों मेंता स्चाहित जरति हमाह फू दिवाव मुझेरी हमाहuir देख con. विन पूहाएं भायु का मारु भायु रोके जिन्दा ने में कहती रही बिंते हैं रही बिंते हैं मेरी मुदा देखो आ जाओ अर्भाई आपास रोके जिन्दा ने में कहती रही बिंते हैं रही बिंते हैं मेरी मुदा रुको आजाओ आब बाई आपाद रोके जिन्दा ने में कहती रही बिंते हैं रही बिंते हैं मेरी मदा देखो आजाओ ऐबाई ताबाई तो के दीना मिर में कहती रही दीन ते रही दर तेरी मुदा देखो आजाओ ऐबाई अबाई अबाई सिम्र नेची मेरी हम सब कैसरों से चादर मेरी मदा देखो आजाओ ऐबाई आपारों के दीना में कहती है रही बिंके है तर मेरी मुदा देखो आजाओ ऐबाई आपारों के से बत लाउं मे दीना देखो आजाओ आजाओ आपारों के से वकत लाउं है भाईया है तरफ दूम का बादर है या आचा या हुआ हो गया भाई यहां पर मेरा जीना दूबर हो गया भाई यहां पर मेरा जीना दूबर हो गया भाई यहां पर मेरा जीना दूबर है भाई मरे दूबर है भाई यहां पर दूबर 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 नहीं में थे हैं दर मेरी मुझा दिखको आजा पुसा बाची है बहुत सही हुई कभी आमू कभी बाबा ही शबर के खा उसे बाची कभी आमू कभी बाबा को सदा दे दी रही एको आजा कभी आभी दे मेरे दोनों की पुष्ट कर साते ऐ जालिम कोड़े कर दोनों की पुष्ट कर दोनों की पुष्ट कर साते ऐ जालिम तोड़े मरना जाए वो बहन भाई सिता मुसे सहे कर मरना जाए वो बहन भाई सिता मुसे सहे कर मरना जाए जो बहन भाई सिता मुसे सहे कर मेरी मुदा दे को आजाओ ऐ भाई आप लोके जिन्दा जिन्में कहती रही में इनके हैनल मेरी मुदा दे को आजाओ जुम इस तर आ किसी पर नहीं होते दे का एक भी मारी पे जिस तर हासी ता मुदा या गया दिखुआ गयाlett किसी पर नहीं हो जाँ गग को इसी पर नहीं होते देखा हासीता मुडा लागाया हो गाया बे कसो लागए याही मुने सर्वे हो गाया बे कसो लागए याही मुने हर दर्वे हो गाया बे कसो लागए याही मुने सर्वे हो गाया बे कसो लागए दिल को आजाओ ऐभाई आफार। बेखाता शिमूर का माचे है लागाता उसको हैता माचे पेसकीना ने पुकारा तुमको बेखाता शिमूर का माचे है लागाता उसको हैता माचे पेसकीना ने पुकारा तुमको है बाहुत सहे ती अजीयत या बिंदे सर्वे है बहुत सहे ती अजीयत या बिंदे सर्वे है बहुत सहे ती अजीयत या बिंदे सर्वे मेरी मुलता तुमको आ जाओ एभाई आपारो के जिन्दा दिर में कहती या बिंदे है बिंदे है दर मेरी मुलता तुमको आ जाओ एभाई आपारो के के रहती रही अफुजर यही बिंदे जैरा बाई या बाई या बाई या लुट गाया कुन बाई तेरा कहके रहती रही अफुजर यही बिंदे रहे रहा बाई आपारो के आपारो के या लुट गाया लुट गाया बाई या लुट। गाया कुनबा तेरा तेरे कुनबे को बचावाई ना तेरी खाए तेरे कुनबे को बचावाई ना तेरी खावाई तेरे कुनबे को बचावाई ना तेरी खावाई मेरी मुदा दिल को आजाओ एवाई आपाई बोलो सदा बोलो सोजा वाले सकीना तु सोजा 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 आपके सामने मस्रूफ मादम है अंजमन हुसैनिया सैथ पुराजंगर और वो नौहा एक और अपना पढ़े कि उसके बाद अंजमन पंजतनी से गुजारिश है कि वो एक नौह के बाद वाले आपके समया वाले सकीना तु सुछा सोजा वाले सकीना तु सुछा उज्दा अश्चा देखा है कि वो एक प्रू हाँ देखाव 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 जी है वो पिल देखाव औज जबादी टे नाथी शोरा जबादी टे नाथ अच्छों भादा आठी आपादा आठी भादा आपादा डाइजा भादा बबाभा सबस्क्राया। बाबा मैं लुटे गई मेरा कुछ नारा बाबा मैं लुट गई मेरा कुछ नारा मैं लुट गई मेरा कुछ नारा बाबा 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 मैं लुट गई मेरा कुछ नारा कि अधिन आप्ते श्माने का देका कि इस भाक पर बाबाबा मैं लुट गई रख नारा मेरा उता रहा इस भाक पर बाबा मैं लुट गाई मेरा कुछ ना रहा बाबा मैं लुट गाई मेरा कुछ ना रहा बाबा मैं लुट गाई मेरा कुछ ना रहा क्या का हूँ चादे जो मेरे आंगर का था पूल है क्या दो प्राइए रहा आंगर का था उसका पूँ बह गया इस खाक पर राशा रोदा गया इस खाक पर बाबा मैं लुट गई मेरा कुछ ना रहा बाबा मैं लुट गई मेरा कुछ ना रहा वो जो हर जांगों मैं से कृणल बाहर गा जारीड बाहर गया यारीड यार्य यार्ड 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 गया गुज़ का कर गीरा इस खाक पर मानी सब बह गाया इस खाक पर गुज़ का कर गीरा इस खाक पर बाबा मैं लुट गाई मेरा कुछ नारा इस खाक पर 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 इस इस खाक पर उसका तामन गजादा इस खाक पर उसका गोहर चिना इस खाक पर उसको थैदी किया इस खाक पर बाबा मैं उट गई मेरा कुछ ना रहा रहा बाबा मैं उट गई मेरा कुछ ना रहा आए रखनब के लग पर से जिने पे हैं लग कुशा है ना जाई आए हैं अंबिया इस खाक पर नोहे की है सदा अंने सदा साधा बबाब मन उखे गई मेरा कुश ना रहा मेरी गुजारीज है अन्यमन पंजटनी जराल को जो नहामातम से लिया माता हुजाए आबिद बीमार का मातं करो आबिद बीमार का मातं करो सेद बीमार का मातं करो आबिद बीमार का मातं करो है जार हुसे है जार हुशे है बहुत रोई सकीना कातर अपुना देख कर जखमी असगर का गड़े ज़टा ढाल हुशे है जखमी असगर का गड़ा रोई सकीना देख सकीना देख शहित रोई सकीना का दड़ पुना देखिते जखमी अस्वर का गला जोई सकीना देखिते या अली खेब उठाना था बड़ा आसा मगए बोले ये जिबरी नाना साच अनादा देखिकर शकीना देखिकर सक्वी अस्वर का गला जोई सकीना देखिकर लेकर बढ़े जिते बेशीर को लेकर बढ़े जम खुसे मौत खुदरोने लगी असे जख्मी असिघर का गला जख्मी असिघर का गला है खुन ना जपने चेरने आपियारों जखमी रस्तर पागला कोई सभी ना देखकर जखमी रस्तर पागला कोई सभी ना देखकर खुमे तर हम शकले पे रम पर नजर आने लगी खुमे तर हम शकले पे रम नजर लगी गिर पड़े शापी के जखमी रस्तर पीना देखकर आखरी मुन सभागला कोई सभी रस्तर पागला कोई सभी ना देखकर जब बेशीर का जब गला बेशीर का जब लुदा थिवन सभागला कोई सीना देखकर जब लगी रस्तर पागला कोई सभी ना देखकर कि सरावाली ले नर गए अदा में बाबा को केला दे के रख रोया है मेरा इवाद बहुत रोया है या इमा बहुत रोया है बहुत रोया है गड़के अश्चा बहुत रोया है बहुत रोया है मेरा इवाद बहुत रोया है बहुत रोया है पोचे जब शाम तो दाले मने सदा ये दी थी हर पत्त इन्हें इसलाव के घे ये बागी कुले इमान बहुत रोया है बहुत रोया है बहुत रोया है यादी जएनब को बराते की दिलाता थलई बरतर बार खुले सर जो बुलाता थलई यादी देनब को बराते की दिलाता थलई बरतर बार खुले सर जो बुलाता थलई बहुत रोया है बहुत रोया है जिसको खतीरत दिती वतन जाने की वो मासुमा यादाद, यादा यादाम बुशे अकबर मौला अली अकबर मौला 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 अली अकबर मौला अकबर के दीने में ने दार तूट गया सुगुरा के अर्मान मिल गये मीटी में सुगुरा के अर्मान मिल गये मीटी में प्रवाइश की मेरा पुपिश करना हूँ चैनल शेर रमाथ है शाल रमाथ हाँ यह जिर्भ में वहां सगाए बच्छी है अच्रती से भाई का राज़ा तक्छी है यह जिर्भ में वहां सगाए बच्छी है अच्रती से भाई का राज़ा तक्छी है और यहां उठा है जनादा अक्बर का आगे बने मौला अली अक्बर मौला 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 अली अक्बर मौला सुगरा के अर्मान मिल गए मिल्टी में सुगरा के अर्मान मिल गए मिल्टी में अम्मा माहे चाट जो दीना दखनी है लिपुटी हुई अक्बर के जिगर में परच्छी है अम्मा माहे चाट तो सीना दखनी है लिपुटी हुई अक्बर के जिगर में परच्छी है कौन बताए चाके मदीने में ये भला कौन बताए चाके मदीने में ये भला अक्बर मौला अली अक्बर मौला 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 अली अक्बर मौला सुगरा के अर्मान मिल गए भिक्षी में सुख्रा के अर्मान मिल गए मिश्टी में देख के ये मन्जे बहन गबराई है कबर नभी पे आज उदाती चाई है देख के ये मन्जे बहन गबराई है कबर नभी पे आज उदाती चाई है ऐता लगता है की कुनबा मार गया ऐता लगता है की कुनबा मार गया मुला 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 सुख्रा के अर्मान मिल गए मिश्टी में आर्जु करता है ये दुआ बीबी के तुपैर पेश खुदा मकबूल ये हो जाए एकुए आर्जु करता है ये दुआ बीबी के तुपैर पेश खुदा मकबूल ये हो जाए एकुए आपने जो लिखा है दर्द बरा नौहा आपने जो लिखा है दर्द बरा नौहा अधिर मरे मौला सरी अकबर मौला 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 सरी अकबर मौला अकबर के दीने में ने जाफ दूट गया तुदा के अल्मान मिल गए भी थी मौला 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 इस दूट गजूए दूट गौणफूर के वो माइक कराए सेटा को के लाए मौल की मशूरव पारूप नौहा अधिमन आजार हुसैन से मौला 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 और यहां से सदाप होते हुए दुलूज को आकर बढ़ाने के तो आपको पुछा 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 पिश्टेश तो आपको पुछा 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 पिश्टेश तो आपको आपको पुछा पुछा स्चाइप ड्रतीं को जर से ज़ा रहे है ना मिठेश पुछा पिश्टेश ज़ा रहे है अजा के दिन गुदरते जा रही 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 है अजा के दिने गुजरते जा रहे हैं नमग लिसमे ना अपगं में कमी हो हजादारो ना मातं में कमी हो नमग लिसमे ना अपगं में कमी हो हजादारो ना मातं में कमी हो अजा के दिने आ रहे हैं हजा के दिने उदर से जा रहे हैं अजा के दिने उदर से जा रहे हैं अजा के दिने गुजरते जा रहे हैं हजा के दिने उदर से जा रहे हो अजा के दिने ना में कमी हो अजा के दिने जा रहे हैं है मेरे शेर महत्जाग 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 मेरे हद्जाग के मेरी सिंक चालाते हैं बहुते हैं फुन में डूते हैं रुक्जारा देरे भाई मेरे शेकर के अलम जाग महत्जाग मेरे भाई शाहे वाला के मदद का रैं मेरे खाग है चल गया शाह के है पूठे ऐ शर्मत भी लिकूं कैसे बला का मंदर चल गया शाह के हैं पूठे जिबला का मंदर है चल गया शाहір के मंदर तो के ना की अर्मत भी लिकर दिविए क्वाइब नाफुब नियुक्त कैसे हुआए नियुक्त कि में आपके सामें और प्रिश्राइब उसके फारन बाद जूरूर इसलाम मिक्तुपु जलाल पुर्ट से बजाईश है कि वो एक मौमे बाद खौरं खामाद आए यहाश है ॉच्पुपु जला था भा जाईश है ए best था भास है कि पुप जाउ था गुमार बात के बेरी उतर गई जिन्दा में हाए तेरी सकीला भी मर गई बाई हुसेन मुझे पे कियामत गुदर मर गई बाई हुसेन मुझे पे कियामत गुदर की जिन्दा में हाए तेरी सकीला भी मर गई बाई हुसेन मुझे पे कियामत गुदर की सहमी थे इतनी दमाचों के खौफ से तो डर दर दर नब ने रुक पाहा जो ख्राखा तो तर गई जिन्दा में हाए तेरी सकीला भी मर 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 गई जुझोज वन्चाते शहर से आयरें ताम कर दादा जिन्दा में हाए तुझे कर देन्दा में हार्ट जिन्दा भी मर गई जिन्दा में हाए तेरी सकीला भी मर गई तिमाठी को इचारे करके बेडा तुम्हें उचाते शेरें से आपा बेडा आपाज जर्णा बुन का रो रो तिमाठी का हुआ मुझसे दिमाठा हला असाय देका यह सी अभी तुम्हें से बहुते वन्हें तहा रो पसे बाइब आपासे पाइब शथी तम वक पे हुआ पे मैं पेजे गाहूं राहे पुरे काहर पे आपी देडि़ी मैंने मचे मैं आदियार में खुण आ रहा मचे मैं आदियार में खुण आ रहा मैं आदियार में खुण आदियार में खुण आ रहा मचे मैं आदियार में खुण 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 आदियार में बड़ा मेरी आपसे मुद्धिबाना विजारिश है कि मुहम्मद वाल मुहम्मद चितना आपके जहनों में परण है उठी परण सर्वाथ है कि मौम्मद सामय में गराने तक मुक्तस्ड़ मैं आपको अबादत में मस ECOS करने यजे इह शॉwn सन हाइ यह कुम महरम से अब तक अबादत में बस्जूभफ है इसकी जज़ा आपको शहदादी की भी फाक्मा जहरा आता करेंगी मैं नौजवानों के लिए कुछ अर्ज करना चाहता हूँ पुदुर्वों से मैं दुआ दूँगा नौजवानों से दाद दूँगा और शहदादी से इसकी आता दूँगा सामेनेग्राम में च्छेहादा शेसो चियासा करते हैं जो पहला सुरअ सुर आहम और सुरे आहम की बाता है सुरे पक्रा उस सुरे पक्रे बुबारिका में एक आयद है वा कि जिप्टका इबराहीमा रभ कहुटे कर्यमा की पतम महुटना जब खुदा मैंने आरण ने जनाब इबराहीम अले सलातों असलाम को इम्तिहान में मश्वूर किया आजमाईशों में मुड़तेना किया और जनाब इबराहीम ने वो इम्तिहान सौ फीसद मुकंबर कर दिया तब आपको इमामत कर मंसर मिला चलाब इबराहिम नभी भी है रसूल भी है मगर अभी इमाम नहीं है सामें एक रामी कर इंसान की जिन्दगी में तीन सरमाया होता है सबसे अहिं पहला सरमाया दौलत मान हर इंसान के लिए दौलत अमान बहुत दरूरी होता है ऩूसरा सर्माया होता है उसकी ओना तोक कि इसरा सर्माया होता है हुद उसकी जान इंसान जो कुछ कमाता है अपने आपको कुर्वान कर देता है आप तमाम सहावे ओलाद है अल्लादों को परवान चड़ाए मौलाबास रस्रातोत स्राम के साय में उनको जिंदगी अता करें कि तमाम सहावे ओलाद है अल्लाद के लिए ओलाद पर खुद को निसार कर देता है और जब जनाब इप्राहिम से अल्ला ने जहां लिया जनाब इप्राहिम कौन है नभी है खली है मासूम नभी है जनाब इप्राहिम है जंगर है बयाबा है बक्रिया चरा रहे है और अल्ला ने जो इंतिहां लिया है अजीजाने मोत्रम बड़े अजीब इंतिहां लिये नभीयों से बख्रिया चरवाई है मैंने एक आलिम से पूछा था कि जनाब ये बताइए कि आल्ला ने नभीयों से बख्रिया क्यों चरवाई है नभी है मासूम है उसे बख्रिया चरवाई अल्ला ने जो जवाब ही आया कि जो इंसान शान्वरों को डोड़ कर सकता है और इंसान को भी हं। थोड़ा थोड़ा आप दिला होते हैं मुक्तसर मैं बहुत जदी अपने मौदू को समेट रहोगी तारी मुक्तसर तो पर आप किसी पिख्रत करना चाहता हूँ जबर इक्राहीम हैं फख्रिया चरा रहे हैं जबरीन अमीन में कुशा ऐया मैरे अल्ला तेरे नदी छदी जदी अपनेम को मकाम कगा नहीं तो अल्ला ने जबरीन से का जप्रीन जाओ मिरे इस मासूम नभी का इंतहान बो जिनाब विणि में और शाहत से गुजर रहे जनाबि इप्रहीं के और यह एक कहते हुए शुक्तुषम्टुषम्टवन लगत्वन छोगतल सुनें आपके नाख कघरे में कि यह तुम को करीक बढ़ा है टुम्हें आपका है और किसी इसे एक पिर बढ़ सकते हो कि शक्ता जिवीर कहते हैं यह पर सकता हुँ नगर में पढ़ूंगा मुझे मिलेगा क्या कि मैं पढ़ूंगा मुझे मिलेगा क्या शाना बर्लब को देखा अपने चौपायों को देखा और देखने के बाद कहा कि चितने जानों है इसका एक बड़ा तीम हिस्सा ना तुम्हें बेरूरा मगर एक बार मेने रग की तस्मी पड़ते सुना पिर पहा चलाब जिब्री ने मतवच्छ रहे नतीजा मारा फूबत निशाल्ला करलाएं मौराएं काइना से दिर चलाब उपेगा कुछ ये कहां से करके कहां से शौके इस्ट जो था जराबी इग्राहिम को और उपर गया किसरा हिस्सा दे दिया चलने लगा वो शक्स का एवाई जरा फैरो जो तुमने मेरे रग की तस्वी पढ़िये एक बार और पढ़को चुना तो अच्छा आप अगर पढ़ेंगे तो क्या मिलेगा का चितने चान अच्छा मिले लिए फिर चलने लगा का एवाई एक अच्छा मेरे रख की तस्वी और पढ़को सब्सक्राइए है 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 मौपट देखे इश्क देखे जाने बहुत रहा हूं खुदा की कसम आप देखे नतीजा परा कुपूरत है जब चिपरी ने का सुपो उनको तूसर सब्सक्राइए यह उनका मार था जिससे उनकी रोदी थी रोदी देदी सिवाल्दा की तजबी सुनने के लिए सारे जानवर देखे चंग लगा एक मत्तबा चगावे इप्रहिं के अंदर शौक और पैटा हुगा पीछे पीछे उस आद्वी के पीछे गए उसका दामन पक अधर के कहा एभाई जड़ा थैरो एक बतबा मिले रख की तजबी और पर के सुना दो का आप तुम्हारे पास है का तुम मुझे ज्या दोगे फोरंचराब एब्राहिम ने प्रेसा से आमामा उतारा अपने हार से आमुश्क्री उतारी अपने दोस्रेवा उतारी अपनी न इतारी और यह सब दे दोंगा एक बार पर कि तजबी और फढर के बार्स सबाते मुहम्मद आने मांगे करेश एक बार बार फणको सब कुछ दे दिया तजबी पड़ी चले बड़ा सब कुछ ले करते हैं जबीद सब कुछ ले कर चाने यह जहां कर और है. अबा भी लेघा रहा हैं अंदुस्तरी भी लेगे जा रहा है नारायन भी लेखे जा रह रहे हैं तो इसा ज़्म मेराज की बारंदियों करता श्यानल पढ़नाह। मौत पिर शहर्ष से जादा शीरी होती है दिखाने बहुत पर अधीज़ों जब जबने लगे जड़ाबे जिबने अमीन सारा माल ले करके एक मतबा जड़ाइम को शौब आगे बढ़के एक जुम्ला कहते हैं यह भाई ने एक लितिजा है क्या काकिन जानवरों का ख्यान नौकर की भी तो जड़ूरत पड़ेगी एक मतबा मेरे रख की तजबी पर दो मैं नौकर करने को क्यार हूँ इतना कहना था जिबरी अमीन कहा एल्ला की नभी आप इम्तिहान में इकान नाप हो रहे यह जो जानवर यह आप रखिए अनुष्टरी आप रखिए यह जो आप लखी हमामा आप लखिए जानवर आप लखिए अनुषान्मर माद मतवत होती है उसके नाप रखत करने पर मुदा रहाता है है वैं तुर्य वालो हम परी सामना लगाना कि हुसान के नंबर इतना नंगर क्यों जारी करते हो इतनी सभीले क्यों लगाते हो इतने तवर्रुम्य वात्यों हमें हुसान के मापत है जब तक मापत रहेगी हम इसी तरा हुटाते रहेगी पॉसान के ज़ामा रियाаются ये जवाब इजाना नहीं के माल का इंत्यान था आवलाद का इंत्यान मुक्तसर कर रहाओं जणाब इज्ञारी विल्हाई अलाद अधा हुई है सईवी ने आवलाद अता हुई है जहानी में नहीं दी जणाब इस्माइब बड़ी मन्नतों मुरादों के थे जणाब इस्माइब जणाब इस्माइब नभी है वो बड़ी मन्नतों मुरादों के है अजीजाब इग्रामी जुल्ला आप जावाले कर रहा हुई पूरा बाकिया आप जानते हैं जणाब इस्माइब ने कले पर छुरी चली जब छुरी चलाई खुन जब उबनने लगा और आपके हादों पर आया तो आप ये संद्ये के तेरा बेका जिवा हो रहा है आपका में उनको तो नहीं पता था कि दुन्दा जिवा हो रहा है ये जणाब इब्राहिम के ऑलाग के इंध्यान था अल्लाग के जणाब इस्माइब को सामने खड़ा कर दिया और गुंदे को दिवा कर बार दिया माल लिया जान ने वापस किया ऑलाग भी वापस की जुल्दा सेंद्य रखिए लगा लगीजा पेश करता हूं तीसरा इब्राहिम का मुक्तसर कर रहा हूं जान कांग कहां अल्लाग में कहां इब्राहिम कुटो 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 तो में जिन्दा चलाया जाए जिन्दा चलाना आम मौत से ज्यादा तक्लीव दे होता है किसी को जिन्दा चला के वह बहुत तक्लीव दे होता है है बसु लखना की कई निजिनी पेटा जणाब बनेजिनी को विढ़नी से आपकी जुड़ों को प्रादियों पे थी जणाब बनेजिनी को जफ़ाया है यह दा बोल में रामोश्ण को चनमी जीनी में बठाया है और बेठा के जब आपको आग बनारा है जनावि इब्राहिम आदे जा रही है जनावि इब्राहिम इसरा आदे जानाँनु वर जिनावियाbu मा जेते हैं आपके कोई जोई कहते हैं हां है मगर तुमसे नहीं है का फिर किस्से का उससे है जो सब कुछ देख रहा है अजीदो आज आएगी या ना रोकूनी बर्दर सुनामा आए आप फंदी हो जाओ आप फंदी हो गए जलाब एद्राहिम बच गए जांग का इत्यान हुआ ना बच गए अजीदो रवाई के फिक्रें एक परिंदा था बस आखरी तुम्दा आपकी इबादत अमों कर रहा हो दामने रख में गुल्जाइश नहीं बहुत कमीन बहुत है एक परिंदा गुजर रहा था उसकी चोच पानी का इत्वा था उसकी चोच में पानी का इत्वा था तो जिदर आप रोशन थी वो उठर जा रहा था पाकी पर उन्दों पुचा के तो उठर का हो जा रहा हो परिंदा कहता है ए नादान ये तो मुझे भी बालू मैं मेरे एक कत्रे से वो जो बसो की आगर भुझेगी नहीं मगर मैं उस आग में एक कत्रा पानी डाल करके अल्ला को गरा बना दूंगा कि मैं इबराहील की तरफ था नमरूत की तरफ नहीं कहे शियाने आदरे करनार हम जबे हुसेल में आज सूपहा करके ये शापित करते हैं हमारा बस्ता पुषणियों से है यसीदियों से नहीं नाना फैन दी नाना बस्ता जीदो कि दीम इंक तहान पर गाहिममे दिये मादे चित ओम तुस्ता भी ये मार केशननी का लिया माद्थ भापसmos दी माद्व जान का इंकान дан लिया भापस का लिया नामार इसके बर आक्स तक राक्से ठीमे इमाने हुसेलिया तरा तो स्क्तिति भी और वोजए अशुचों इंटान लिया चाहिए वो माल का निओं और अलाग का निओं जाहे खुब उनकी चाहिए वापस मिले नहीं मिले खुब हुसान मजलुम शहीड हुए जान वापस आए नहीं आई वहाँ एक इसमाईल के गले पर छुड़ी चली थी यहाँ अप्टारा इसमाईल शहीद हुए हाद बताओ अजीजों अल्ला के इंत्हान बड़े अजीब है अजीज आने मोतरं वसा आखरी मगले में गुफ्तुगू है अजीजों इसकी मिसाल पेश कर दू यहाँ लाइन त्यान ले रहा है सब वापस कर रहा है वाँ लाइन त्यान ले रहा है कुछ वापस रही करता है अल्लामा जीशार है तर जवाजी साहब ने इसकी बड़ी खुब्शूरत मिसाल पेश की है वो मिसाल पेश कर दो फिर दब्ते मसाई हिस्टे घर में चोड़े पच्छेयं होते हैं में जब आप fracture कुछ पिश्डेकर अटते हैं जब आप फ़ड़ में आते हैं फट차 कि दोपनेटिने तौफी जब लेका आते हैं आप भच्चे के हाथ में देते हैं बच्छा लेव तर मैं अबसे करते है कि तर पशेकित दे हैं पश्वी तर लोज तोपनेट नव न्यार लिगाना कि यह इस durum बच्चे को वापस करें को बच्चे से तक से करें केऊंगे तो साड़े लो नोग मसंद करेंगा कैसे इंसान अगर तुपे था ना था तो पुबडीं थी तो फिर नीन योठी तो अन्यमा कि शीछान हैदर जवाद सब्सक्राइब कर दो इन दो जम लिख स्ब़र कर लिखार राएं आपके लिए मोबाइल लेकर प्यारा तो अन्नामस इशाहर जवादी साथ कहते थे ठीजाग के राई आप इसड़ाग इप्राहिम सब्सक्राइब कि भूब करें हां इसलिए हुसाइन से कुछ वापस ने दिया लिया सब कुछ अल्ला में दे लिया और अल्दा की इहां मैंने कहां बहुत होते हैं चराब यूसुफ पानी से बहुत होते थे बहुत होते थे खाजिरों ने कोई बिडा जैँ आइसा इमाम हुसाइन मस्नूम को प्यास बहुत लगती थी अगर मैं ग़दद पड़ो खोदा की किसम शहजादी मेरी शिफात ना करें इमाम हुसाइन को प्यास बहुत लगती थी अल्लाव प्यास का इंतिहान है। इमाम सज्जाद मासु अंदाम थे। अल्ना में खूट चड़ाया। चलो इमाम सज्जाद सका। वो इंतिहान। आध कना में खुब हुआे लिए प्योन और रहां कि अजया रहना है। ऑफूरी शिक्षाद में अपने श्वाट से कुछ मांगा। ना प्रमिज्जाद से कपी कुछ मांगा। आपके सामें आपकी सौज़ा पात्वा सहरा के उपत कहां चाहता है ऐसा इंत्हाँ अल्ला आपकी नासों को खुबूर फर्माएं आपकी अज्रेन सादत को खुबूर फर्माएं मेरी माए बहने भी आई है अल्ला उन तमाम लोगों को आबाद और शाद और खुशाल लखे जो इस घंब शरीक है जीए तो अबने परस हम है और ये घंप फिर है और जो चन बसे तो ये अपना सब्रा में आपके है आज शबे शहादत है आपके तमान जाफरी से सुनाएं आ शाल में हसान अलस्स अलस्सलात की शाका एक नभी की शहादत है और एवाम की शारट occurred फ बासों ना आख ननी अनुनी का अच्भी अलसम्ति पैसतानी और षो में नथ ईज्एन बेसे निकार किया जबारा जन्धक और कमपजिए कि इमाम इमाब आप यनार भी मौझें खुदा की पेची कि वो फन आया रसुल Χुण ने उस कफ़न OS को फन के चार। हसे के जो मिना सुने ना घरो करो की हूं जाओ के हम व्रहत करो माला करो अजय सो बड़ हिस्तélior हो में हुस्सी हो जो आपके हिस्सरे में हुस४ तक्राजम ने च poczपन का एक तुपदर, इस्पें जाद, तक्राइब इस्पान, च बहुते हिता हिए. पेती फात्मा जहरा, ये हिस्सा तुम रखो जब तुम्हारे पहलू पर जल्दा हुआ पर गादा गिलाया जाएगा, उस लग्वारे गाम ये कफन का हिस्सा काम है, दो हिस्से बढ़ गए, एफ परमरे इस्लाम में फूज रख लिए, एफ अपनी बेती फात्मा जहरा को दि एक टुकड़ा आपने मौलाय मुत्तियान को दिया, एक अली ये कफन का टुकड़ा तुम रखो जब तुम्हारे सर पर कारी जब लगाई जाएगी, उस वक्त ये तुम्हारे काम हैगा, मौलाय कायना को भी कफन का टुकड़ा दे दिया, एक टुकड़ा पचाया, अपने परे नमासे हसन को करी बुलाया, एक टाहर मेरे करीब आओ, अरे जब तुमको जाहरे तगा से शरीद किया जाएगा, तब तुम्हे काम आएगा, चार बुकड़े थे चारो भट गए, एक बखमा फात्मा जाहरा करण गई, ए बाबा, आपने मुझ करीब को कफन दिया, अपरे इसना के के ए बेकी कफन उसे दिया जाता है, अरे जिसे उसल दिया जाए, अरे तेरा हुसे, मैदा ने करना लाँए, पे उसलों कफार, जजाकुम रपकुम खेर जजा, तुदा आपको कोई गम न दे, सिवाए गमे एहले बैर के ए अगदारों, पुरसा दे दो फात्मा देरा तो उनके बाबा रसूले खुदा का अधरों, ये बजबा यहां बैठा हुआ है, जहां तक मेरी आवाज जा रही है, शायलेंस करके परना हूँ, एक एक लफ्स का जामिर हूँ, आपने मुझे इस साथ से बताओ, आपने घरीब से घरीब का पीचनादा तुमको पार जहरत के पाक तामन की कसम है, सच परना, घरीब से घरीब का जणादा देखाना, अनीर से अनीर का जणादा देखाना, तुम कबरस्तान तक गएना, जपना तक क्याए, अरे मुझे कोई एक ऐसा चनाजा बताओ, पूरी तारी का इसलाम में, जो कबरस्तान से था इमाने असन का जनादा कब्रस्तान से घरवा पसाया चदा पुम्रपकुम्खेर जदा इतनी जरीफ है एक पेटे का नाशा कब्रस्तान से घरवा पसाया एक बेटे का लाशा बेवस्तान कर बना के तक्ते हुए सहरा में पड़ा रहा अजबारो बस आखरी जुम्रा आपकी अबादत तमान कर रहा अजीजों चाप इमाने असन का जनादा बैट उस शर्फ से निकला है ऐसा जहर दिया रहा है इमाने असन को नौ मकबार जहर दिया गया है कामिया भी नहीं ही आना बेलागर अवाइट है लेकिन एक मकबार जो यह जहर जाना बिल्टे अशस से जिया है जी तो ऐसा जहर था जब मैं हज के कोज से अजम्हाज के मौके पर गया था मदीले अजीजों चाहर साल पहले की बदा इतनी गता हैं इतनी वह थारी नहीं फाथ मशने ना हुआ है तो दूले चंद्वर्वथ हुए बादा ना ने बोड़ जन्नतुर पकी जुम्ला सुने ना दी तो कर दे रहा हूँ आपके हमाले ये जुम्ला जन्नतुर पकी गया अजीजों और सामने मस्जिल नभी है बहुत बड़ी मस्जिद है अल्ला आप सब्सक्राइब करें जन्नतुर नभी को मैंने देखा शान के बादा यकीन करें कि अगर एक पिल भी गिर जाए पिल हैं सुलिक आप उसको बह। असालिशर के ढूंच सकें ऊपना लौजय रसोल जमगा रहा था जंगा रहा था जमग रहा था जमग रहा अपिल गाख लगी है संग मरमर नगा हुआ है हर तरफ सपाई है सु्टाई है हर तरफ मोरी मूर परस दाथा अब इसो मैंने एक खादिम को बुलाया मैंने का ये बताओ क्या तुम मुझे ये बता सकते हो इस पूरे रौज़े रसूल में कितने राइके चल रही है उसने कहा इस पूरे रौज़े रसूल की बात कर रहा हूँ पूरे रौज़े रसूल में प्टीस अजार लाइफ अगर मैं गलत पड़ू शहदादी मेरी शिवाद ना करे एक वक्त में प्टीस अजार लाइफ रोजे वसूर पर चल रही थी सामने चन्नत अर्बकी है यहां से चन्द कदम के फासले पर खुदा की चसम मैं ने देखा अरे जन्नत अर्बकी में एक छिराँ जलादे वाला दोई नहीं जजाकों मुणबकों खैरे जजादां अजी को इमाने अज़की कढ़र के प्थर अगरात तबी जायं और कशिप से जाए वैसे आज पुते लेते हैं वो आने देते हैं अगर तभी ज़र जाना नसीब हो इमाम हसन की कब्र को और से लेखना उस कब्र के पथर आज भी अजीजाने को तरम अनके अनके हरें अगर के अगर के सब जो जाएं अैसा ज़्या गया था इमाम हसन को कि प्थर भी जब हो गये थे क्या सुनगा उदार और जुम्म्मा ने तो पूरा मसाइब पर दिया अजीतों बसा अखरी जुम्मा जब ये इमाम हसन का चनाजा निकला है एक मतबा किसी औरत ने एक सफेत रुमान का इशारा किया इमाम हसन की कमन्ना थी मुझे नाना के पहलों में तफनाया जाए अजीजों उम्मत के बढ़ा सुन्द किया है अजीजों उम्मत के बढ़ा सुन्द किया है इमाम-े-हसन को नाना रसूल-खुदा के तहनू में दप दोने की जगाने एक औरत में एक मतबा रुमान का इसारा किये एक मतबा खीरों की पारी शुरू हुई एक मतबा रिवाय के जुले ये हैं अब तीर परसने लगे अददारों आपकी इमाम हसन के जनादें में पेवस हुआ इमाम हुसेंद आपास का पास भाइया का जनादा घर की दरत ने चलो अगादा आपास को घाना गया गादी तोड़ा घर में आया हुआपकी जनादा आपकी हुआ आपकी हुआ हुआ चारो के लिए गान गया घर में आपके अन कान शयदादीया। आपकी जनादा घर कुई हुआ है इमार करते तोड़ा जनादा घरादी कने मेनफ़ाне चार इंड जनादा घ цвет में पतास को घ्थام स्मेडकी हुआ eh एक्षाइब अधारो अधारो जनादाब आपशाया बीबी जैनब आगे बनी एक एक तीन निकाना शुरूर किया एक मतबा जनाब जैनब ने जब देखा कि तीन बेवस्त है एक मतबा इमाम हुसाइन के गरे में बाहे टार तर कहती भाई याँ सारे मैंने अपने भाई को सफेर कफर पहना की देजा था ये कफर सुर्प ऐसे हो गया अगारो ये है फात्मा सहरा की ओलाद एक कलाशा कबरस्तान से बापसाया एक कलाशा कर्बला के मैदान में अरे तीन दीन का अरे बे गुस्लो कफार कर्बला की खाक ने हुसाइन के लाशे को छिपाया हाए जैना को मंजर कैसे भूले कभी अम्मा जैरा के पट्टिया बादी कभी बाबा के सर पे पट्टिया बादी कभी भाई हसन के गए जिस्म से तीन कारा कभी सत्तर कतन के फासले पार अरे हुसाइन के गले पार अरे तेरा जर्बों से सर को चुदा होते हुए देखा वही जैनाबार बादार कुपा हो शाम के बे मकना हो चादर तयार बदया पूचा मकूचा फिराई जा रही है मुनादी निदा ले रा है ए शाम वालो देखो ये अली की बड़ी बेपी जैनाब है वो दिर को हुसाइन का पेता सक्याद है वो हुसाइन का सक्याद है मसरुफ इन बादत है अजमन बुच्या इकारवानी ऐसा था मैं बुच्या इकारवानी ऐसा के नो हकाम कहता हुआ है वो हुआ है सर पे देनबु के चाल नहीं है सुन रहे हम अपादार भरिया सर पे देनबु के चाल नहीं है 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 सुन रहे हम अपादार भरिया सर पे देनबु के चाल नहीं है सर पे देनबु के चाल नहीं है जद की उम्मत को क्या हो गया है कैसा बदिला कैसा बदिला है देखो जमाना सर पे जैनब के चादर नहीं है सर पे जैनब के चादर नहीं है दाष्ट खुल्बदी में दुक्या फुकारी मौत है बेड़ाई हमारी मौत है बेड़ाई हमारी मौत है बेड़ाई हमारी आके करिदो आके करिदो आपा से पहेदा सर पे जैनब के चादर नहीं है सर पे जैनब के चादर नहीं है यह भी बन बतावे खास मौत है फरमाएं सर पे चादर नहीं है सो रहे हूं तराई बताएं हम है बालों से चहरा चुपाएं हम है बालों से चहरा चुपाएं हम है बालों से चहरा चुपाएं खाक में खाक में मिल गया जल के खैमा सर पे जैना सुख के चादर नहीं है सर पे जैना नहीं है सर पे जैना के चादर नहीं है सुने नहें हाव बालों से चादर नहीं है कर्वे से लबी के जादर लगी है बेरिदा सानी ये सियदा है क्या क्यामत से कम मरहला है क्या क्यामत से कम मरहला है क्या क्यामत से कम मरहला है दिल पे बाचा दिल पे बाच्चों के भी है ये सैदे माँ सर्पे जैनब के जादर लगी है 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 सर पे देनब के चादर नहीं है सर पे देनब के चादर नहीं है सर पे देनब के चादर नहीं है खेरत बाब वफार रो रही है सेर हक की दुवार रो रही है चेर हक की दुवार रो रही है चेर हक की दुवार रो रही है फरत घम से परत घम से तर पूता है लाजा सर पे देनब के चादर नहीं है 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 ए सहर रूह शापीर रोई गम से कादर पे तहरीर रोई गम ते तागत के तहरीर दोई गम ते तागत के तहरीर दोई जिसी घड़ी में नोहा ये लिखा सर पे देनब के चादर नहीं है सुन रहे हो वपादर बईया सर पे देनब के चादर नहीं है सर ये लॉभाए महब फॉर्खा है पारी से की ना कैसे काद़ तितτα है माले दाइकीendo तेक्तः अपनेदュ रखत्तो है दुर्झ है प्रखाअ है माले दाइकी了 प्रवाद प्रवाद प्रॵाद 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 प्रॵा बाबा को अपने मने बेपोगा है आदी सकी लाए उसे का पने दू बाबा को अपने मैं बेपोगा है आदी सकी लाए उसे का पने दू बाबा को अपने आए फुक्रिया मनमा से जरी है सहरा में हर सुख साशे मरी है बेपोगा है आदी सकी लाए उसे का पने दू बाबा को अपने मैं बेपोगा है आदी सकी लाए उसे का पने दू बाबा को अपने मैं बेपोगा है आदी दू बाबा को अपने सांत करते में बाबा करते आदी आदी सकी लाए आदे हुआ है, आदे हुआ है, बारी हम बाया, कैसे का पने दूपा, बार को अपने, मैं बाबा है, बार को अपने, कैसे का पने दूपा, बार को अपने, तो से कपने दो बार बार को अपने साहे मेरे वादिते मुझे को उठा ले तुर्णे लगे हैं जिसमों पेशे देने सखमी है मेरा सखमी है मेरा दोनों जाना कसे कपने दूबा बार को अपने कैसे कपने दूबा बार को अपने मेरे वादा है माले सखमी ना कैसे कपने दूबा बार को अपने कैसे कपने दूबा बार को अपने तीरे पर तीरे और तीरे को चोड़ दूदा ने हाँ आज उसी को आज आज नफनि गो मैं तपनी करो मैं और दीर है अकुझा कैसे कःनी नूब आपा को उपर्डे कैसे का पने दू आपना तुरे मैं को आए पारी साथी ना कैसे का पने दू आपना तुरे कैसे का पने दू आपना तुरे मैं को आपना तुरे पाया है अम्मु का आओ कुछ तो बजाओ कंदाना तुरे पाया करें, का तुरे अपना ।inkण तुरे इदू आपना तुरे तुरे का तुरे lore महरे बुआ है बाबा को अपने कैसे कब बने दू बाबा को अपने बुल गई है बाद को अपनी दश्ट में बाबा बंदर दने दी कैसे कब बने दू बाबा को अपने कैसे कब बने दू बाबा को अपने महरे बुआ है बादी दी आँ कैसे कब बने दू बाबा को अपने वे नाज वर अम्मा मुझी को अपना गई है बादा ताये नाज वर अम्मा मुझे को अपनी लीग है केताता ये ननात बर सम्मा मुझे को शात लगी है केता ये ननात बर सम्मा मुझे को शात लगी है तीर जितम से जखनी गला है जाद से वो भी शूक रहा है केता ये ननात बर सम्मा मुझे को शात लगी है केता ये ननात बर सम्मा मुझे को शात लगी है केता ये ननात बर सम्मा मुझे को शात लगी है केता ये वोगी है